Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे monarchy and democracy in Nepal. Monarchy and democracy. अब देखिए यहां पे चीजों को समझना है। अभी तक हमने जो पढ़ा है साउथ एशिया में, South Asia and contemporary world की जो हम कहानी चलती आ रही है हमारी, पढ़ते आ रहे हैं हम, तो उसमें आपने बांग्लादेश के बारे में पढ़ा, आपने पाकिस्तान के बारे में पढ़ा, वहां पे मोनार्की नहीं थी, वहां पे आप मिलिट्री रूल देख रहे हैं, डिक्टेटरशिप देख रहे हैं, ठीक है, डेमोक्रेसी देख रहे हैं, उसके बीच में क्या है, जगलिंग हो रही है, कभी डेमोक्रेसी कभी मिलिट्री रूल। अब हम नेपाल की अगर बात करते हैं, तीसरे देश की बात करते हैं साउथ एशिया वाले रीजन में, तो यहां पे कहानी कुछ अलग है। यहां मोनार्की डेमोक्रेसी दोनों के बीच में पावर जगल होगा, ठीक है। तो अब यहां पे आपको पावर टसल क्या देखना है, मोनार्की और डेमोक्रेसी के बीच में। पूरी कहानी समझेंगे हम अच्छे से, ठीक है, पूरी कहानी समझेंगे। चीजों को आपको क्या करना है, कनेक्ट करना है। नेपाल को अगर जैसे देखें तो नेपाल जो है तो साउथ एशिया में फिर क्या हो जाता है, हम जैसे नेपाल को समझें तो यहां देखिए नेपाल, ठीक है, साउथ एशियन रीजन में साउथ एशियन नेशंस जो उसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्री है और उसकी पोजीशन जो है बहुत स्ट्रेटेजिक है, ठीक है। चाइना और इंडिया के कंफ्लिक्ट्स और बढ़ सकते थे अगर बीच में नेपाल ना होता तो, तो वो एक बफर स्टेट का काम करता है, ठीक है। तो आइए समझते हैं। देखो नेपाल में क्या रहा है, मोनार्की रही, और मोनार्की नेपाल में आज और कल से नहीं है, हमें इंडिपेंडेंस नहीं मिली उसके पहले से है। तो रानास का टाइम पीरियड रहा है, ठीक है, रानास के टाइम पीरियड के बाद देखो किंग त्रिभुवन जो थे वो रूल करते थे। इनफैक्ट किंग त्रिभुवन के टाइम पीरियड में इंडिया और नेपाल के बहुत अच्छे रिलेशंस थे। पता है हमने नेपाल की मोनार्की को उसकी पावर दिलवाई थी। कब? 1950s के टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। खैर त्रि, किंग त्रिभुवन की डेथ होती है, उसके बाद में जैसे आप देखोगे किंग महेंद्र जो है तो उनके पास पावर आती है। अभी नाम ध्यान रखना थोड़े से, जो खास करके कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको चीजों को कनेक्ट करना आसान रहेगा। किंग महेंद्र पावर में आते हैं तो किंग महेंद्र 1956 में पावर में आते हैं and he was very cunning person, ठीक है, कनिंग इन द सेंस कि उन्होंने चाइना कार्ड खेला, उन्होंने देखा कि चाइना के लिए भी नेपाल इंपॉर्टेंट, इंडिया के लिए भी, ठीक है, तो उस तरह से उन्होंने चाइना कार्ड खेला। और एट टाइम्स क्या हुआ कि इंडिया आ, इंडिया और नेपाल के रिलेशन जो है तो उसमें क्या है, कंफ्यूजन्स भी क्रिएट हुए हैं। खैर हम उस एंगल में नहीं जाएंगे, लेकिन आपको ये समझना है। तो किंग महेंद्र के बाद से पावर किसके पास आएगी, ठीक है, तो किंग महेंद्र के बाद से जैसे अगर आप देखोगे तो किंग बीरेंद्र के पास पावर में आए, पावर आएगी, ठीक है। तो हिस्टोरिकली देखें तो Nepal was a Hindu kingdom in the past and then a constitutional monarchy in the modern periods for many years and then a total कह सकते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, एक समय पर पूरी तरह से एक हिंदू किंगडम था, राजा वहां रूल कर रहे थे, ये इंडिपेंडेंस के पहले की बात है। फिर क्या होता है, और इंडिपेंडेंस के पहले और इंडिपेंडेंस के बाद तक जैसे अगर आप देखोगे तो 1990s तक वो टाइम पीरियड रहा जहां पे टोटल मोनार्कियल सिस्टम चलता रहा, टोटल मोनार्कियल सिस्टम चलता रहा। फिर क्या होता है, फिर जैसे अगर हम देखें तो वो मोनार्की जो है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में कन्वर्ट हो गई, मतलब पार्लियामेंट भी है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की भी है। कुछ समय तक वो अरेंजमेंट चला, कुछ समय तक मतलब जैसे 1990 से आप देखोगे 2000 तक, 2000 में फिर से पूरी टोटल मोनार्की आ गई, ठीक है, टोटल मोनार्की आ जाती है, उसके बाद में फिर वो मोनार्की पूरी तरह से खत्म हो जाती है, टोटल पार्लियामेंट्री सिस्टम आ जाता है, ठीक। तो अगर आप इसे समझोगे तो एक थोड़ा सा टाइमलाइन में अगर आपको समझाने की कोशिश करूं तो जैसे हम क्या देखेंगे कि नाइनटीन नाइंटीज़ तक, नाइनटीन नाइंटीज़ तक तो एब्सोल्यूट, इसके पहले तक क्या है, इसके पहले तक जैसे हम देखें तो एब्सोल्यूट मोनार्की है, ठीक है, एब्सोल्यूट मोनार्की है, एब्सोल्यूट मोनार्की रहा नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले तक। नाइनटीन नाइंटीज़ से अगर आप देखेंगे 2002 तो यहां तक क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की रही है, ठीक है। तो यहां पे आप क्या कह सकते हो, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। 2002 के बाद से प्रोटेस्ट चला है तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी भी नहीं भी थी, ठीक है। फिर अल्टीमेटली क्या है, 2008 में पूरी तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को खत्म करके आप देखोगे तो 2008 के बाद से ही क्या है, 2008 के बाद से 2015 आएगा, ठीक है, मतलब बीच में और भी ईयर्स आएंगे, लेकिन 2015 में उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन रेडी कर लिया अपना, ठीक है। तो यहां से कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी एक तरह से बन गया, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी बन जाता है। कौन, नेपाल, ठीक है। तो ये एक पूरी जर्नी रही है नेपाल की, ठीक है, जो भी आपको आगे समझ में आ जाएगी, इसमें अगर कंफ्यूज भी हो रहे हो तो चिंता मत करना, ठीक है। कंफ्लिक्ट रहा क्या है यहां, कंफ्लिक्ट ये रहा कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, तो political parties demanded open and responsive system of government where in Nepal, ठीक है। नेपाल में जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उन्होंने क्या डिमांड करी, कंटिन्यूसली एक ओपन रिस्पॉन्सिव डेमोक्रेटिक सिस्टम रहे। जैसे आप देखोगे तो नेपाली कांग्रेस, ठीक है, नेपाली कांग्रेस जो है वो एक पार्टी रही है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल जो है तो चाइना के इन्फ्लुएंस में काम करती रही है। जब मोनार्कियल सिस्टम था ना नाइनटीन नाइंटीज़ से पहले तक, उस समय में भी प्रोटेस्ट होते थे, लेकिन जो राजा होता है, जो मोनार्क होता है, तो वो क्या करता है, तो with the help of army retained full control over the government and restricted the expansion of democracy in Nepal. तो एक लंबे समय तक पॉलिटिकल पार्टीज और जो कह सकते हैं कि मोनार्कियल सिस्टम था, उनके बीच में कुछ ऐसी सिचुएशन थी, ठीक है, तो डिशुम डिशुम चलती रहती थी। ये कंटेक्स्ट था कब तक, नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले तक, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया, जैसे जब पावर किसके पास में थी, जब पावर हम महेंद्र की बात कर रहे हैं, किंग महेंद्र, किंग महेंद्र के पास से पावर शिफ्ट भी हो जाती किंग बीरेंद्र के पास, आई गेस सेवेंटीज के एरा में पावर आ जाती है। लेकिन किंग बीरेंद्र के टाइम पीरियड में जब क्या होता है, थोड़ा प्रोटेस्ट तेज हो जाता है ना, किंग बीरेंद्र के टाइम पीरियड में जब प्रोटेस्ट थोड़ा तेज हो जाता है तो the king accepted the demand for new democratic constitution in nineteen nineties। जब प्रोटेस्ट तेज हो जाता है तो अल्टीमेटली राजा को समझ में आया, देखो मारपीट के वैसे भी पावर ले ही लेंगे, तो इससे बेहतर क्या है कि हम पावर जो शिफ्ट हो रहा है ना, डेमोक्रेटिकली शिफ्ट हो जाए वो बेहतर है। तो उन्होंने, जो राजा थे किंग बीरेंद्र, तो king Birendra accepted the demand for a new democratic constitution in 1990 in the wake, in the wake of strong pro democracy movement, ठीक है। However the democratic government had a short and troubled career. अब क्या हो रहा कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी ना, तो ज्यादा लंबे समय तक टिक नहीं पाई। जब मैंने आपको बताया क्या कि किंग ने नाइनटीन नाइंटीज़ में पावर दे दी किसको, जो डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट चल रहा था उन्होंने बोल दिया पार्लियामेंट वार्लियामेंट बना लो, चलो ठीक है, ठीक है, इलेक्शन इलेक्शन करवा लो, इच्छा है तो इलेक्शन हो भी गया। नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से गवर्नमेंट चली भी, लेकिन लंबे समय तक नहीं चल पाई। कारण था उसके पीछे कि गवर्नमेंट चलाएगा कौन, जैसे मैंने आपको बताया क्या है, कौन कौन थे वहां पे, तो आ, नेपाली कांग्रेस था एक तो, ठीक है, एक नेपाली कांग्रेस था, दूसरा क्या है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल थी, ठीक। तो इनके बीच में आप जैसे देखोगे ना, इनके बीच में तालमेल भी नहीं बनता था। कैसे नहीं बनता था, तो एक चीज बताता हूं मैं आपको। जो माओइस्ट मूवमेंट है, ठीक है, which was most of the time led by the Communist Party of Nepal. तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल जो है माओइस्ट मूवमेंट पे फोकस करती थी। माओइस्ट मूवमेंट कहां से आ गए, तो देखो अब चाइना है, चाइना में माओ, माओ की आइडियोलॉजी, माओ माओइज्म हो गया, ठीक है। तो उस आइडियोलॉजी के हिसाब से क्या है, हथियार उठा लिए इन माओइस्ट ग्रुप्स ने, ठीक है, which were the part of Communist Party of Nepal. तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल जो है, तो उसके जो फॉलोअर्स थे उन्होंने हथियार उठाए and they believed in the armed insurgency insurrection against the monarch and the ruling elite. देखो मैं आपको थोड़ा सा फिलोसफीज भी बताते चलता हूं, थोड़े से आइडियोलॉजीज भी समझाते चलता हूं। क्या होता है ना कि आप चाइना में जैसे देखोगे तो हमारे यहाँ जो इंडिया में रेवोल्यूशन हुआ ना, वो साइलेंट रेवोल्यूशन हुआ। मतलब हमने डेमोक्रेसी लाए, डेमोक्रेसी के थ्रू बदलाव लाने की कोशिश करी। नेशनल मूवमेंट भी वायलेंट नहीं था, ठीक है, उतना मतलब ऐसा नहीं कह सकते कि नेशनल मूवमेंट में कोई आ, मतलब किसी ने अपनी जान निछावर नहीं करी है, उस पॉइंट को हमें मानना पड़ेगा, लेकिन वायलेंट नहीं था। एक कह सकते हैं कि सोशल रेवोल्यूशन पर ज्यादा फोकस करा, सोशल पॉलिटिकल पे। अब वहीं आप बात करते हो किसकी, तो जैसे जो चाइना में रेवोल्यूशन हुआ 1949 का, चाइना के बारे में पढ़ के आए हैं हम पिछले चैप्टर्स में। तो वहां क्या होता है, वहां आप देखोगे तो हथियार उठाए, जो पीजेंट्री उन्होंने हथियार उठाए, हथियार उठा के जो रूलिंग क्लास थी, जो नेशनलिस्ट थे, ठीक है, उनको क्या किया, ओवरथ्रो किया। तो अब चाइना से इंस्पायर होते हुए नेपाल में भी जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल है ना, तो वहां पे माओइस्ट मूवमेंट देखने को मिलेंगे। And what was the Maoist movement? So the people, the Maoist in Nepal believed in the armed insurrection against the monarch and the ruling elite. तो उन्हें ऐसा था कि जो रूल कर रहे हैं इनको क्या है, इनको खत्म करना पड़ेगा, इन्हें मारना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, वायलेंट कंफ्लिक्ट्स होते थे। अब वायलेंट कंफ्लिक्ट्स होते थे तो यहाँ पे देखो क्या होता है कि माओइस्ट ग्रुप जो है वो रिबेल्स हैं एक तरीके से, उनका छोटा ग्रुप है, उनके पास उतने वेपन्स नहीं, उतना वो नहीं है। लेकिन राजा जो है ना, तो राजा ने in wake of the pro democratic movements, ठीक है, प्रो डेमोक्रेटिक मूवमेंट्स के चलते उन्होंने पार्लियामेंट को अलाउ कर दिया था। लेकिन जब उन्होंने ये देखा कि लोग क्या है, ये इंसर्जेंट्स भी हैं, कुछ ग्रुप्स ऐसे भी हैं जो आर्म्ड रिबेलियन का काम करें, हथियार उठा लिए, ठीक है, और अब ये जो माओइस्ट थे इनका नेशनलिस्ट पार्टी जो थी, जैसे कांग्रेस, नेपाली कांग्रेस वगैरह, उनसे बनती भी नहीं थी, तालमेल नहीं था। तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते जैसे देखते हैं तो राजा को क्या मिल गया, एक फ्री हैंड मिल गया। राजा ये बोल सकता है ना कि भैया हमने पावर दी है लेकिन तुम उस पावर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, सही तरीके से उल्टा हमें ही मारने पे लगे हुए हो, हम वो पावर खत्म कर दे रहे हैं, ठीक है। तो जो पहला कह सकते हैं प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट था ना, तो इसे जन आंदोलन भी कहा जाता है, ठीक है, जन आंदोलन, जन आंदोलन वन, जन आंदोलन वन जो था, तो नेपाल का जन आंदोलन वन ने क्या किया, एक तरह से parliamentary democracy along with constitutional monarchy restore करी थी, लेकिन वो लंबे समय तक चल नहीं पाती और मैंने बताया उसके पीछे इंटरनल कंफ्लिक्ट्स थे, समझ में आया, इंटरनल कंफ्लिक्ट्स थे। और मोस्ट ऑफ द टाइम क्या ऑब्जर्व किया गया कि जो मोनार्किस्ट फोर्सेज हैं, जो राजा की फोर्सेज हैं, ठीक है, जो डेमोक्रेट्स हैं जो कि पीसफुल प्रोटेस्ट में विश्वास रख रहे थे, और जो माओइस्ट थे जिन्होंने हथियार उठा लिए थे, तो इनके बीच में एक ट्रायंगल, मतलब कह सकते हैं कि ट्रायंगुलर वॉर चलता रहा, ठीक है। माओइस्ट फोर्सेज, मतलब जो माओइस्ट फोर्सेज हैं वो क्या कर रही है, मोनार्किस्ट फोर्सेज के साथ में हथियार से लड़ रही है, यहाँ डेमोक्रेट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो इस तरह से क्या है, पावर टसल चलती रही। और उस कह सकते हैं अनइवन सिचुएशन का फायदा उठाते हुए, अनइवन सिचुएशन का फायदा उठाते हुए क्या होता है कि ये जो कंफ्लिक्ट था वेरियस ग्रुप्स में नेपाल में, उस अनइवन सिचुएशन का फायदा उठाते हुए जो मोनार्की थी, ठीक है, अब मोनार्की चेंज हो जाती है। देखो क्या होता है ना कि अभी तक हमने क्या देखा है, अभी तक कौन था पावर में, तो अभी तक जैसे आप पीछे चलोगे तो महेंद्र के बाद में बीरेंद्र आ गए। बीरेंद्र कब तक रहते हैं पावर में? 2002 तक। 2002 में पावर से हट जाते हैं। क्यों हटते हैं, इसके पीछे का कारण बताता हूं मैं आपको थोड़ा सा। क्या होता है, रॉयल पैलेस मैसेकर होता है। Royal palace massacre infamous incident of Nepal, ठीक है। तो इसमें क्या होता है रॉयल पैलेस मैसेकर में कि पूरी की पूरी जो आ, कह सकते हैं मोनार्कियल फैमिली थी ना, किंग बीरेंद्र की जो फैमिली थी, तो किंग बीरेंद्र की जो फैमिली थी उनका उनकी हत्या हो जाती है, गनवन चल जाती है वहां पे। तो किंग दीपेंद्र थे, उन्होंने सबको मार दिया, खुद को भी मार लिया, कॉमा में चले गए। तो अब क्या है कि किंग बीरेंद्र मतलब एक तरह से देखो कि मोनार्कियल सिस्टम जो था, मोनार्कियल फैमिली जो थी ना, वो खत्म होने पे आ गई है। तो उस समय पावर किसके पास आती है? ज्ञानेंद्र, ठीक है, ज्ञानेंद्र वीर विक्रम शाह, तो किंग ज्ञानेंद्र बनते हैं अब, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब देखो दो, 2002 में ज्ञानेंद्र के पास में पावर आई है, ज्ञानेंद्र के पास में पावर आई है, तो आप ये जो देख रहे हैं ना कि आ, कह सकते हैं जो पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट है वो अलग अलग ग्रुप्स के बीच में तो चल रहा है, डेमोक्रेट्स के बीच में, माओइस्ट के बीच में, मोनार्कियल फोर्सेस के बीच में। उसी के साथ साथ में क्या है कि जो मोनार्की है, तो मोनार्की भी क्या है, मोनार्की के अंदर भी जैसे देखोगे फैमिली डिस्प्यूट्स, ठीक है, जो वॉर ऑफ सक्सेशन है, ठीक है, वॉर फॉर थ्रोन जो चल रही है, सिंहासन के लिए लड़ाई, उसके चलते क्या है मोनार्की और वीक हो गई है, वीक हो गई और मोनार्की यहाँ पे गलत डिसीजन ले लेती है। तो ये जो impact of conflict various groups में था, मोनार्की के अंदर था, उसके चलते 2002 में द किंग, ठीक है, king Gyanendra, he abolished the parliament and dismissed the government, thus ending even the limited democracy that existed in Nepal. तो क्या है, जो लिमिटेड डेमोक्रेसी भी थी ना, वो भी खत्म कर दी। आराम समझ में, मोनार्की लिमिटेड डेमोक्रेसी आई थी, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, वो भी खत्म हो गई। अब किंग ज्ञानेंद्र ने पूरी पावर अपने पास कंसोलिडेट कर ली है, ठीक है। तो अब आपके मन में आएगा तो बस खत्म, टाटा बाय बाय। लेकिन यहाँ पे चीजें खत्म नहीं होती अभी, ठीक, क्यों खत्म नहीं होती, आगे एक्सटेंड होता है टॉपिक। जैसे आप क्या देखते हैं कि 2002 से पावर आ गई जरूर किंग ज्ञानेंद्र के पास में, मोनार्की के पास में, लेकिन उस मोनार्की के अंडर में फिर से प्रो डेमोक्रेटिक मूवमेंट स्टार्ट होते हैं फ्रॉम 2004, 5, 6। तो वो जो टाइम पीरियड है, तो आप जैसे बुक में 6 दिया है आपको, कहीं 5 भी पढ़ोगे, कहीं 4 भी पढ़ोगे। ये जो एक लहर दौड़ती है प्रोटेस्ट की, प्रो डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट की, तो जन आंदोलन, ठीक है, जन आंदोलन 2, ये जन आंदोलन 2 था। तो इसमें सेवन पार्टी अलायंस भी बनता है, जैसे अगर आप समझोगे ना ये सेवन पार्टी अलायंस, तो इसमें Maoist, social activist, Nepali Congress, अब सब साथ में आते हैं। उन्होंने बोला कि नहीं अपन आपस में लड़ते रहेंगे तो संगठन में शक्ति है भाई, ठीक है। तो उस तरह से वो सब साथ में आते हैं। और फिर क्या होता है, प्रोटेस्ट स्टार्ट होता है। तो in April 2006 there was a massive country wide pro democratic protest, ठीक है। The struggling pro democracy forces achieved their first major victory when the king was forced to restore the House of Representatives that has been dissolved in April 2002। अब देखो राजा जो था तो राजा को भी समझ में आ गई क्या कि जनता मन में बताना कि एक बार स्वाद जो चख लेता है तो उस तरह से फिर आजादी का स्वाद चखने के बाद किसको बंदिशें पसंद आती है। तो वही यहाँ पे भी हुआ क्या कि आप जैसे देखोगे तो जो आम जनता थी ना, तो उन्होंने समझ में आ गया था कि यार जो हमने लिमिटेड डेमोक्रेसी भी इंजॉय करी तो democracy is the best form of government. तो जब राजा ने 2002 में पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर दिया था, गवर्नमेंट को खत्म कर दिया था, तो लोग फिर से प्रोटेस्ट पे आए। जन आंदोलन 2 में क्या होता है, the largely non violent movement, तो इन्होंने कोई मौका ही नहीं दिया कि राजा बोलते कि वायलेंट मूवमेंट है ये सारा। तो एक नॉन वायलेंट मूवमेंट स्टार्ट होता है led by the seven party alliance. Seven party alliance मतलब क्या है, जो अलग अलग नेपाली कांग्रेस और ये Maoist communist party of Nepali सब मिलकर क्या करते हैं, एक साथ सेवन पार्टी अलायंस बनाते हैं। Non violent, largely non violent protest था। देखो लार्जली कह रहा हूं मतलब वायलेंस था कहीं ना कहीं। तो इस तरह से क्या है, वो अल्टीमेटली प्रेशर बनाते राजा के ऊपर। तो फिर अल्टीमेटली क्या होता है, तो Nepal has undergone a unique movement. तो अब अल्टीमेटली होता क्या है कि जो प्रोटेस्ट चल रहा है ना, इससे राजा मजबूर होगा और राजा फिर क्या करेगा, राजा एक तरह से पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को फिर अलाउ करेगा, ठीक है। तो Nepal has undergone a unique movement in the history because it forms constituent assembly to draft the constitution of Nepal. तो फिर आप जैसे देखोगे तो 2005-6 के आसपास से क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है नेपाल की, वो नेपाल के कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का काम चालू करती है। नेपाल के कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का काम चालू करती है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे तो किंग जो ज्ञानेंद्र है, तो उन्होंने under the pressure of pro democratic protest क्या तय कर दिया, उन्होंने बोल दिया ठीक है जो मैंने डिसॉल्व करी थी पार्लियामेंट वो वापस से आ जाएगी। बताया ना मैंने यहाँ पे, तो जो पार्लियामेंट डिसॉल्व करी थी, ठीक है, वो वापस से क्या हो जाती है, प्रो डेमोक्रेटिक फोर्सेस के चलते रिस्टोर कर ली जाती है। अब जब वो रिस्टोर करी जाती है तो वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या करती है, कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करने का काम चालू करती है। तो अब some sections in Nepal thought that the nominal monarchy was necessary for Nepal to retain its link with the past. ठीक है, अब देखो, अब जब वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली काम कर रही थी ना, तो फिर नेपाल विभाजित होता है लोगों के बीच में। कुछ लोगों का मानना था कि चलो मोनार्क को रखते हैं हम, ठीक है, एक जैसे हम ब्रिटेन की बात करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है वहां पे, ठीक है, उस तरह से क्या है मोनार्क को रख लेते हैं, कुछ लोगों का यह कहना था। कुछ लोग जो और रेडिकल थे उन्होंने क्या बोला, अरे कोई जरूरत नहीं है, मोनार्क कल को फिर क्या है पार्लियामेंट को रिजॉल्व कर देंगे, मारो गोली, ठीक है, गोली मारो मतलब कि इन्हें हटाओ अपनी जगह पे से। तो क्या है, तो the Mona the Maoist group agreed to suspend arm struggle. मतलब देखो यहाँ पे चीजें कनेक्ट कर पा रहे हो ना कि कुछ लोग बोल रहे थे किसको रख लो, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को रख लो, कुछ लोग इसके अपोज भी कर रहे थे। माओइस्ट ग्रुप जो था, जो हथियार उठाए हुए था, उसने भी अपने हथियार डाल दिए, वो भी इस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में पार्ट हो जाता है, ठीक है। तो आप ध्यान रखना, तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल जो है ना, तो देखो अभी अभी इनमें डिफरेंसेस क्रिएट होंगे। और आज आप जो देखते हो, थोड़ा सा न्यूज वगैरह फॉलो करते हो तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल एक प्रचंड ग्रुप निकल आता है, ठीक है, एक वो ओली फ्रैक्शन जो है, तो इस तरह से फिर अलग अलग communist national communist party of Nepal में से अलग अलग फ्रैक्शंस निकलेंगे। क्यों निकलते हैं वो भी समझाऊंगा। तो the Maoist group agreed to suspend arm struggle, they wanted to they wanted the constitution to include the radical programme of social and economic restructuring. उन्होंने बात करी कि सोशल इकोनॉमिक रिस्ट्रक्चरिंग पे फोकस किया जाए, ठीक है। तो वो अब माओइस्ट ग्रुप है ना, तो वो किसकी किसकी डिमांड करेगा कि पीजेंट्स हो गए, वर्कर्स हो गए, इनके राइट्स पे फोकस किया जाए, ठीक है। अब जो लोग क्या है नॉमिनल मोनार्की की बात कर रहे थे, वो अलाइट्स को फेवर करना चाहते थे। तो इस तरह से जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अभी, मतलब जो सेवन पार्टी अलायंस अभी तक राजा को हटाने पे लगा हुआ था वो तो कर दिया उन्होंने, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है तो अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हैं, लेकिन उस कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमिंग में भी चैलेंजेस आ रहे थे, ठीक है। अलग अलग सेक्शंस जो थे अलग अलग इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो all the parties in the seven party alliance did not agree with this programme, और उसी के चलते मैंने बताया कि अलग अलग पार्टीज स्प्लिट होती है, ठीक है। The Maoist and some other political groups were also deeply suspicious of the Indian government. अब देखो हम यहाँ जबरन ही लपेटे गए, कैसे बताता हूं क्या होता है ना। तो जैसे मैंने आपको बताया भी था कि जो मोनार्कियल सिस्टम रहा ना नेपाल में, तो उस मोनार्कियल सिस्टम में, मतलब नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले की बात कर रहे हैं हम, तो जो लोकल प्रोटेस्ट होते थे, ठीक है, एक अच्छी बात बता रहा हूं समझना, लोकल प्रोटेस्ट होते थे जब पूरी हार्डकोर मोनार्की थी वहां पे, तो उस समय पे क्या होता कि मोनार्क्स ने, नेपाल के मोनार्क्स ने इंडिया से हथियार मांगे, इंडिया ने हथियार देने से मना कर दिया। क्यों मना किया पता है? क्योंकि आप देखोगे ना तो पॉलिटिकली जो भी पोजीशन रहा हो इंडिया नेपाल का, सबका अलग अलग पोजीशन होता है, लेकिन अगर आप यहाँ चीजों को समझने की कोशिश करोगे तो नेपाल और इंडिया के रिलेशन जो है लार्जली क्या है, कल्चरल है, ओपन बॉर्डर है, ठीक है, रिलीजियस एफिलिएशन है। आप सिक्स मिलियन से ज्यादा लोग जो है इंडिया में काम कर रहे हैं नेपाल के, ठीक है। उसके बाद में एक और इंपॉर्टेंट पार्ट जो हो जाता है तो नेपाली सोल्जर्स जो हैं, नेपाली सोल्जर्स जो हैं काफी सारे क्या है इंडियन आर्मी में सर्व कर चुके हैं। इनफैक्ट क्या है कि जो आज रिटायर्ड हो चुके हैं तो इंडिया आज भी पेंशन दे रहा है उन नेपाली सिटीजन्स को जो इंडियन आर्मी में सर्व कर चुके हैं। तो इस तरह से कल्चरल रिलेशंस बहुत अच्छे हैं। और उस समय पे अगर इंडिया क्या करता है, आर्म्स सप्लाई कर देता किसको, मोनार्की को, क्यों? ताकि वो लोकल प्रोटेस्ट को सप्रेस कर पाए। तो इंडिया का कह सकते हैं कि जो कल्चरल रिलेशन था वो हार्म होता। अब लेकिन हमने जब हाँ आर्म्स सप्लाई नहीं करे, हथियार सप्लाई नहीं करे, तो उसका नेगेटिव इंपैक्ट ये हो गया कि नेपाल की जो मोनार्की थी वो इंडिया को क्या समझने लगी, वो ऐसा समझने लगी कि इंडिया जो है तो वो क्या है, मोनार्की को सपोर्ट नहीं करता, ठीक है। फिर उसके बाद में जब डेमोक्रेसी आई तो डेमोक्रेसी के टाइम पे जो एक सेक्शन बात कर रहा था किसकी, कि मोनार्की जो है, आ, मतलब एक सेक्शन जो बात कर रहा था कि नॉमिनल मोनार्की होना चाहिए, तो हमने बोला कि हाँ ये भी सही है। तो जब ये कंसेंसस बन गया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कि मोनार्की को पूरा खत्म ही करना है, ठीक है, तब वो लोग हमें क्या देखने लगे कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो क्या करना चाहती है, सस्पिशियस है, मतलब सस्पिशियस वे में देखने लगे कि इंडियन गवर्नमेंट के तो वेस्टेड इंटरेस्ट है, वो नेपाल को इस्तेमाल करना चाहती है, ठीक है। तो हम दोनों तरफ से पिस गए थे, कुल मिला के ये है। तो एट टाइम्स क्या होता है, जो माओइस्ट है, तो आज भी आप जैसे देखोगे ना कि जो ओली फ्रैक्शन है तो वो क्या है, इंडिया और नेपाल के रिलेशन उतने अच्छे नहीं है। और आखिरकार जब इनका कॉन्स्टिट्यूशन बनता है 2015 में, उसके बाद और दिक्कतें होती है। कनेक्ट कर पा रहे हो ना कि पहली बात तो क्या है कि वहां पे अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज में फ्रैक्शन, दूसरी चीज क्या है जो माओइस्ट और दो दूसरी अलग पॉलिटिकल पार्टीज है, they were also deeply suspicious of the Indian government in its role in the future of Nepal. उन्हें ऐसा लगता था कि इंडियन गवर्नमेंट जो बिग ब्रदर का रोल प्ले करके डोमिनेट करना चाह रही है इंडियन पॉलिटिक्स में, ठीक है। तो 2008 में जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, तो ultimately Nepal become a democratic republic after abolishing the monarchy. Monarchy खत्म कर दिया उन्होंने, बोल दिया रिपब्लिक है, head of the state will be इलेक्टेड पर्सन, ठीक है। तो यानी इलेक्टेड पर्सन होगा तो जैसे आप देखोगे 2015 में जब कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन हड़बड़ी में बना लिया वो, तो क्यों? क्योंकि फिर प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए थे, पता है 2015 आते आते फिर प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए थे, बोले थे कब से कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हो, ठीक। तो उसके चलते क्या हड़बड़ी में जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया इन्होंने, नया कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया अल्टीमेटली, तो नेपाली प्रेसिडेंट राम बरन यादव उस समय पे, ठीक है, तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट कर लिया, ये सारी चीजें हो गई। लेकिन यहाँ पे एक एंगल था, ये कॉन्स्टिट्यूशन जो अडॉप्ट हुआ ना तो उससे और प्रॉब्लम्स एसिलरेट हो गई इंडिया और नेपाल के बीच में। थोड़ा सा मैं आपको आउट ऑफ the box जाके बता रहा हूँ चीजों को समझना कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रॉब्लम आई मधेशीज की, ठीक है, जो वहां पे उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज को उन्होंने डिवाइड करा। मधेशीज वो पॉपुलेशन है जो इंडिया और नेपाल की बॉर्डर पे रहती है, ठीक है। तो अब इंडिया और नेपाल की बॉर्डर पे रहती है तो बहुत सारे मधेशीज इंडिया में भी है, नेपाल में भी है। अब Madhesis were not properly given rights in that constitution, तो इंडिया ने क्या किया, मधेशीज के फेवर में बोला, तो पाकिस्तान पाकिस्तान कहां से आ गया, तो नेपाल जो है, ठीक है, नेपाल के जो रूलिंग एलाइट्स हैं, ठीक है, जो नॉन मधेशीज हैं, जो नॉर्थ वाले रीजन में है, जिनका चाइना के साथ एफिलिएशन ज्यादा है, ठीक है, तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि इंडिया अननेसेसरली क्या कर रहा है, इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर कर रहा है। तो बहुत सारे कॉम्प्लेक्स इश्यूज रहते हैं। खैर इंटरनेशनल रिलेशन ऐसा है, अगर आप कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन करेंगे तब तसल्ली से पढ़ेंगे हम इसे, ठीक है, तो आपको और बहुत सारे डायमेंशन यहाँ पर जानने को मिलेंगे। आ गया समझ में? So this was the whole story about monarchy and democracy in Nepal. Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ethnic conflicts and democracy in Sri Lanka. अब यहां पर आपको चीजों को बहुत अच्छी तरह से समझना है। पिछले वीडियोस में हमने साउथ एशिया में जो बड़े बड़े नेशंस हैं, जैसे हम पाकिस्तान की बात करते हैं, बांग्लादेश की, नेपाल की, तो वहां पे क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट रहा उस चीज को समझा। कैसे समझा? तो अगर आप चीजों को कनेक्ट करेंगे तो हमने देखा कि हाँ, हर जगह क्या है कि कंटिन्यूस वे में डेमोक्रेसी नहीं चलती रही है। कैसे? तो पाकिस्तान के केस में भी देखा कि military rule democracy, military rule democracy, तो सीसॉ टाइप से अप्स एंड डाउन्स आते रहे। वही केस बांग्लादेश के साथ में था। नेपाल के कंडीशन में क्या है कि मोनार्की था, मिलिट्री रूल की जगह मोनार्की, डेमोक्रेसी, मोनार्की, डेमोक्रेसी, ये कहानी चल रही है। कंफ्लिक्ट्स रहे हैं रूलिंग क्लास के बीच में, मासेस के बीच में, वो सारी कहानी, और आपने एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करी है, ठीक है। अब वैसे ही एक और जो इंपॉर्टेंट कंट्री है साउथ एशिया में जिसे हम समझने वाले हैं वो है श्रीलंका। अब देखो श्रीलंका में आपको हेडिंग क्या होता है, डेमोक्रेसी एंड एथनिक कंफ्लिक्ट्स, ठीक है, democracy and ethnic conflicts. In fact आप जैसे देखेंगे तो स्टार्टिंग ही हमने चैप्टर की ऐसे करी थी कि साउथ एशिया में बहुत सारी कंट्रीज हैं, इंडिया और श्रीलंका ऐसी कंट्री है जिनको आजादी के बाद से जहां पे डेमोक्रेसी सस्टेन्ड वे में चली आ रही है, फंक्शनल डेमोक्रेसी आपको देखने को मिल रही है इंडिया और श्रीलंका के केस में, ठीक है। अब क्या होता है कि हमने दूसरे कंट्री के जो एग्जांपल पढ़ के आए तो वहां डेमोक्रेसी में ब्रेक लग जाता है, मिलिट्री रूल आ जाता है, फिर डेमोक्रेसी आ जाती है, मोनार्की पावर में आ जाती है, फिर डेमोक्रेसी आ जाती है। श्रीलंका और इंडिया के केस में ऐसा नहीं है, ब्रेकर आए थे, जैसे इंडिया में इमरजेंसी का टाइम था, यहाँ पे एथनिक कंफ्लिक्ट जब रहा था, तो अभी वो समझेंगे एथनिक कंफ्लिक्ट क्या है। तो इंडिया और श्रीलंका के केस में ब्रेकर्स आए हैं, लेकिन कभी ब्रेक नहीं लगा है डेमोक्रेसी पे। तो ये एथनिक कंफ्लिक्ट क्या है वो हम क्या करने वाले हैं इस पूरे वीडियो में समझने वाले हैं। डेमोक्रेसी की क्या पोजीशन है श्रीलंका में वो इस वीडियो में समझने वाले हैं।
मजेदार टॉपिक है, आपको बहुत सारे इंसाइट्स जानने को मिलेंगे। और as we have studied till now, क्या कि मैंने आपको अलग-अलग पर्सपेक्टिव बताए और थोड़ा सा इंटरनेशनल रिलेशन का झोंक लगाएंगे एक, ठीक है। तो वो सारी चीजें हम क्या करेंगे, वो सारी चीजें इस चैप्टर में रखने, इस वीडियो में रखने वाले हैं। तो Sri Lanka retained democracy since its independence in 1948, 1948, ठीक है, which was earlier known as Ceylon, वो श्रीलंका आजाद होता है। कहां है श्रीलंका? तो अब आपको पता है कि हमारा एक सदर्न नेबरिंग नेशन, मतलब नेबरिंग नेशन है, southern neighbouring nation, sea neighbouring nation, ठीक, श्रीलंका। इंडिया का मैप लेने जाते हो, श्रीलंका का फ्री में मिल जाता है आपको, ठीक है। तो छोटा सा प्यारा सा देश है श्रीलंका। अब ये श्रीलंका में भी डेमोक्रेसी रही है। डेमोक्रेसी कब से रही है? आजादी से। आजादी किससे मिली? तो वही जैसा हमारे ऊपर ब्रिटिश रूल था तो वैसे ही क्या ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन था, रबर प्लांटेशन वगैरह खूब होता है यहाँ पे श्रीलंका में। अब ब्रिटिशर्स चले गए, ब्रिटिशर्स चले गए, डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश कर लिया। लेकिन डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करने के बाद में Sri Lanka faced a serious challenge, ठीक है, serious challenge not in the form of military और monarch as we have seen in the previous cases. Military या फिर मोनार्कियल रूल नहीं आया यहाँ पे। यहां जो समस्या थी वो क्या थी? Ethnic conflict leading to the demand for succession by one of the regions, ठीक है। अब देखो यहाँ पे चीजें ध्यान रखना है, सीरियस टेंशंस किस बेसिस पे हुए? Ethnic conflict. एथनिक कंफ्लिक्ट मतलब क्या है? देखो यहाँ पे कोई भी मिलिट्री और मोनार्कियल रूल नहीं आया, या फिर मिलिट्री रूल, मिलिट्री डिक्टेटर्स का डर हो या फिर वो समस्या नहीं है। समस्या है एथनिक कंफ्लिक्ट। एथनिक कंफ्लिक्ट मतलब जैसे अगर हम बात करें तो लोगों की एथनिसिटी के बेसिस पे सिविल वॉर टाइप से सिचुएशन हो जाती है। तो ये आपने पढ़ा भी क्लास टेंथ Political Science जब स्टार्ट करते हो तो पहला चैप्टर ये आता है, ठीक है। तो यहाँ सिविल वॉर वाली सिचुएशन होती है क्योंकि अलग-अलग जो अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स हैं, ठीक है, अलग-अलग कह सकते हैं आइडेंटिटी वाले, आइडेंटिटी वाले लोग हैं, ठीक है। श्रीलंका के केस में लिंग्विस्टिक एथनिसिटी की बात की जाती है। लिंग्विस्टिक एथनिसिटी मतलब क्या है कि लैंग्वेज के बेसिस पे जो अलग-अलग डाइवर्स ग्रुप्स हैं, ठीक है, उनके बीच में कंफ्लिक्ट्स हुए लैंग्वेज के बेसिस पे। मतलब तो अगर आप थोड़ा सा श्रीलंका की पॉलिटी को समझते हैं, वहां की डेमोग्राफी को समझते हैं, तो श्रीलंका में सिन्हाला है और तमिल्स हैं। सिन्हाला जो है तो सिन्हाला पॉपुलेशन लगभग लगभग 75% अप्रॉक्स है, ठीक है, और तमिल्स जो है तो बचे हुए तमिल्स हैं। अब तमिल्स जो है तो तमिल्स, तमिल शब्द सुनते से आपको क्या ध्यान में आ रहा है? तमिलनाडु, ठीक है। और मैं आपको क्या कह रहा हूं कि यहां पे जो एथनिक कंफ्लिक्ट रहा है वो लिंग्विस्टिक बेसिस पे रहा है, लैंग्वेज के बेसिस पे रहा है। तो तमिल जो है वो क्या बोलते हैं, तमिल जो है तो तमिल लैंग्वेज स्पीकर्स हैं, सिन्हाला जो है तो सिन्हली लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है, सिन्हली लैंग्वेज बोलते हैं। अब क्या हो रहा है कि सिन्हाला मेजोरिटी में है और तमिल जो है वो माइनॉरिटी में है। अब बोलोगे सर तमिल्स वहां पहुंच कैसे गए? तो देखो पहली चीज तो क्या है कि हिस्टोरिकली आप देखेंगे तो पुराने समय से, मतलब आजकल से नहीं, आज से हजारों साल पहले क्या है तमिल जो है, आज से हजारों लाखों साल नहीं, लाखों नहीं कहेंगे, हजारों साल पहले जैसे जब हमारे यहाँ चोला एम्पायर वगैरह होता था ना, तो तमिलनाडु वाला रीजन थोड़ा अगर आपने हिस्ट्री पढ़ा आपको ध्यान आएगा, तो यहां से तमिल जो है वो माइग्रेट करके श्रीलंका में गए थे, क्योंकि श्रीलंका वगैरह जब सब चोला एम्पायर के अंडर में था, ठीक है। तो तमिल्स जो है चौदह सौ साल पंद्रह सौ साल पहले, ठीक है, तभी सेटल हो गए थे, तभी सेटल हो गए थे। उसके बाद में जैसे अगर आप देखोगे तो ब्रिटिश टाइम पीरियड में भी तमिल्स बहुत ज्यादा माइग्रेट करके गए, कहां से? इंडिया से श्रीलंका, ठीक। तो अब क्या इस तरह से एक डिमार्केशन ये भी हो जाता है कि तमिल्स जो है तो तमिल्स में कुछ श्रीलंकन तमिल्स हैं और कुछ जो है वो क्या है, इंडियन तमिल्स हैं। इंडियन तमिल्स किन्हें कहा जाता है पता है? इंडियन तमिल्स उन्हें कहा जाता है जो ब्रिटिश टाइम पीरियड में इंडिया से गए हैं तमिलनाडु में। क्यों गए? तो उन्हें प्लांटेशन वर्कर्स की तरह ले जाया गया है, ठीक है। तो मैंने आपको थोड़ी सी डेमोग्राफी समझाई है, अब ये समझना जरूरी है। प्रॉब्लम क्या है कि ये जो अलग अलग ग्रुप है, तो यहां पे तमिल एक ग्रुप हो गया, चाहे वो श्रीलंकन हो या चाहे इंडियन तमिल हो, और सिन्हाला जो है वो दूसरा ग्रुप हो गया, और इनके बीच में कंट्रोवर्सीज क्रिएट होती है। कंट्रोवर्सीज कैसे क्रिएट होती है देखो, तो ये एक पॉलिटिकल रेटोरिक बन गया। पॉलिटिकल रेटोरिक बनना मतलब क्या है कि चुनावी मुद्दा बन गया कि जैसे हम बोलते हैं ना सन ऑफ सॉइल कंसेप्ट चलता है। सन ऑफ सॉइल कंसेप्ट मतलब क्या कि सन ऑफ सॉइल कंसेप्ट ऐसा चलता है कि हम तो यहीं के हैं, जैसे महाराष्ट्र में लोग क्या बोलेंगे मराठास कि हम महाराष्ट्र के हैं, उत्तर प्रदेश बिहार से लोग जो आए हैं वो बाहर हैं, आउटसाइडर से उनको बाहर पहुंचाया जाए। वैसे ही श्रीलंका में जो सिन्हालास थे वो क्या कहने लगे, पॉलिटिकल लीडर्स भी ये डिमांड उठाने लगे कि Tamils are not the indigenous population, they should be deported to India, ठीक है, they should be deported to their homeland, Sri Lanka is not their homeland. अब जो श्रीलंकन तमिल थे वो ऐसे देख रहे थे, हम तो भैया यही है हजारों सालों से, हमारे को कहां पहुंचा रहे हो आप, हम कहां जाएंगे, ठीक है। तो अब देखो डाइवर्सिटी हर जगह होती है, इंडिया में कितनी डाइवर्सिटी बताओ आप, ठीक, वैसे ही डाइवर्सिटी कहाँ है, श्रीलंका में भी है। लेकिन श्रीलंका में प्रॉब्लम पूरी एस्केलेट अगर होती है ना, उसके पीछे कारण क्या है, मेजोरिटेरियनिज्म का, कि श्रीलंका में जो गवर्नमेंट है उसने मेजोरिटेरियनिज्म का आइडिया को फॉलो किया, मतलब जो मेजोरिटी में थे उनकी बात को सपोर्ट दिया। उन्होंने देखा कि मेजोरिटी के वोट चाहिए, मेजोरिटी को अपील करो, अपीस करो, तो उससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली हम सरकार में बने रहेंगे। लेकिन उसके चलते हुआ क्या कि जो माइनॉरिटीज थी वहां पे, ठीक है, माइनॉरिटी लिंग्विस्टिक एथनिक ग्रुप जो है तमिल जो है, उन्होंने बहुत ज्यादा सफर किया, और वो सफर जो कर रहे थे वो, ठीक है, सफर मतलब पीड़ा वाला, ऐसा घूमने वाला नहीं, ठीक है, तो वो जो पीड़ा सहन कर रहे थे उस पीड़ा के चलते ही क्या होता है कि सिविल वॉर वाली सिचुएशन होती है, लाखों लोगों की जानें भी जाती है। जी हाँ, लाखों लोगों की जानें भी जाती है। तो पूरी कहानी समझेंगे प्यार से, मैं आपको अभी एक मोटा माटी ओवरव्यू दे दिया है, ठीक है। तो तमिल्स और श्रीलंकन, मतलब श्रीलंकन तमिल्स, इंडियन तमिल्स एक कैटेगरी हो गई और सिन्हाला दूसरी कैटेगरी हो गई, और इनके बीच का जो कंफ्लिक्ट है वो समझना है। डेमोक्रेसी जो आज भी आप देख रहे हो तो फंक्शनिंग डेमोक्रेसी है, लेकिन उसमें कैसे चैलेंजेस आए वो सारी चीजें, ठीक है। तो रीजंस फॉर एथनिक कंफ्लिक्ट देखो, तो after it independence which is in 1948, ठीक है, politics in Sri Lanka was dominated by forces that represented the interest of majority Sinhala community. अब क्या हो रहा है ना, देखो दिक्कतें आती नहीं, लेकिन दिक्कतें आना ऐसे स्टार्ट हुई है कि इंडिपेंडेंस के बाद से ही जो डोमिनेशन था, ठीक है, किसका था पॉलिटिक्स में, पब्लिक इंस्टीट्यूशंस में, सिन्हालास का था। इनफैक्ट 1956 में सिन्हाला मेजोरिटी सिन्हाला गवर्नमेंट जो थी वो एक लॉ ले आती है जिसके चलते वो तमिल लैंग्वेज को क्या कर देती है, डिसरिगार्ड कर देती है, सिन्हाला लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बना देती है। Most of the Sinhalas are the followers of Buddhism, ठीक है, तो बुद्धिस्ट को, बुद्धिज्म को नेशनल रिलीजन डिक्लेयर कर दिया जाता है, ठीक। गवर्नमेंट पोजीशंस वगैरह जो है, स्कूल्स वगैरह हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, उनमें सीट्स रिजर्व कर दी जाती है सिन्हालास के लिए। तो ये सारी चीजें से तमिलों, तमिल पॉपुलेशन जो थी ना, तो तमिल्स वर फीलिंग एलिनिएटेड। तमिल्स को ऐसा लग रहा था हमारे साथ क्या हुआ है, अत्याचार हुआ है, तो दे वर होस्टाइल, ठीक है, they were hostile to large number of Tamils who had migrated from India to Sri Lanka and settled there. तो इसी तरह से क्या है, मैंने बताया ना, सन ऑफ सॉइल मूवमेंट चल रहा है एक तरह से कि नहीं ये तो बाहर से आए, इंडिया से आए, हमारे यहाँ ब्रिटिश टाइम पीरियड में ब्रिटिशर्स ले गए थे प्लांटेशन वर्कर्स बना बना के, अब वो लोग वहीं सेटल हो गए। तो जो एक ऐसा इंसान है कि जिसके कभी दादाजी श्रीलंका में प्लांटेशन वर्कर की तरह आए होंगे, लेकिन उसके पिताजी वहीं पैदा हुए, वो वहीं पैदा हुआ, तो उसके लिए तो उसका देश श्रीलंका ही होगा ना। लेकिन अब जो सिन्हालास थे तो तमिल्स को हेट करते थे, ठीक है, they were hostile to to a large number of Tamils, Sinhalas were hostile to a large number of Tamils, ठीक है। This migration continued even after independence. और इनफैक्ट क्या होता था इंडिपेंडेंस के बाद भी, अब जैसे कुछ तमिल फैमिली श्रीलंका में रह रही थी तो वो अपने चाचा दादा सबको ले आती थी तमिलनाडु से, चलो हमारे पास काम है श्रीलंका में, चलो वहां काम करना। और है क्या श्रीलंका और तमिलनाडु में कितना डिफरेंस है, हनुमान जी तोड़ के चले गए थे, ठीक है। तो उस तरह से बहुत ज्यादा माइग्रेशन जो है वो इंडिपेंडेंस के बाद भी कंटिन्यूड रहा। अभी देखो माइग्रेशन रिवर्स भी होगा, समझाऊंगा सारी चीजें। तो the Sinhala nationalist thought that the Sri Lanka should not give concessions to the Tamils because Sri Lanka belongs to the Sinhala people only, and here the things escalated into the civil war. क्या होता है कि अब ये जो सारा सब कुछ हो रहा था, तो जो सिन्हाला नेशनलिस्ट थे जो अपनी रोटियां किस किस बेसिस पे सेकते थे, मेजोरिटेरियनिज्म के बेसिस पे सेकते थे, उन लोगों ने यही आर्ग्यूमेंट दिया। क्या आर्ग्यूमेंट दिया कि श्रीलंका श्रीलंका जो है, श्रीलंकन गवर्नमेंट जो है, which was dominated by the majority Sinhalas, should not give concessions to the Tamils. Tamils के किसी भी तरह से अपीस करने की जरूरत नहीं है, राइट्स वाइट्स मत दो उन्हें, ठीक है, सिन्हालास के बारे में सोचो। और इसका इंपैक्ट क्या हो गया, इसका इंपैक्ट ये होता है कि जब इस तरह से नेग्लेक्ट किया जाता है, सिस्टमेटिकली नेग्लेक्ट किया जाता है, गवर्नमेंट के द्वारा नेग्लेक्ट किया जाता है, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड वे में नेग्लेक्ट किया जाता है, किसको, तमिल्स को। अब देखो तमिल्स लपेटे में सब आ गए, श्रीलंकन तमिल्स भी आ गए और इंडियन तमिल्स भी आ गए। देखो इंडियन तमिल्स के साथ में तो चलो ठीक है, क्या है कि 100-200 सालों का जो एक वो टाइम पीरियड था जिसमें माइग्रेशन ज्यादा हुआ प्लांटेशन वर्कर्स के फॉर्म में, तो वो विजिबल था। लेकिन जो श्रीलंकन तमिल्स बहुत हजारों सालों से वहां रह रहे हैं, उन्हें भी ऐसा लगता था कि just we are Tamils, that is why we are not getting the right in our own country. तो उसके चलते क्या है, तमिल्स के अंदर भी एलिनिएशन आ रहा था बहुत ज्यादा, तमिल्स को भी ऐसा लग रहा था कि गलत हो रहा है, अत्याचार हो रहा है हमारे साथ। लेकिन सिन्हालास वर इन मेजोरिटी, तो मेजोरिटी तो है क्या है, मेजोरिटी एक तरह से थंब रूल है, तो मोबोक्रेसी भी हो जाता है मेजोरिटी कभी कभी, कि जनता जिधर है तो जनता का कोई चेहरा होता है क्या, भीड़ का नहीं होता है, ठीक है, वही अत्याचार होने लगे। और उसका इंपैक्ट अल्टीमेटली ये हुआ कि the neglect of Tamil concerns led to militant Tamil nationalism. Militant Tamil nationalism, इस चीज को भी समझो थोड़ा सा। मैं आपको देखो आउट ऑफ इंटरेस्ट भी बता रहा हूं क्योंकि I have read a very wonderful book, ठीक है, आप भी पढ़ना इसे। शिवशंकर मेनन जो है हमारे फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो रहे हैं, ठीक है, एनडीए के पहले जो यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पीरियड में वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रहे, उनकी बुक है चॉइसेस, ठीक है। तो उस बुक में उन्होंने बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें बताई है, because he was the high commissioner in Pakistan, he was the high commissioner in Sri Lanka. तो उन्होंने क्या है, उन्होंने यहाँ पे बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया है कि इंडियन फॉरेन पॉलिसी जो है, making of Indian foreign policy, उसमें क्या किस तरह से उन्होंने एक डेडिकेटेड चैप्टर बताया है। तो उसमें आपको तमिल और इंडिया के बीच में जो प्रॉब्लम्स है उसके बारे में समझ में आएगी चीजें, ठीक है। तो क्या होता है कि ये जो जिस तरह से क्या किया जा रहा था, नेग्लेक्ट किया जा रहा था तमिल्स को, तो उसके चलते क्या होता है, Tamil took the militant Tamil nationalism. Militant Tamil nationalism मतलब क्या है कि अब हथियार उठा लिए, ना बूंद बूंद से घट भरता है, और एक समय के बाद में क्या होता है, जब घट पूरा भर जाता है तो घट फूटता है, पानी बाहर झलकता है। तो तमिल सहन करते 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 करते, जैसे अगर आप देखोगे तो 83 की अगर हम बात करें, 1983 में बहुत भयंकर दंगे होते हैं। कहां पे, मतलब सिविल वॉर टाइप से होता है, या फिर कह लो कि राइट्स होते हैं, एंटी तमिल राइट्स होते हैं, जिसमें तमिल्स की पॉपुलेशन की मतलब तमिल पॉपुलेशन जो उसकी डेथ होती है काफी ज्यादा। और दिक्कतें यहां बिगड़ रही थी ना कि ये जो सारी चीजें एस्केलेट हो रही थी, इस पर पॉलिटिकल लीडर्स अपनी रोटियां सेक रहे थे, मतलब वो बढ़ावा देते थे, ठीक है। इसके पहले प्रयास किया गया लाल बहादुर शास्त्री के टाइम पीरियड में, जिसे आप देखोगे तो कुछ क्या होते हैं एग्रीमेंट्स वगैरह होते हैं, लेकिन कुछ भी कंक्रीटाइज नहीं हो पा रहा था, अचीव नहीं कर पा रहे थे कुछ, ठीक है। हमने प्रयास किए लेकिन कुछ कंक्रीट हाथ नहीं लगा था। हम क्यों कूद रहे हैं सर मैदान में, अभी बताऊंगे, ठीक है। तो हमारा इंटरवेंशन भी जरूरी था, अभी समझ में आएगा आपको आगे कैसे। खैर, ये जो जिस तरह से सिस्टमेटिक मार्जिनलाइजेशन हो रहा था तमिल्स का, तो Tamils took up the arms, militant Tamil nationalism बढ़ने लगा, तमिल्स ने हथियार उठा लिए। अब तमिल्स ने हथियार उठा लिए सुन के मुस्कुराए हो ना आप, क्यों? क्योंकि मुझे पता है आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने फैमिली मैन 2 देखा होगा, ठीक है, तो उसमें आपको रज्जी की जो कहानी है उससे कनेक्ट कर पाओगे। तो जी हाँ, वो जो है ना, तो वो तो खैर इमेजिनेटिव स्टोरी बनाई गई है, वो तमिल नेशनलिज्म के खत्म होने के बाद बनाई है, लेकिन फिर भी आपको एक कंटेक्स्ट समझ में आ रहा है कि क्या हुआ था। बहुत सारे लोगों की जब जाने जा रही थी, राइट्स हो रहे थे, एंटी तमिल राइट्स हो रहे थे, anti Tamil rhetorics political leaders जब चला रहे थे, तो तमिल्स ने खुद अपना बचाव करने का सोचा और उन्होंने एलटीटीई फॉर्म किया। एलटीटीई क्या है, ठीक है, तो एलटीटी की अगर हम बात करें, उनका फ्लैग हो गया, ठीक है, उनके लीडर हो गए प्रभाकरन, ठीक है। तो liberation tigers of Tamil Eelam, ये चीज ध्यान रखना, liberation tigers of Tamil Eelam, Eelam का मतलब होता है स्टेट, ठीक है। तो अब जो एलटीटी ऑर्गेनाइजेशन बना ना, ये क्यों बना, तो formation of LTT was the part of the policy of was the part of the policy of the Sinhala government. तो सिन्हाला मेजोरिटी सिन्हाला गवर्नमेंट जिस तरह से अत्याचार कर रही थी, उसी का आउटकम ये निकल के आया कि एक ऐसा मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन बना। अब देखो एलटीटी के ऑब्जेक्टिव क्या थे, सबसे पहले तो उन्होंने बोला कि हमें क्या चाहिए, लिबरेशन चाहिए। किसका? टाइगर्स का लिबरेशन नहीं, ठीक है, वो तो टाइगर्स हैं जो लिबरेशन दिलवाएंगे। किस चीज का? तमिल इलम का, मतलब जो तमिल डोमिनेटेड एरियाज हैं, ठीक है। तो जैसे आप देखोगे मैंने बताया नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में थोड़ा सा, तो इस एरिया को हमें क्या करना है, आजाद करवा दो आप, हमें श्रीलंका के साथ नहीं रहना है, इस तरह से। तो ये सक्सेशन मूवमेंट स्टार्ट हो गया। अब देखो सक्सेशन मूवमेंट कहां थे, इंडिया में भी थे। इंडिया में कहां थे, नॉर्थ ईस्ट में, जैसे अगर आप देखोगे, ठीक है, खालिस्तान मूवमेंट चला था, कश्मीर में जैसे आप देख रहे हो, तो सक्सेशन मूवमेंट इंडिया ने भी सफर किए, लेकिन वो डिपेंड करता है पॉलिसी पे कि आप कैसे डील कर रहे हो। हमने क्या है, कैरेट और स्टिक दोनों की अप्रोच अडॉप्ट करी, प्यार से भी समझाया, डायलॉग्स भी हुए लीडर्स के बीच में और जो डिमांड कर रहे हैं, तो पॉलिसी रहती है हर स्टेट की अपनी अपनी। यहाँ क्या होता है देखो, तो अब आपको इतना पता आ गया कि श्रीलंकन गवर्नमेंट जो मेजोरिटेरियन गवर्नमेंट थी सिन्हालास की, वो अत्याचार कर रही है और रिटेलिएट किस तरह से किया, तो एक मिलिटेंट ग्रुप बन गया, मिलिटेंट नेशनलिस्ट ग्रुप बन गया ऑफ तमिल्स, ठीक है, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, एलटीटी, ठीक। तो अब क्या होता है देखो, तो ये liberation tigers of Tamil Eelam जो है, तो फ्रॉम 1938 ऑनवर्ड्स, ठीक है, 1938 के जो राइट्स थे तो उसी का आउटकम एलटीटी था। The militant organisation and the Liberation Tigers of Tamil Eelam has been fighting an armed struggle with the army of Sri Lanka and demanding Tamil Eelam और separate country for Tamils of Sri Lanka. तो बहुत सारी डिमांड थी एलटीटी की, उनमें से एक डिमांड ये थी जो मेजर डिमांड की कैटेगरी में आएगी कि भैया आजाद कर दो, एक तमिल ईलम बना दो, ठीक है, तमिल्स के लिए एक अलग देश, श्रीलंका जो है सिन्हालास का देश कर लो आप, ठीक है, ये डिमांड थी। अब क्या है कि कोई भी अपने देश के हिस्से क्यों होने देगा, तो जो सिन्हाला रूलर्स थे उन्होंने और रिटेलिएट करा, उन्होंने तमिल्स ने हथियार उठाए तो उन्होंने भी क्या कर दिया, अब श्रीलंकन स्टेट है ना, तो स्टेट के पास who is the strongest in the country, state is the strongest, उसके पास आर्मी है, वेपन्स है, सारी चीजें हैं, तो रिटेलिएट श्रीलंकन गवर्नमेंट ने भी ऐसे किया कि मारो धाड़ो एक तरफ करो, ठीक है। अब क्या हो रहा है देखो, 1983 से प्रॉब्लम हो रही है। 83 उस समय आप जैसे देखोगे 83 Indira Gandhi was the prime minister, उनका असैसिनेशन होता है 84 में। तो हम उस समय पे देखो ये जो टाइम पीरियड रहा है ना डीके 1980 से 1980 से अगर आप समझोगे 1990 तक का, 1990 तक का, तो इसमें आप बहुत सारी चीजें समझना। देखो अंडर करेंट्स पढ़ना सीखना होंगे हमें। अंडर करेंट्स पढ़ना मतलब क्या है कि इस समय पे हम खालिस्तानी मूवमेंट्स को भी डील कर रहे हैं, ठीक है। जब बुक टू पढ़ोगे तब फिर कनेक्ट करवाऊंगा ये चीजें, बुक टू में भी आपको ये सारे चीजें पढ़ना होगी। तो खालिस्तानी मूवमेंट चल रहा था, ठीक है, तो उसे क्या कह सकते हैं कि डील किया ऑपरेशन ब्लू स्टार वगैरह। वहीं पे आप देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट में भी दिक्कत है, नॉर्थ ईस्ट में दिक्कत है, उसके साथ में क्या है कि तमिल्स का इशू जो है 83 से श्रीलंका में तमिल्स का इशू हो रहा है। आप बोलोगे सर श्रीलंका में हो रहा है ना, हम क्यों चिंता कर रहे हैं? चिंता करना पड़ेगी, चिंता क्यों करना पड़ेगी वो पॉइंट समझो। तो इंडिया एंड श्रीलंका जो है, तो इंडिया श्रीलंका के रिलेशंस कैसे थे, Sri Lankan problem of ethnic conflict, और ये जो पूरी की पूरी चीजें डेवलप हुई है वो समझो। तो the Sri Lankan problem involves people of Indian origin, आया ना समझ में? तो इंडिया, आप बोल सकते हैं कि श्रीलंका की इंटरनल प्रॉब्लम है, इंडिया को क्या लेने देना, लेकिन जो इंटरनल प्रॉब्लम थी उसमें इंटरेस्ट किसका था, इंडियन ओरिजिन का, ठीक है, इंडियन ओरिजिन का। जैसे आज मान लो यूएसए में क्या होता है, आज यूएसए में इंडियन ओरिजिन के जो लोग हैं उनके ऊपर अत्याचार होने लगते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो इंडिया में जो लोग बैठे हैं उनके मन में खून खोलेगा, ठीक है, वो वो किसकी तरफ देखेंगे, गवर्नमेंट की तरफ, कि यार गवर्नमेंट हमारी कुछ करेगी, कुछ लोगों को बचाएगी, ये करेगी वो करेगी, यूएसए की गवर्नमेंट के साथ बात करेगी, ठीक है। और वही सिचुएशन उस टाइम भी रही होगी, थोड़ा सा एकदम प्रैक्टिकल सोचो। तो यहां पे क्या होता है कि श्रीलंकन प्रॉब्लम जो है, तो though it was the their internal problem, ठीक है, लेकिन it involves the people of Indian origin, ठीक है, इंडियन ओरिजिन के लोगों को, इंडियन ओरिजिन के लोग जो थे वो इन्वॉल्व थे। आया ना समझ में? क्योंकि उन्होंने बताया कि प्लांटेशन वर्कर के फॉर्म में जो तमिलनाडु से तमिल स्पीकर्स थे वही लोग जाके क्या है श्रीलंका में बसे। तो हो सकता है कि किसी के परिवार के लोग, तमिलनाडु के कोई लोग हैं, उनके परिवार के लोग श्रीलंका में रह रहे हो, तमिल्स हो, ठीक है। तो ये दिक्कत थी। और इसी कारण से क्या होता है कि जो हमारा तमिलनाडु का स्टेट है, जितने भी तमिल पॉपुलेशन जो कह सकते हैं जिनके रिलेशंस या फिर कह सकते हैं जिनके सेंटिमेंट्स श्रीलंकन तमिल के साथ जुड़े हुए थे और स्वाभाविक थे जुड़े हुए थे, उन्होंने इंडियन गवर्नमेंट को प्रेशराइज करना स्टार्ट किया कि Indian government should take some step, ठीक है। 84 में जैसे आप देखोगे तो कांग्रेस की फिर गवर्नमेंट आती है इंदिरा गांधी के असैसिनेशन के बाद में, जैसे आप देखोगे राजीव गांधी पावर में आते हैं। एंड राजीव गांधी का जो टाइम पीरियड रहा था उसमें इस तरह से जो सेसेशनिस्ट मूवमेंट्स हैं, जो कंफ्लिक्ट्स हैं, उनको उन्होंने कह सकते हैं एक हद तक बेहतर डील किया है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में उन्होंने बहुत कुछ अचीव कर लिया था। फिर जैसे अगर आप देखेंगे तो क्या है, जो खालिस्तान मूवमेंट है उसको भी उन्होंने एक हद तक कंट्रोल कर लिया, ठीक है। लेकिन श्रीलंका में जो स्टेप्स लिए गए तो वो क्या होते हैं, वो थोड़े से फ्यूटाइल प्रूव होते हैं। और श्रीलंका में जो ब्लंडर क्रिएट होता है, एक तरह से पॉलिटिकल फेलियर कहते हैं बहुत सारे स्कॉलर्स उसे, वो पॉलिटिकल फेलियर जो है तो उसके चलते क्या है, हमें राजीव गांधी को खोना भी पड़ता है। कैसे अभी समझ में आएगा आगे, यहां तक चीजें समझ में आ गई आपको। तो श्रीलंका की जो प्रॉब्लम थी it involve the people of Indian origin, ठीक है, वो समझ में आ गया, तमिल्स तमिल्स। अब क्या होता है, Tamil people in India want that the Indian government should protect the interest of Tamils in Sri Lanka. Clear है यहां तक। फिर क्या होता है, the government of India has from time to time tried to negotiate with Sri Lankan government on the Tamil question. अब देखो एक चीज मैं आपको बताता हूं कि चीजें कैसे एस्केलेट हो रही है। वर्ल्ड पॉलिटिक्स को भी ध्यान में रखना, मैं बताते चलूंगा, कठिन कुछ नहीं है, आपने सब पढ़ा है। देखो कोल्ड वॉर वाला टाइम पीरियड है, ठीक है, कोल्ड वॉर वाला टाइम पीरियड है, तो इस समय पे क्या हो रहा है, इस समय पे सब अपने अपने ब्लॉक को जोड़, सब अपने अपने को मतलब सब अपने तरफ खींचने का प्रयास कर रहे थे, सब वेस्टर्न ब्लॉक भी और ईस्टर्न ब्लॉक भी। अब क्या हो रहा है ना, तो सर श्रीलंका किधर था, श्रीलंका किधर था वो बताता हूं। देखो स्टार्ट जो करा था ना श्रीलंका ने और हमने दोनों ने ही बहुत अच्छे नोट पे स्टार्ट करा था। अच्छे नोट पे मतलब कि श्रीलंका भी कॉलोनियल रूल के अंडर में सफर करके आया था, कॉलोनियलिज्म को, इंपीरियलिज्म को, हमने भी, तो मेरा दर्द और तेरा दर्द सेम सेम हो गया। फिर क्या उसकी बाद में दूसरी चीज, तो नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है तो शुरुआत में स्टार्ट नाम के साथ किया था किसने, श्रीलंका ने। तो Sri Lanka was the part of non aligned movement. लेकिन फिर क्या होता है कि यहां पे आप जैसे देखोगे तो श्रीलंका ने अपनी इकोनॉमी को 1977 में ही लिबरलाइज कर दिया। लिबरलाइजेशन मतलब कैपिटलाइजेशन, ठीक है, मतलब कैपिटलिज्म बढ़ रहा है वहां पे, मतलब क्या हो रहा है, वेस्टर्न ब्लॉक की तरफ टिल्ट हो रहा है। कनेक्ट कर पा रहे हो ना, वेस्टर्न ब्लॉक की तरफ टिल्ट हो रहा है। और ये जो टाइम पीरियड था, we were tilted towards Soviet Union. तो श्रीलंका अब खिंचा चला गया वेस्टर्न ब्लॉक की तरफ ना, और हम ईस्टर्न ब्लॉक की तरफ थे, सोवियत यूनियन की तरफ। फॉर्मली नहीं थे लेकिन झुकाव तो उसी तरफ दिख रहा था। तो इसके चलते भी क्या है कि श्रीलंका इंडिया को क्या मानने लगा था, एक तरह से अपना नेचुरल अलाई नहीं मान रहा था वो। वो क्या समझने लगा था कि यार ये सोवियत ब्लॉक के हैं, और यूएसए भी इंटरवीन करता था। यूएसए एट टाइम्स क्या करता था, श्रीलंका की फॉरेन पॉलिसीज को गाइड कर देता था। इनफैक्ट आप देखोगे तो त्रिकोणामल्ली जो है, तो ईस्टर्न पोर्ट पे क्या है कि श्रीलंकन गवर्नमेंट ने उस समय पे एक लिसनिंग पोर्ट दे दिया था, किसको, यूएसए को, तो यूएसए और श्रीलंका क्लोज आ गए थे, आपको इतना समझना है। कारण था कि उन्होंने अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज भी कर दिया था, ठीक है। खैर उस एंगल में नहीं जाना है ज्यादा, लेकिन आपको एक रेफरेंस समझ में आ गई। हो क्या रहा था, तो इंडियन गवर्नमेंट ने टाइम टाइम पे ट्राई किया कि वो श्रीलंकन गवर्नमेंट को पटा सके, मतलब कि तमिल क्वेश्चन को सॉल्व करो। जैसे मैंने आपको बताया कि लाल बहादुर शास्त्री ने तभी प्रयास कर लिए थे, ठीक, वो सारे एफर्ट्स हम लगा रहे थे, लेकिन कुछ कंक्रीट हाथ नहीं लग रहा था। इनफैक्ट क्या होता था, इनफैक्ट ये होता था कि जो तमिल एलटीटी के लोग थे, जो liberation tigers of Tamil Eelam थे, वो वायलेंस को जब यूज करते थे, when they resorted to violence, Sri Lankan army retaliated with the same violence, और उसके चलते बहुत लोगों की जानें जाती थी। और जब लोगों की जानें जाती थी तो हमारा जो तमिल वाला रीजन है, तमिलनाडु है, वहां पे क्या होते थे, डिमांड उठने लगती थी। तो हमने मदद भी पहुंचाई किसको, एलटीटी को। एलटीटी को कैसे, तो अंडर the table मदद भी पहुंचाई, और वो हमने इसलिए पहुंचाई कि एथनिक इशू जो है वो सॉल्व हो जाए। लेकिन फिर हुआ क्या है कि एलटीटी भी और रेडिकल होते चले गया, वो और ज्यादा क्या है अपने आप को मॉडर्नाइज कर गए। मॉडर्नाइज कर गए मतलब कि उस स्केल पे देखो, अब ये एक छोटा टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अगर ग्रो कर रहा है तो वो अपने आप ग्रो नहीं कर सकता, ये पॉइंट को ध्यान रखना होगा। उसे सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है, उसे सपोर्ट मिल रहा है। तो अब क्या होता है कि एलटीटी जो है, तो एलटीटी ने अपने नेटवर्क जो है, तो जो तमिल डायस्पोरा था दूसरे दूसरे देशों में, जो वेल ऑफ फैमिलीज के लोग थे, तो आपने जैसे देखा होगा ना कि फैमिली मैन टू में बताया गया है, क्या बताया गया है फैमिली मैन टू में कि यूएसए में कोई उनका एक बॉस स्टैब्लिश हो चुका है, तो वो पैसे वगैरह फंड्स वगैरह वहां से ऐसे आते रहते थे, तो एलटीटी और मजबूत होते चले गया, ठीक है। अब क्या हो रहा है, तो but in 1987 the government of India for the first time got directly involved in the Sri Lankan Tamil question. अब क्या होता है, 1987 जो आता है, तो 1987 में नेगोशिएशंस हमेशा से ट्राई करी थी, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट डायरेक्टली एंगेज होती है। अब ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। 1987 में क्या होता है, 1987 में राजीव गांधी, जयवर्धना, ठीक है, जयवर्धने राजीव अकॉर्ड साइन होता है। तो उस समय पे प्राइम मिनिस्टर कौन था श्रीलंका का, जयवर्धन है। हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन थे, राजीव गांधी। तो इनके बीच में एक अकॉर्ड साइन होता है, अकॉर्ड मतलब एक एग्रीमेंट साइन होता है। राजीव गांधी क्या कहते हैं, राजीव गांधी इंडियन गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हुए कहते हैं कि भैया देखो तमिल क्वेश्चन को सुलझाना है, ऐसे सुलझाया जाएगा कि we respect the territorial integrity of Sri Lanka. हम ये नहीं बोल रहे कि अलग कर दो देश, लेकिन हम ये भी चाहते हैं कि वहां जो पॉलिटिकल एस्पिरेशंस है तमिल्स की, उनको भी प्रॉपरली क्या किया जाए, एड्रेस किया जाए। बैलेंस बना दिया ना, तो international politics is all about balance. तो उन्होंने बैलेंस किस तरह से बोला कि नहीं, श्रीलंका को भी बुरा ना लगे कि हम आपके टुकड़े होते नहीं देखना चाह रहे हैं, लेकिन आप जो वहां पे लोग पॉलिटिकल एस्पिरेशंस लेके बैठे हैं उस पर कुछ ध्यान दो, आप इलेक्शंस करवाओ, ठीक है। तो इलेक्शंस करवाओ तो एक तरह से कह सकते हैं पीस सेटलमेंट हो गया, ठीक है, बहुत प्यार से पीस सेटलमेंट हो रहा है, अभी चीजें सही चल रही है। 87 की बात कर रहा हूं मैं, 1987 की। यह तय किया गया कि श्रीलंका में इलेक्शंस होंगे, सीज फायर डिसाइड कर लिया गया कि अब भैया ना तो एलटीटी के लोग गोली चलाएंगे ना श्रीलंकन आर्मी गोली चलाएगी। अब लेकिन दिक्कत क्या होती है, 87 के बाद में जैसे 88, 89 में अगर आप देखते हैं ना तो खैर अभी इलेक्शन दूर है, उसके पहले चीजें कैसे बिगड़ती है कि श्रीलंकन गवर्नमेंट ने बोल दिया हाँ हम इलेक्शन करवाएंगे, सीज फायर हो गया, कोई गोलीबारी नहीं करेगा एक दूसरे के ऊपर। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि श्रीलंकन गवर्नमेंट ने बोल तो दिया इलेक्शन करवाएंगे, कब करवाओगे, ठीक है, मतलब एक समय भी होता है। तो उस तरह से क्या इलेक्शन में जो डिलेज हो रहे थे, अब एलटीटी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, वो एक फॉर्मलाइज वे में इतना पेशेंस नहीं होता है ना, तो उसके चलते क्या होता है कि एलटीटी की तरफ से सीज फायर का वायलेशन हुआ, सीज फायर का वायलेशन हुआ तो इधर से क्या है श्रीलंकन आर्मी ने भी बम गोले मारना चालू कर दिए। अब देखो चीजें फिर एस्केलेट होने लगी है। और ये जो अकॉर्ड साइन हुआ था 87 का, जयवर्धन राजीव गांधी अकॉर्ड जो साइन हुआ था, तो इस अकॉर्ड में एक प्रोविजन ये भी था कि अगर सीज फायर वायलेशन होता है तो इंडिया जो है मिलिट्री सपोर्ट देगी, जिस भी साइड को मिलिट्री सपोर्ट लगेगा। तो अभी क्या है, श्रीलंकन गवर्नमेंट ने क्या बोला कि भैया आप तो बोल के गए थे कि लड़ाई नहीं होगी, ये एलटीटी जो है तो ये हथियार चलाने लगे हमारे ऊपर। तो अब क्या होता है कि उस अकॉर्ड के अकॉर्डिंगली, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट को इंडियन पीस कीपिंग फोर्स जो है, ठीक है, आईपीकेएफ उतारना पड़ती है। अब समझो यहां खिचड़ी बनी है पूरी, खिचड़ी क्या बनी है कि हमारा कंफ्लिक्ट कुछ नहीं है डायरेक्ट, हमारा कंफ्लिक्ट कुछ नहीं है डायरेक्ट, बस ये है कि एथनिक मतलब जो कह सकते हैं कि तमिल सेंटिमेंट्स है उनको ध्यान में रखते हुए हम बीच में इंटरवीन करते हैं कि चलो लड़ाई लड़ रहे हैं बच्चे, इनको सुलझा देते हैं इनकी लड़ाइयां, ठीक है। लेकिन क्या होता है वो लड़ाई सुलझाने के चक्कर में हम उलझ गए कि हमने जो I IPKF Indian peace keeping force को उतारा श्रीलंका में, हमने क्यों उतारा पता है इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को? क्योंकि सीज फायर का वायलेशन कर दिया एलटीटी ने। अब जो सीज फायर का वायलेशन हुआ ना, तो उसमें प्रॉब्लम क्या हुई कि हमें मतलब Indian peace keeping force versus क्या हो गया, एलटीटी हो गया, ठीक है। तो अब इंडियन पीस कीपिंग फोर्स और एलटीटी आपस में लड़ गए, तो इससे क्या हुआ, इससे देखो दोनों तरफ हमारी हार हो गई। दोनों तरफ कैसी कि जब इंडियन पीस कीपिंग फोर्स के लोग एलटीटी के जो टेररिस्ट ग्रुप्स थे, मतलब टेररिस्ट थे, उनके ऊपर गोलियां चलाएगी, उनसे लड़ेगी, तो इससे जो तमिल्स थे उन्हें और बुरा लगा। तमिल्स को ऐसा लगा कि यार हमारी गवर्नमेंट हमारे लोगों को मार रही है, पहला मतलब कह सकते हैं पहली प्रॉब्लम। और दूसरी प्रॉब्लम जो यहां निकल के आई, तो दूसरी प्रॉब्लम जो बड़ी निकल के आई वो निकल के आई कि श्रीलंका के जो लोग थे उन्हें ऐसा लग रहा है कि इंडियन फोर्सेस श्रीलंकन टेरिटरी पे क्यों उतर आई है, समझ में आ रहा है ना। इसीलिए मैंने बताया कि एक्सपर्ट्स जो हैं, स्कॉलर्स जो हैं, वो इस एक्शन को फेलियर कहते हैं, पॉलिटिकल फेलियर कहते हैं। मतलब जो भी था ठीक था, हमने नेगोशिएट करवाया कि शांति बनी रहे, वो सब कुछ ठीक था, लेकिन इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को उतारना ही नहीं था। और एक और घाटा क्या हुआ कि लगभग लगभग 2000 Indian soldiers were killed in this battle, 2000 से ज्यादा हमारे सोल्जर्स की डेथ हो गई। तो ये जो पूरा का पूरा कह सकते हैं अगली फेज क्रिएट हो रहा था ना, कहां का जो एथनिक कंफ्लिक्ट कहां है, जो एथनिक कंफ्लिक्ट श्रीलंका में, लेकिन उसकी प्राइस क्या पे करना पड़ रही है कि इंडिया श्रीलंका के रिलेशंस डिटोरिएट हुए, इंडिया में तमिल इशू जो है और बढ़ने लगा, ठीक है। और प्रॉब्लम क्या हुई कि और प्रॉब्लम ये हुई कि जो इंडिया मतलब श्रीलंका के तमिल्स थे वो भाग भाग के इंडिया में आने लगे। इंडिया में उन्होंने एक बेस बना लिया। तमिलनाडु की गवर्नमेंट जो है तमिल सेंटिमेंट्स के सपोर्ट करते हैं, एलटीटी को कौन सपोर्ट कर रहा है, तमिलनाडु के लोग जो हैं वो सपोर्ट करने लगे, तमिल सेंटिमेंट्स जोड़ के रखे हुए हैं। तो ये एक ब्लंडर क्रिएट हुआ। तो वही सारी चीजें मैंने आपको यहां पे बताई है। अब देखो तो इंडिया श्रीलंका पीस अकॉर्ड जो है, तो वो जो पूरी प्रॉब्लम क्रिएट होती है ना कि India signed an accord with Sri Lanka to send troops to stabilise relation between Sri Lankan government and Tamils, ठीक है। लेकिन उससे क्या होता है कि एक तरह से दोनों तरफ हमें क्या करना पड़ता है, क्रिटिसिज्म को सहन करना पड़ता है, ठीक है। और वो सक्सेसफुल भी नहीं हो पाती है आईपीकेएफ जो है, तो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स जो पहुंचाई जाती है उन्हें वापस बुलाया जाना पड़ता है, ठीक है, वापस बुलाना पड़ता है। और उसके पहले क्या हो जाता है, उसके पहले जैसे अगर आप देखोगे तो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को बुलाने से पहले ही राजीव गांधी का असैसिनेशन हो जाता है। फिर इंडियन गवर्नमेंट ने भी थोड़ा सा क्या है, उन्होंने बोला कि बाहर में जाओ, ठीक है, लड़ रहे थे हम तो शांति दिलवा रहे हैं तुम्हें, और तुमने हमारे ही प्राइम मिनिस्टर को असैसिनेट कर दिया। तो उसके चलते क्या है, उसके चलते जैसे आप देखेंगे तो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को बुला लिया जाता है, ठीक, I guess 1989 में बुला लिया जाता है। वहां पे इलेक्शन होते हैं श्रीलंका में, तो वहां पे श्रीलंका में जो इलेक्शन होते हैं तो फिर वो जो गवर्नमेंट आती है तो वो गवर्नमेंट भी क्या होती है, तमिल्स को फिर पूरी तरह से खत्म करने का उन्होंने ऑब्जेक्टिव बना लिया है, वो एग्रेसिव हो जाती है। और अब इस समय इंडिया इंटरवीन नहीं करेगा, तो क्या होता है कि दूध का जुला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। तो हमने देखा कि यार हम इंटरवीन करें तो उसके उसके हमें बहुत बड़ी कॉस्ट पे करना पड़ी, बड़ी कॉस्ट पे करना पड़ी, और उसी के चलते क्या है फिर इंडियन गवर्नमेंट ने तय कर लिया अब इंटरवीन नहीं करेंगे। Eventually the Indian army got into fight with LTT. The presence of Indian troop was also not liked much by the Sri Lankans. Sri Lankans को भी पसंद नहीं आया, एलटीटी से लड़ रहे थे तो इंडियन तमिल जो थे उन्हें भी पसंद नहीं आया। They saw this they saw this as an attempt by India to interfere in the internal affairs of Sri Lanka, ठीक है। तो in 1989 the Indian peace keeping force pulled out of Sri Lanka without attaining the objective. तो जिस ऑब्जेक्टिव से पहुंचाया गया था कि पीस स्टैब्लिश की जा सकती है, तो जो पीस अकॉर्ड था वो फेलियर रहा, ठीक है, वो एक फेलियर रहा, ठीक। तो कह सकते हैं आप एक फेलियर रहा। अब इसके बाद क्या होता है देखो, तो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स, अच्छा एक मूवी और इंटरेस्टिंग फैमिली मैन 2 अगर आपने देखा है, मद्रास कैफे भी देखना, तो उससे आपको और समझ में आएगा क्या सिचुएशंस थी, ठीक है। मद्रास कैफे जो जॉन अब्राहम की है तो उससे भी देखना, ठीक। अब देखो हम आ गए वापस, प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई है, मतलब जो हमने इंडियन पीस कीपिंग फोर्स हमने डिप्लॉय करी थी ना, वो हमें बुलाना पड़ी और वो एक फेलियर रहा एक तरह से, ठीक। लेकिन प्रॉब्लम अभी भी खत्म नहीं हुई है तमिल्स की, अभी भी मतलब कि 1989 के बाद हम बात करें, 89 के बाद में भी प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई थी, और प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई थी। इनफैक्ट इंडिया ने क्या कर दिया, इंडिया ने अब अपने आप को दूर रखा है, वन आर्म डिस्टेंस ले लिया। कैसे? तो हमने बोला कि यार हम इंटरवीन कर रहे हैं, एलटीटी हमारी बात सुन नहीं रहा है, तो हम तो उस मुद्दे पे अब जाएंगे ही नहीं। और अब उससे क्या हो गया, श्रीलंका को भी ऐसा हो गया कि अब इंडिया इंटरवीन करेगा नहीं, ठीक है, अब हमें जैसे डील करना है वैसे डील करेंगे। और यही क्या होता है, यही एलटीटी के लिए बहुत घातक साबित होता है। तो देखो क्या होता है, the Sri Lankan crisis continue to be violent, violent crisis बने रहे, ठीक है। हाउएवर इंटरनेशनल एक्टर्स, तो देखो बीच में प्रयास, अब हम तो बाहर आ गए ना, लेकिन हमारे बाहर निकलने के बाद में क्या होता है कि एक मौका ऐसा भी आता है, I guess 2000 के आसपास, 2001-2 के आसपास जो टाइम पीरियड था, तब क्या है कि नॉर्वे जो है, नॉर्वे आइसलैंड जो है ना, तो इन देशों को मीडिएट करवाने के लिए दोनों ही रेडी हो जाते हैं, श्रीलंकन गवर्नमेंट भी एग्री हो जाती है और एलटीटी का जो ग्रुप है वो भी एग्री हो जाते हैं कि हाँ ठीक है, नॉर्वे जो है, नॉर्वे क्या करवाता है, अगर पीस प्रोसेस को इनिशिएट करवा सकता है, नेगोशिएट करवा सकता है, प्रॉपर नेगोशिएशंस हमारे बीच में करवा सकता है, तो नॉर्वे आ जाए। लेकिन क्या होता है, वो नेगोशिएशंस भी फेल हो जाते हैं। Finally the armed conflict came to an end as the LTT was vanquished in 2009। मैंने आपको बताया ना, Prabhakaran, Prabhakaran was the head of LTT, ठीक है। तो प्रभाकरन जो है तो ये he was the head of LTT and he was killed in 2009। 2009 में उनकी डेथ होती है। कैसे, तो वो क्या होता है उसके पीछे की कहानी मैं बताता हूं, इन्हें जानते हो, ठीक है। तो राजपक्षा ब्रदर्स जो है, तो इस समय आप जैसे देखेंगे तो श्रीलंकन पॉलिटिक्स इन्हीं के द्वारा डोमिनेट की जाती है। और उसी के साथ साथ में कह सकते हैं जो तमिल प्रॉब्लम थी, तो तमिल प्रॉब्लम को सिस्टमैटिकली खत्म करने में इन दोनों का बहुत बड़ा नाम है, ठीक। तो थोड़ा सा मतलब आप भी पढ़ना, इंटरेस्ट आएगा। और तो ही ही इज महेंद्र, ठीक है, महिंद राजपक्षा और ये गोटाबाया राजपक्षा, ठीक, गोटाबाया राजपक्षा। तो महिंद राजपक्षा जो है वो क्या बनते हैं उस समय, प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, ठीक है, नहीं प्रेसिडेंट बनते हैं, सॉरी प्रेसिडेंट बनते हैं महिंद राजपक्षा। कब, I guess 2005 में। 2005 में महिंद राजपक्षा के पास में, महिंद राजपक्षा के पास जैसे पावर आती ना, तो महिंद राजपक्षा ने क्या किया, एकदम ब्रूटल लेवल पे एलटीटी को सप्रेस करना स्टार्ट किया। इंडिया ने क्या बोला, इंडिया ने कुछ नहीं बोला इस बार, क्योंकि क्या है देखो हमने बताया ना कि हमने एक बार हिस्टोरिकली प्रयास करा लेकिन उसकी बड़ी कॉस्ट पे करना पड़ी, तो इंडिया ने अपने आप को पीछे बैक स्टेप कर लिया। अब बोलोगे सर अब तमिल सेंटिमेंट्स, अब तमिल क्वेश्चन नहीं आया, तो आया तमिल क्वेश्चन भी, लेकिन इस समय क्या है, इस समय जैसे अगर आप देखोगे ना तो तमिल इमोशंस जो थे वो भी बहुत हद तक बदल गए थे। क्यों? क्योंकि जिस तरह से एलटीटी ने देश के प्राइम मिनिस्टर को असैसिनेट कर दिया, ठीक है, तमिलनाडु में इलेक्शन कैंपेन में राजीव गांधी का असैसिनेशन हो जाता है, ठीक है, तो उससे तमिल जो इंडियन तमिल सपोर्ट था ना, इंडियन तमिल सेंटिमेंट्स थे एलटीटी के लिए फेवर में, वो उसके अगेंस्ट में कन्वर्ट हो गए थे। कनेक्ट कर पा रहे हो ना चीजों को? तो अब एलटीटी को ना इंडियन इमोशंस का सपोर्ट था और ना ही इंडियन गवर्नमेंट का सपोर्ट था, और श्रीलंकन गवर्नमेंट को फ्री हैंड मिल गया, ये आदमी बहुत खतरनाक, ठीक है। तो महिंदा राजपक्षा ने क्या करना स्टार्ट किया, ब्रूटल सप्रेशन स्टार्ट किया 2005 से। तो 2005 से 2009 तक अल्टीमेटली क्या किया, पूरी तरह से एलटीटी जो है, एलटीटी के लीडर प्रभाकरन वगैरह को सबको उड़ा के खत्म कर दिया, ठीक है। तो कार्यक्रम यहां पे जो है खत्म। तो हाथ पैर साफ करते हुए इस तरह से आप देखोगे तो एलटीटी का क्वेश्चन इस तरह से खत्म किया। आ, तो आज जैसे आप देखोगे तो तमिल सेंटिमेंट्स अभी भी है, और इंडियन गवर्नमेंट का स्टैंड यही है कि लोगों की पॉलिटिकल एस्पिरेशन को ना दबोचा जाए, डेमोक्रेसी है जो जिसके एस्पिरेशंस उन्हें ऑटोनॉमी चाहिए तो ऑटोनॉमी दो, हम ये नहीं बोल रहे कि देश से अलग कर दो, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट का वही स्टैंड रहता है, फाइन। तो इस तरह से एथनिक कंफ्लिक्ट जो है, डेमोक्रेसी बनी रही है, इलेक्शन भी हो रहे हैं, सारी चीजें, डेमोक्रेसी बनी रही है, ये सारा सब कुछ चलता रहा। लेकिन हम कह सकते हैं 1989 के बाद से जो भी हुआ श्रीलंका में, तो उसमें इंडिया ने हाथ पीछे खींच लिए थे, और यहीं पे पता क्या होता है, चीजें बिगड़ती है। कैसे? तो आप एक चीज समझो, अभी दो मिनट के लिए हम यहाँ पे रोक देते सब कुछ, है ना, ये कार्टून भी समझाता हूँ और एक मैं आपको एक और पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ जो बुक से बाहर है, लेकिन आपको समझना होगा क्योंकि रिसेंट पे जैसे आपको मैंने पहले चैप्टर में बताया भी है कि चाइना जो है साउथ एशिया में आता नहीं है, साउथ एशियन नेशन नहीं है, लेकिन एक मेजर पावर है। क्यों? क्योंकि उसने इन्फ्लुएंस करके रखा है। और मैंने आपको ये बताया कि श्रीलंका यहां तक कर्ज, गले तक कर्ज में डूबा हुआ है। कैसे? तो ये जो टाइम पीरियड रहा है, जैसे हम 89 से हमने तो अपने हाथ खींच लिए, तो अब क्या है कि अब श्रीलंका ने सप्रेस करना है किसको? श्रीलंका को इंडिया से बड़ा कर दिया मैंने। अब श्रीलंका को सप्रेस करना है, मतलब श्रीलंका की जो गवर्नमेंट है उसे सप्रेस करना था एलटीटी, तो श्रीलंका ने हथियार मांगे, इंडिया देगा नहीं हथियार। क्यों? क्योंकि इंडिया हथियार देता तो वो तमिल सेंटिमेंट वाला क्वेश्चन आ जाता, जैसा नेपाल के केस में मैंने आपको बताया था मधेसीज का, ठीक है। तो इंडिया ने हथियार सप्लाई नहीं करे, हथियार कौन सप्लाई करेगा? यूएसए। तो यूएसए बन गया दोस्त, ठीक है। खैर अब यूएसए तो क्या है कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में आप देखोगे तो ट्रेड बड़ी चीज हो गई है, तो यूएसए हमारा भी दोस्त है, लेकिन यहीं पे चाइना ने बहुत सपोर्ट करा किसको? श्रीलंका को। तो ह्यूज अमाउंट में आर्म्स जो है वो एक्वायर करे श्रीलंकन गवर्नमेंट ने फ्रॉम 2005 टू 2009, ठीक है, टू सप्रेस दी एलटीटी। और वो हथियार चाइना ने सप्लाई करे, चाइना ने कर्ज दिया। कर्ज कैसे दिया? हम्बनटोटा पोर्ट की बात कर लो आप, कोलंबो पोर्ट पे जो एक साउथ टर्मिनल है वो किसने कंस्ट्रक्ट करी? वो आप जैसे देखेंगे तो श्रीलंका चाइना ने कंस्ट्रक्ट करी। तो चाइना ने हैवी इन्वेस्टमेंट लगाया श्रीलंका में, ठीक है। और इनफैक्ट क्या होता है, चार्जेस लगे किसके ऊपर? तो महेंद्र राजपक्षा जो उसके ऊपर चार्जेस लगे किस चीज के, कि when he was president so he took undue advantage of Sri Lanka and China relations. और वो अनड्यू एडवांटेज में ऐसा है कि इन्होंने भी अपनी जेबें भरी, करप्शन के चार्जेस लगे, सारी चीजें, और इसी कारण से 2009 में चुनाव भी हार जाता है इंसान। नहीं, हाँ 2009 में या 2015 में I guess ऐसे ही कुछ आसपास जो है महेंद्र राजपक्षा जो है तो वो चुनाव भी हार जाता है 2014 या 15 में, ठीक। तो चुनाव भी हारता है वो, लेकिन उस बीच में क्या होता है कि चाइना जो है, चाइना ने अपनी जड़ें जो है बहुत मजबूत तरीके से जमा ली श्रीलंका में उस टाइम पीरियड में। तो आपको समझना है कि किस तरह से साउथ एशिया की वर्ल्ड, साउथ एशिया की पॉलिटिक्स जो है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में चेंज हो रही है, ठीक है। अब, अब ये कार्टून देखो आप, तो the cartoon depicts the dilemma of Sri Lankan leadership in trying to balance Sinhala hardliners और the lions and the Tamil militants और the tigers while negotiating peace. तो ये राजपक्षा लिखा हुआ है, ठीक है, और ये नट प्रस्तुति चल रही है, ऐसे देखो ना, नट आपने देखा है, पहले आते थे जब बचपन में मैं छोटा था, मैंने देखा था वो रस्सी बांध के चलते थे पैर उस पर इस तरह से स्टिक लेते थे, बैलेंस करते थे। तो इधर आप देखोगे श्रीलंका जो सिन्हलीज है, तो आप श्रीलंका का मैप देखोगे उसमें लॉयन है ना, तो लॉयन सिन्हलीज का सिंबल हो गया। और एलटीटी जो है, तो ये लिखा है एलटीटीई, दिख रहा है पीठ पे टाइगर की, तो एलटीटी जो है वो टाइगर जो है किसको दर्शा रहा है, वो एलटीटी को दर्शा रहा, तो उनके बीच में बैलेंस करने का प्रयास राजपक्षा को दिखाया जा रहा है। बाकी what is the reality, he brutally suppressed the LTT in from 2005 to 2009, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी, ये पूरा पॉलिटिकल डेवलपमेंट मैंने आपको बताया। I hope आपको एक बेहतरीन इंसाइट मिल गया है, मतलब आप अब कनेक्ट कर सकते हो कि श्रीलंका की पॉलिटिक्स कैसी रही है, ठीक है। मैंने आपको रिसेंट टाइम तक बता दिए, और आज जैसे हम देखते हैं कि बीच में सिरिसेना की गवर्नमेंट आई थी, ठीक है, जब सिरिसेना जब बीच में हम देखते हैं प्रेसिडेंट बनते तो उस समय पे ऐसा था कि हाँ राजपक्षा ब्रदर्स जो है वो थोड़े से चाइना प्रो चाइना है, सिरिसेना से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और सिरिसेना ने यह भी करा कि चाइनीज इन्वेस्टमेंट जो आई थी उसके अगेंस्ट में इंक्वायरी, ठीक है, राजपक्षा के अगेंस्ट में इंक्वायरी। लेकिन अब क्या है, अब, अब जब, अब जैसे आप देखोगे तो गोटाबया राजपक्षे जो है वो प्रेसिडेंट बन के बैठे हैं। तो आ, कौन है पार्टी, कौन सी पार्टी पावर में है, वो बहुत हद तक ये तय करती है कि आपके किस देश के साथ क्या रिलेशन रहने वाले हैं। ये भी एक बड़ा इशू होता है, ठीक है। खैर वो सब कुछ समझने के बाद में अगर हम ये आते हैं कि what are the peculiarities in democracy of Sri Lanka. अब देखो इतनी उथल पुथल, इतना ब्लडशेड, इतने सिविल वॉर्स, ये सारी समस्याएँ रही ना, उन सारी समस्याओं के बीच में भी श्रीलंकन डेमोक्रेसी में कुछ पेक्युलरिटीज हैं, कुछ कह सकते हैं कि एक्स फैक्टर टाइप से रहा है जिसने श्रीलंका में डेमोक्रेसी को चलाए रखा और साथ ही साथ में डेवलपमेंट भी हुआ है। हाँ ये देखो तो in spite of the conflict Sri Lanka has registered considerable economic growth and recorded high levels of human development, and this is to the surprise of everyone कि high level of human development, India से बेहतरीन ह्यूमन डेवलपमेंट है श्रीलंका का, डिस्पाइट द फैक्ट कि इंटरनल कंफ्लिक्ट, सिविल वॉर ये कितना ज्यादा रहा, ठीक है। फिर क्या है, Sri Lanka was one of the first developing country to successfully control the rate of growth of population, ठीक है, the first country in the region to liberalise the economy. मैं बताया ना 1977 में ही उन्होंने क्या कर दिया था, यूएस, यूएस के थोड़े से पाले में गिरते हुए अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज कर दिया था, ठीक, ये सारी चीजें हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, first developing country to successfully control the rate of population growth, population growth भी कंट्रोल में, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स अच्छा है, इकोनॉमी को लिबरलाइज करके रखा है। It has had the highest per capita gross domestic product, ठीक है, जीडीपी पर कैपिटा इनकम की अगर बात की जाए तो जीडीपी भी उनकी क्या है, साउथ एशिया वाले रीजन में सबसे ज्यादा है for many years right through the civil war. तो सिविल वॉर चल रहा है लेकिन फिर भी क्या है, जो पर कैपिटा इनकम है वो बहुत अच्छी रही है यहाँ पे। Despite the ravages of internal conflict it has maintained a democratic political system, ठीक है। तो जो इंटरनल कंफ्लिक्ट चला आ रहा है, तो अब जैसे हम देखेंगे तो पाकिस्तान में कोई कंफ्लिक्ट नहीं रहता था, जनता थोड़ा बहुत भी प्रोटेस्ट करती थी उतने में ही क्या होता था, मिलिट्री रूल लग जाता था। लेकिन यहाँ पे इतना कंफ्लिक्ट के बावजूद भी डेमोक्रेसी जो है, डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है वो सस्टेन कर गया, and that is the good thing. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंडिया पाकिस्तान कंफ्लिक्ट्स के बारे में। India Pakistan conflicts self explanatory heading है कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में क्या कंफ्लिक्ट्स है उसे हम समझने वाले हैं। लेकिन पहले थोड़ी सी थीम समझो, ठीक है, ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं हम। ये टॉपिक जो आप पढ़ रहे हो ना, ये आपको चैप्टर के एक अलग जोन में ले जा रहा है। जी हाँ, अलग जोन में कैसे ले जा रहा है वो भी समझ में आएगा, ठीक है। और ये जो इंडिया पाकिस्तान कंफ्लिक्ट है इस पे इतना जोर क्यों दे रहा हूं ये भी समझ में आएगा। लेकिन उसके पहले इसकी सिग्निफिकेंस अगर आप समझेंगे ना, तो जितने लोग कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप लोगों को एक बहुत अच्छी बात बताता हूं। क्या होता है कि इन जनरल हम किसी इंसान से मार्केट में जाते जाते पूछेंगे उसका चेहरा घुमा के इधर कि बताओ इंडिया पाकिस्तान के बीच के कंफ्लिक्ट्स, तो क्या निकलता है, कश्मीर एक मुद्दा है, ठीक है, बॉर्डर इशू, मतलब कश्मीर एक मुद्दा है, टेररिज्म एक मुद्दा है, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं बोल पाता इंसान नॉर्मली अगर देखें तो। लेकिन अब आप एक एस्पिरेंट हो, आप क्लास 12th में आ चुके हो, ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट हो, तब आपके पास में ना मल्टीपल डायमेंशंस पे आंसर होना चाहिए। अगर पूछा जाए कि what are the core issues on which there is conflict between India and Pakistan, ठीक है। तो आपको वो कंफ्लिक्ट्स जो है समझ में आएंगे मल्टीपल डायमेंशन से, ऐसे लिखने के पर्सपेक्टिव से, आंसर राइटिंग के पर्सपेक्टिव से टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। ये तो सिग्निफिकेंस हो गई है। अब देखो क्या है, अभी तक आपने जो चैप्टर में पढ़ा, तो अभी तक आपने क्या पढ़ा, आपने अभी तक ये समझा कि साउथ एशिया जो ये जो पूरा रीजन है, इस रीजन में अलग अलग देशों की इंटरनल पॉलिटिक्स क्या है, इंटरनल क्राइसिस क्या है, इंटरनल कंफ्लिक्ट्स क्या है, कहीं पे मिलिट्री है, कहीं पे डिक्टेटरशिप आ रही है, ठीक है, कहीं पे डेमोक्रेसी है, कहीं पे मोनार्की है, मोनार्की फिर डेमोक्रेसी को हटा दे रही है, एथनिक कंफ्लिक्ट्स हैं। तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, ये सारे देशों के आपने इंटरनल पॉलिटिक्स को समझ लिया है, ठीक है। जो मैंने स्टार्टिंग में कहा क्या कि चैप्टर के अलग जोन में जाने वाले हो, तो अलग जोन क्या हो गया कि आपने उनकी इंटरनल पॉलिटिक्स तो समझ ली इस रीजन के सारे नेशंस की। अब आपको यह समझना है कि इन रीजन्स के बीच में क्या पॉलिटिक्स है, गेटिंग द आइडिया, ठीक है। तो areas of conflicts in the international relations in this region, तो अब आप उस पर्सपेक्टिव से क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में सारी चीजों को समझने वाले हैं, और इसके बाद वाले वीडियो में भी आप वही पर्सपेक्टिव रखेंगे कि साउथ एशिया क्या है, इंटरनल पॉलिटिक्स क्या है, दैट इज ओवर, ठीक है। एक पार्ट कर चुके हैं हम कंप्लीट अभी तक जितने वीडियोस देखे। अब आप साउथ एशिया में जो मेजर कंफ्लिक्ट्स हैं अमंग द डिफरेंट कंट्रीज, उसे समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। थीम समझ में आई है? तो try to understand the undercurrent of this statement. Undercurrent समझ में आया ना कि अभी तक आप नेशनल पॉलिटिक्स समझ रहे थे हर एक इंडिविजुअल नेशन की, अब आप क्या करने वाले इंटरनेशनल रिलेशन से समझेंगे। तो given the position of India in this region, most of these conflicts involve India. और जब साउथ एशिया की बात करते हैं ना, तो most of the scholars used to say, ठीक है, why I am saying used to say अभी समझ में आएगा कि South Asia is all about India and Pakistan, क्योंकि आप देखोगे तो इंडिया की पोजीशन कितनी डोमिनेटिंग है, ठीक है, इंडिया की पोजीशन कितनी डोमिनेटिंग है, सारे कंट्रीज के साथ में लगभग लगभग साउथ एशिया की हमारी बॉर्डर शेयर हो रही है, ठीक है, we are in the central position. तो उस कंटेक्स्ट में क्या होता है कि साउथ एशिया जो है, साउथ एशिया एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, और साउथ एशिया में इंडिया की जो पोजीशन है वो और इंपॉर्टेंट हो जाती है, बहुत डोमिनेटिंग हो जाती है। तो वी कैन से कि India's hegemony in South Asia, ठीक है। खैर हेजेमनी का जो कंसेप्ट है वो थोड़ा सा नेगेटिव होता है, तो we should not use it, लेकिन हम देखेंगे तो एक, क्या कह सकते हैं कि एक मेजर पावर के फॉर्म में साउथ एशिया में इंडिया है। और अब जब इंडिया की बात करते हैं तो the most salient and overwhelming of these conflict is of course the one between India and Pakistan, and no doubt you will agree with this, क्या कि इन सारे कंफ्लिक्ट्स में, मतलब हम कंफ्लिक्ट पढ़ेंगे साउथ एशियन रीजन में जो कंट्रीज के बीच में है, तो उन सारे कंफ्लिक्ट्स में यह स्वाभाविक है कि सबसे इंपॉर्टेंट या फिर कह सकते हैं सबसे आ, आ, कह सकते हैं कि स्ट्रेटेजिकली सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा ध्यान देने वाला कंफ्लिक्ट जो है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच का कंफ्लिक्ट है। उसे हम समझने की कोशिश करेंगे मल्टीपल डायमेंशंस पे। आशा करते हैं यहां तक चीजें आपको समझ में आई। और जो मैं आपसे कह रहा था कि most often the scholars used to say कि India Politics in South Asia is all about politics in Pakistan and India. क्यों? क्योंकि पहले बांग्लादेश भी पाकिस्तान का पार्ट था, लेकिन आज आप जैसे देखेंगे तो अब खैर चीजें बदल रही है। नेपाल भी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, श्रीलंका भी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेकिन फिर भी साउथ एशियन पॉलिटिक्स जो है तो उसमें इंडिया पाकिस्तान के जो कंफ्लिक्ट्स हैं, इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो आ, कह सकते हैं इशूज हैं, वो एक मेजर रोल प्ले करते हैं और उन्हें हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। तो ये थी कहानी, बैकग्राउंड समझा दिया मैंने आपको, आशा करते हैं आपको चीजें सारी समझ में आ गई है। अब देखो तो what are the areas of conflict between India and Pakistan. अब इंडिया और पाकिस्तान जो मैंने बताया ना कि एक आम इंसान रोड पे घूम रहा है, उससे पूछोगे तो सर टेररिस्ट को मार देंगे हम, ठीक है, या फिर बॉर्डर इशू, कश्मीर इशू, बस इससे ज्यादा नहीं बोल पाएगा। लेकिन मुद्दे इससे भी ज्यादा है। जैसे तो Kashmir issue is no doubt one of the क्या कह सकते हैं कि ओल्डेस्ट इशू, ठीक है, और उसके बाद में इंपॉर्टेंट इन द सेंस कि इसकी जो सिग्निफिकेंस है इस मुद्दे की, उसी के चलते क्या है कि इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन बिगड़ना चालू हुए और आज भी सुधरे नहीं है पूरी तरह से देखा जाए तो, ठीक है। तो कश्मीर इशू इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में क्या है, acquisition of arms, specifically nuclear weapon, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन 1998 के बाद से जैसे बात करें तो वो भी एक मुद्दा है। अगर आप कंफ्लिक्ट के कारण समझोगे तो एक्विजिशन ऑफ आर्म्स भी क्या है, एक इंपॉर्टेंट इशू है। Interference in internal issue, interference in internal issue ये भी एक मुद्दा है। पाकिस्तान के लोग बोलते हैं कि इंडिया हमारे इंटरनल अफेयर्स में, बलूचिस्तान में क्या कर रहा है, आग लगा रहा है, ठीक है। और वही चीज हम क्या करते हैं, पाकिस्तान को बोलते हैं कि भैया तुम क्या कर रहे हो, कश्मीर में लोगों को एक तरह से क्या मतलब लोगों को प्रोवोक कर रहे हो, ठीक है। तो इंटरफेरेंस इन इंटरनेशनल इंटरनल इशू ये एक और मुद्दा है। शेयरिंग ऑफ वाटर, ठीक है, तो एक मैच्योर्ड सिटीजन, मैच्योर्ड सिटीजन की तरह भी और एक 12th क्लास ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट की तरह, एक एस्पिरेंट की तरह आपको ये सारे पॉइंट्स भी इंक्लूड करना होंगे when it comes to India Pakistan conflicts, ठीक है। तो शेयरिंग ऑफ वाटर भी एक मुद्दा होता है। बॉर्डर डिस्प्यूट की अगर हम बात करें तो border dispute is another important dispute. उसके बाद में स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजिक पोजीशन जो रहा है, वॉर्स जो हुई हैं, तो वो भी एक इशू है, ठीक है, वो भी एक इशू है। इन सारे इश्यूज को अलग अलग डायमेंशंस को हम क्या करते हैं, कवर करते हैं। और यही आपका क्वेश्चन भी बनता है क्लास 12th के स्टूडेंट्स का, क्या कि what are the areas of conflicts between India and Pakistan, simple question, ठीक है। चलो तो एक एक करके समझना स्टार्ट करते हैं। कहां से स्टार्ट करेंगे? पोटेंशियल कंफ्लिक्ट एरिया जो है कश्मीर का, ये एक सबसे मतलब बर्निंग इशू की तरह है। इनफैक्ट मैंने आपको पहले भी बताया कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा कह सकते हैं डेंजरस प्लेसेस में इंडिया और पाकिस्तान की बॉर्डर को गिना जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पे आप देखेंगे कितने सोल्जर्स शहीद होते हैं, ठीक है, कितने आतंकवादियों को उड़ाना पड़ता है साल के, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि ये इशू जो है बर्निंग इशू है, ठीक है, और मोस्ट डेंजरस एरियाज में कश्मीर, इंडिया और आ, मतलब कहते हैं इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर आता है। फाइन। अब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान डब्ल्यू कब हुआ आपको पता है, 1947 के बाद से, जैसे हम देखेंगे 1947 आजादी, 48 तक वॉर, ठीक है, 49 में कहीं हम जैसे देखते हैं तो सीज फायर एग्री होते हैं, सीज फायर पे मतलब एग्री किया जाता है सब कुछ। तो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान जो है ये इंडिपेंडेंस से चला है, इंडिपेंडेंस से चला आ रहा है और कश्मीर के इशू पे ज्यादा समस्या आई है। कश्मीर के राजा ने, जिनके पास में अगर जैसे हम देखें कि फॉर्मली लीगली होना क्या चाहिए, कश्मीर के राजा ने बोल दिया India, Kashmir is the part of India, Pakistan को नागवार था, ठीक है, पाकिस्तान को मंजूर नहीं हुआ। अब पाकिस्तान को मंजूर नहीं होता उसमें हम क्या करें, लेकिन पाकिस्तान क्लेम कर रहा है इंट्रूजन, ठीक है, इंसर्जेंसी, लोगों को पहुंचाना, भड़काना, पैसे, हथियार, टेररिज्म, इस चीज को फैलाना, ठीक है। तो ये कश्मीर में स्टार्ट हो गया। अब क्या होता है, तो इसी के चलते क्या है, कश्मीर एक डिबेटेबल इशू बन गया। डिबेटेबल इशू के साथ साथ में दिक्कत क्या हुआ कि कह सकते हैं कि अर्ली ईयर्स ऑफ पॉलिटिक्स जो था, अर्ली ईयर्स ऑफ पॉलिटिक्स में कहीं ना कहीं हमारे डिसीजंस उतने सही नहीं रहे हैं। You may have a different point of view on this, ठीक है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू अलग हो सकता है, लेकिन जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल का पॉइंट ऑफ व्यू क्या था, मैंने आपको पहले भी बताया बुक वन में, क्या कि सीधा जिस तरह से आपने हैदराबाद, जूनागढ़, इन प्रोविंसेस के साथ डील किया, कैरेट एंड स्टिक की अप्रोच, तो वही आपको कश्मीर के साथ भी अपनाना था। लेकिन अब देखो सारे डिसीजन सही नहीं होते ना, तो उसी तरह से क्या होता है कि कश्मीर को या तो इंडिपेंडेंस के समय ही सुलझा लेना था मुद्दा, लेकिन अब क्या होता है कि कश्मीर को हमने बहुत डेमोक्रेटिकली चीजों को सॉल्व करने की कोशिश करी, ठीक है। इनफैक्ट जवाहरलाल नेहरू ने बोला कि हम रेफरेंडम कंडक्ट करवाएंगे, कश्मीर की जनता जो चाहेगी ना वैसा ही होगा। लेकिन आज जो कश्मीर में जनता है वो कश्मीर की जनता है ही नहीं। इंट्रूजन जो हुआ इतना ज्यादा, इतना ज्यादा कह सकते हैं कि जो इन्फिल्ट्रेटर्स आए कहां से, पाकिस्तान से कश्मीर में, तो उसके चलते वो मुद्दा क्या हो गया, एक डिबेटेबल इशू बनकर रह गया है। समझ पा रहे हो ना चीजों को, ठीक। अब क्या होता है देखो, तो the Pakistani government claim that Kashmir belong to it, ऐसे मजाक हलवा है क्या, ठीक है, कि कश्मीर उन्होंने बोल दिया कश्मीर बिलोंग टू देम और हम दे देंगे कि ये ले लो, ठीक है, तो वो दूध मांगोगे खीर दोगे वाला कंसेप्ट है ना, वो है। तो Kashmir, the Pakistani government claim that Kashmir belong to it, ठीक है। Wars between India and Pakistan in 1947, 48 and 65 failed to settle the matter. और ये कारण, वॉर के कारण भी वही थे। 47, 48 में पाकिस्तानी आर्मी ने क्या किया, Pakistani government state sponsored infiltrators घुसना चालू होते हैं, हम इंडियन आर्मी ने क्या किया, पछाड़ दिया, भगा दिया। लेकिन फिर क्या होता है कि कंफ्लिक्ट जो चल रहा था तो एक सीज फायर आपको रेडी एग्री करना पड़ी, ठीक है। तो सीज फायर कहां एग्री करी वो मैं आपको समझाता हूं, देखो, ठीक है। अब बुक में क्या लिखा है वो तो ध्यान रखना ही रखना है, उसके साथ साथ में फ्लो में समझते भी जाना। देखो क्या होता है, घुसना चालू कर देते हैं लोग, कहां से, पाकिस्तान से, कब, 47 में। अब वो जो इन्फिल्ट्रेटर्स आते हैं ना, तो वो क्या कर रहे हैं, जम्मू एंड कश्मीर जो है, ठीक है, वहां पे घुस रहे थे अंदर। अब क्या होता है कि इंडियन आर्मी ने भी रिटेलिएट किया, भगाया उनको पीछे। अब पीछे भगाया तो कुछ लोग पीछे गए, पीछे कुछ लोग नहीं गए, ह्यूमन राइट्स का मुद्दा यूनाइटेड नेशन में चले गया और ब्ला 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 सब खिचड़ी बन गई। अब क्या होता है, तो उस समय पे जो सीज फायर, सीज फायर कहेंगे, ठीक है, उस समय पे सीज फायर ही था, सीज फायर एग्रीमेंट साइन होता है, जिसके चलते यह तय किया जाता है कि यहां पे बस स्टेटस को हो जाएगा, जो जहां है वैसी रुक जाओ, ये लाइन हो जाएगी किसके बीच में, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में। अब क्योंकि उस समय पे जो युद्ध जैसी स्थिति थी उसको विराम लगाने के लिए, देखो ये क्या है, ये डी फैक्टो है, मतलब एक तरह से परमानेंट नहीं है ये, ठीक है, ये उस चीज को दर्शाता, परमानेंट नहीं है ये, सिर्फ सीज फायर एग्रीमेंट पे इस चीज को तय कर लिया गया था कि क्या कर लो, शांति स्थापित कर लो, शांति स्थापित कर लो। अब क्या होता है, तो अब जैसे अगर आप समझेंगे तो ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, गिलगित बल्तिस्तान वाला, वो चले गया किसके पास में, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर।
हम क्या कहेंगे इसे? पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर ही कहेंगे। वो लोग क्या कहते हैं, पाकिस्तान के लोग, वो कहते हैं आजाद कश्मीर, ठीक है। वो आजाद कश्मीर कहते कहते हैं कि इतना कश्मीर आजाद हो गया, और वो इस पार्ट को क्या कहते हैं, इंडिया ऑक्यूपाइड कश्मीर कहेंगे, बोलेंगे कि इंडिया ने ऑक्यूपाई करके रखा है। तो अपने अपने इंटरप्रिटेशन से, ठीक है। Terrorist for one is the patriot for another, simple सा केस है ना। हम जिनको गोली मार के उड़ाते हैं उनके लिए वो क्या बन जाते हैं, शहीद बन जाते हैं, ठीक है। तो ये कहानी रहती है। अब ये इशू समझ में आ गया। तो ये क्या है, सीज फायर एग्रीमेंट से लाइन बनाई गई थी। पाकिस्तान क्या क्लेम कर रहा है, पूरा उनका है, और हम क्या बोलेंगे कि ले जाओ, नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर क्या होता है, अब आगे देखो, तो war between India and Pakistan in 1947, 48, 65 में भी यही प्रयास किया जाता है। 65 में फिर मुंह की खानी पड़ती है। इनफैक्ट 65 मैंने आपको पहले भी बताया कि ताशकंद एग्रीमेंट जो था, तो हम वहां पे चाहते तो हम पूरा कश्मीर, मतलब वहां पे थोड़ा और डिप्लोमेटिकली खेलना था, लेकिन क्या होता है कि हमारा भी कुछ एरिया थोड़ा वो आगे इंट्रूड कर गए थे, हम भी लाहौर तक पहुंच गए थे, तो पीस सेटलमेंट हो जाता है ताशकंद एग्रीमेंट में, ठीक है। जनरल अयूब, लाल बहादुर शास्त्री, ध्यान आ रहा है ना, सारा सब कुछ पीछे पड़ के आए। तो war between India and Pakistan in 1947, 48, 65 failed to settle the matter, कोई कंक्रीट अचीवमेंट आया नहीं है। फिर क्या होता है, The 1947-48 war resulted in the division of province into Pakistan occupied Kashmir and the Indian province of Jammu and Kashmir divided by the line of control. ठीक है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप चाहो तो करेक्शन कर सकते हो, वैसे इतना फैक्चुअल होने की जरूरत नहीं है कि लाइन ऑफ कंट्रोल इसको कब बोला जाने लगा, जब 1971 के वॉर के बाद में शिमला एग्रीमेंट होता है, ठीक है, इंदिरा गांधी और भुट्टो के बीच में, तब इसे लाइन ऑफ कंट्रोल मान लिया गया। देखो ये परमानेंट नहीं है, तो इसको क्या मान दिया, de facto line of control बना दिया, ठीक, शिमला एग्रीमेंट के हिसाब से ये हो गया। तो अब उसके बाद से जैसे अगर आप देखेंगे तो इनफैक्ट टेरिटरीज में ज्यादा चेंजेस नहीं आया। तो जो प्रेजेंट पोजीशन है, तो प्रेजेंट पोजीशन में लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो क्या दर्शाती है, लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो दर्शाती है कि पाकिस्तान और इंडिया की जो बॉर्डर है, ठीक है, एट प्रेजेंट जो बॉर्डर है, अब वो डिस्प्यूटेड क्यों है, तो डिस्प्यूटेड इसलिए है क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल परमानेंट नहीं है। इंडिया जो क्लेम करता है वो क्या क्लेम करता है कि ये जो थोड़ा सा वेस्टर्न पार्ट है कश्मीर का, ये भी, और उसी के साथ साथ में गिलगित बाल्टिस्तान वाला एरिया जो है, ठीक है, ये सब इंडिया का है। और पाकिस्तान भी क्या बोलता है, लाइन ऑफ कंट्रोल परमानेंट नहीं है, पूरा का पूरा कश्मीर जो है वो किसका है, पाकिस्तान का है। अब ये तो मुगालता है उनका कि पूरा का पूरा कश्मीर उनका है, ठीक है। चलो अब हम वापस आते हैं टॉपिक पे, कहां अब वापस टॉपिक पे आते हैं। तो ये यहां तक चीजें समझ में आ गई आपको, ठीक है। तो 1971 India won a decisive war against Pakistan but the Kashmir issue remained unsettled. तो 1971 में भी जैसे हमने डिसाइसिव वॉर जीती, हमने बांग्लादेश को आजाद करवा दिया, शिमला एग्रीमेंट में भी, लेकिन क्या है, कश्मीर इशू अनसॉल्व्ड रहा। अब देखो, अब हैशटैग ओपिनियन ऑफ स्कॉलर्स, मेरा ओपिनियन नहीं है, ये बता रहा हूं मैं आपको कि कहा जाता है कि कश्मीर इशू को खत्म पॉलिटिकल विल नहीं है खत्म करने की। क्यों? क्योंकि कश्मीर इशू जो है उसको बहुत सी बार आप जैसे देखते हो तो उस पर पॉलिटिकल एडवांटेजेस लिए जाते हैं, और इसी कारण, ये कारण है पता कि क्यों कश्मीर की जनता डिससेटिस्फाइड है, क्योंकि कश्मीर की जनता को लगता है ना ऐसा क्या कि पॉलिटिकल मोटिव्स गेन करने के चक्कर में क्या है कि आप आम जनता की जिंदगी को क्या कर देते हो, परेशान कर देते हो, ठीक है। This is the reason. चाहते तो देखो बहुत सारे मल्टीपल क्या रहे हैं, इवेंट्स रहे हैं, वहां पे कश्मीर इशू को सॉल्व किया जा सकता था, लेकिन उसमें कुछ जेन्युइन इश्यूज भी रहते हैं और उन जेन्युइन इश्यूज के साथ में एक प्रोमिनेंट इंपॉर्टेंट इशू ये रहता है कि पॉलिटिकल विल जो है उतनी नहीं देखने को मिलती है, ठीक है। सब अपनी अपनी रोटी सेकना चाहते हैं, ठीक है, जो बात है सही है। आगे बढ़े, कभी कभी क्या है कि जब पाकिस्तान कश्मीर ये बातें आती है ना तो इसमें बहुत सारे गड़े मुर्दे उखाड़े जा सकते हैं, लेकिन हम उसमें ना जाएं अब, ठीक है। अब से हम फोकस इस चीज पे करते हैं कि कंफ्लिक्ट्स क्या क्या है। बाकी आपको एक कहानी समझ में आ गई ना कश्मीर की, तो मैं थोड़ा सा इस पर इसलिए फोकस कर रहा हूं क्योंकि आपको एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो कि आखिर कश्मीर इशू है क्या, ठीक है। तो लाइन ऑफ कंट्रोल समझ में आ गया। जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपको एक इंपॉर्टेंट चीज और बता देता हूं मैं कि जैसे लाइन ऑफ कंट्रोल आपको पता है क्या कि जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है और जो इंडियन प्रोविंस ऑफ कश्मीर है उसके बीच की लाइन है जो कि परमानेंट नहीं है। वैसे ही क्या है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल क्या है, फिर आप देखोगे तो इंडिया और चाइना के बीच की बॉर्डर को क्या कहा जाता है, तो इनके नाम जो है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अब आपको एक होमवर्क देता हूं मैं, मैकमोहन लाइन जो है तो कहां पे है, मैकमोहन लाइन कहां पे है वो बताना आप मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो इस तरह से बॉर्डर्स जो किसके बीच में क्या है ये इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि क्वेश्चन बनते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। फिर क्या है, तो एक इशू समझ में आया कश्मीर इशू क्या है, तो आपको आंसर में इतना ही लिखना है कि there are multiple issues between India and Pakistan, there are multiple conflicts between India and Pakistan, one of that is conflict over the fate of Kashmir, Pakistan claims that Kashmir is their part, ठीक है। इन्फिल्ट्रेशन होता रहा है उनकी तरफ से, but Kashmir is an integral part of India and various wars, despite various wars the issue is not settled, ठीक है। ये पॉइंट हो गया कश्मीर का। दूसरा अगर जैसे हम देखें तो India's conflict with Pakistan is also over strategic issues, ठीक है, like control of Siachen glacier and over acquisition of arms, ठीक है। तो एक्विजिशन ऑफ आर्म्स में न्यूक्लियर वेपन है जो भी हम पढ़ेंगे यहाँ पे न्यूक्लियर वेपन। एक और जो इंपॉर्टेंट इशू है वो क्या है, सियाचिन ग्लेशियर का है। देखो सियाचिन ग्लेशियर की कहानी भी समझो, सियाचिन ग्लेशियर कहाँ है, तो ये देखो, ये मतलब पॉइंट्स बहुत स्ट्रेटेजिक है। अब क्या होता है कि जैसे आप देखेंगे 63 के टाइम पीरियड में क्या है, मैंने आपको बताया ना पाकिस्तान तो एक दिन पूरा बिकने वाला है चाइना के हाथों। तो 63 के वॉर में क्या हुआ था, और 63 के टाइम पीरियड में ये होता है कि पाकिस्तानी अथॉरिटी जो है, ठीक है, तो वो अपनी बॉर्डर्स को सेटल करती है चाइना के साथ में। ये ऊपर पूरा चाइना इधर, ठीक है, अफगानिस्तान वगैरह तो इधर है, अफगानिस्तान तजाकिस्तान, ठीक है, ये ऊपर चाइना है। तो अब क्या होता है कि चाइना अपने बॉर्डर डिस्प्यूट सेटल करता है और इतना टेरिटरी जो है, ठीक है, इतना टेरिटरी किसको दे देता है वो चाइना को दे देता है। कौन? पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान इतनी टेरिटरी चाइना को दे देता है। तो territory ceded by Pakistan to China in 1963, ठीक है। अब चाइना को कैसे दे दी, लेकिन हम क्या क्लेम करते हैं पता है, जो एक्चुअल क्लेम किया जा रहा है, खैर इसको तो अब हम एक तरह से कह सकते हैं उतना हाईलाइट नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये भी टेरिटरी किसका है, इंडिया का है, जो कश्मीर के ऊपर वाला हिस्सा है, ये टेरिटरी भी किसका है, इंडिया का है। और अब वो क्योंकि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंडर में आ गया तो पाकिस्तान ने किसको दे दिया है, वो चाइना को दे दिया 63 में, ठीक है। हम जो बात करें, एक इशू यहां पे भी आता है सियाचिन का, Siachen glacier, highest Battle ground in the world, world में सबसे ऊंची बैटल ग्राउंड जो है वो सियाचिन है, ठीक है, सबसे ज्यादा हाइट पे है। अब आप जैसे देखोगे ना तो सियाचिन में सिर्फ पेट्रोलिंग करने में ही करोड़ों रुपए दिन का खर्च होता है, दिन का, जी हाँ, करोड़ों रुपए दिन का खर्च होता है। फिर भी हमारे सोल्जर्स वहां पे डटे हुए हैं। क्यों डटे हुए हैं उसके पीछे कारण समझो कि लाइन ऑफ कंट्रोल जो है, तो लाइन ऑफ कंट्रोल क्या करता है कि ये जो थोड़ा सदर्न रीजन है उसको तो प्रॉपर्ली डिमार्केट कर देता है, ठीक है। उस समय पे अगर जैसे आप देखेंगे यूनाइटेड नेशन ने जो सीज फायर एग्रीमेंट करवाया था इंटरवीन करके, तो उन्होंने इस रीजन को कंसिडर ही नहीं किया। उन्होंने सोचा था बैरन है, इतना हाई एल्टीट्यूड है, कौन ही लड़ने जाएगा, लेकिन पाकिस्तानी जो है वो मानते कहाँ है, ठीक है। तो ये भी एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट था। उसके बाद में चाइना भी यहाँ पे था अवेलेबल, तो उसके चलते फिर क्या करा हमने 84 में, जैसे आप देखोगे तो ऑपरेशन मेघदूत चलाया। ध्यान रखना ये सारा operation Meghdoot is associated to what, तो ऑपरेशन मेघदूत के चलते हमने सियाचिन को क्या कर लिया था, कैप्चर कर लिया है। फिर वो ढिंडोरा पीटने लगे, क्या वो तो हमारा पार्ट था पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का, इंडिया ले गए, अरे ले गए ले गए, तुम्हारे से इतने ऊपर क्या है, वैसे भी इतना खर्च कर नहीं पाओगे, ठीक है। तो डेली के जब करोड़ों रुपए खर्च करना पड़ते हैं सिर्फ पेट्रोलिंग के लिए, पाकिस्तान इकोनॉमी तुम्हारी संभल नहीं रही है, कहां से सियाचिन ग्लेशियर संभालोगे। तो ultimately we have control over this, ठीक है, तो we have control over this and which is being claimed by Pakistan, claim करते रहो। आगे समझ में ये ये वाला पॉइंट हो गया। फिर उसके बाद में देखें एक्विजिशन ऑफ आर्म्स भी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा हो जाता है। तो the arms rate between the two countries assumed a new character with both states acquiring nuclear weapon and missiles to deliver such arms against each other in 1990s. जैसे 1990s की अगर हम बात करें, टू बी मोर प्रिसाइज 1998 में इंडिया ने पोखरण 2 कंडक्ट करवाया। पोखरण 1 में पहले हमने क्या है, न्यूक्लियर कैपेबिलिटी दिखा दी थी अपनी, ठीक है। तो यहाँ पोखरण है ये, और यहाँ चिगाई हिल्स है। चिगाई हिल्स में क्या किया है, पाकिस्तान ने अपने न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किए हैं। तो अल्टीमेटली क्या होता है कि 1998 में दोनों स्टेट्स ये क्लेम कर लेते हैं कि they are nuclear weapon states, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स। मूवी देखना पोखरण तो और चीजें समझ में आएगी थोड़ी सी। तो इस तरह से क्या है, एक इशू ये भी है क्या कि दोनों ही स्टेट के पास में क्या है, न्यूक्लियर वेपन है। In 1998 India conducted nuclear explosion in Pokhran. Pakistan responded with the few days by carrying out nuclear test in Chagai Hills. Pakistan खाने के लाले पड़ रहे थे, लेकिन उन्होंने बोला न्यूक्लियर वेपन जरूर बनाना है। कारण तर्क क्या है, सिंपल सा तर्क ये है कि इंडिया ने न्यूक्लियर वेपन बना लिए हैं, इंडिया ने न्यूक्लियर वेपन बना लिया, अपन भी बनाओ फटाफट। तो चिगाई हिल्स में उन्होंने भी टेस्ट कंडक्ट किया 1998 में, दोनों स्टेट्स के पास में न्यूक्लियर वेपन आ गए, ठीक है। Since then India and Pakistan seem to have built a military relationship in which the possibility of a direct and full scale war has declined. अब देखो, अब डायरेक्ट और फुल स्केल वॉर जैसा 65 में, 71 में, 47, 49 में होना, वैसे होने की पॉसिबिलिटी अब कम हो गई है, क्योंकि दोनों स्टेट को पता है कि दोनों के पास न्यूक्लियर वेपन है। और मैंने क्या बताया, डेटरेंस इफेक्ट, ध्यान हो तो चैप्टर 1 में पढ़ के आए थे कोल्ड वॉर वाले में, तो अब डेटरेंस इफेक्ट है, ठीक है। और इनफैक्ट आप जैसे देखोगे तो यहां पे क्या है कि न्यूक्लियर कॉपरेशन भी है, न्यूक्लियर नहीं, न्यूक्लियर कॉपरेशन नहीं, नॉन एग्रेशन न्यूक्लियर डील जो है, एक, एक एग्रीमेंट है non aggression on nuclear weapons ऐसा कुछ है, जिसके चलते टाइमलाइन वाला जब वीडियो पढ़ा था तब आपको बताया था, इनफैक्ट पहले ही न्यूक्लियर वेपन बनने से पहले ये तय कर लिया था कि न्यूक्लियर सेटलमेंट्स पे हमला नहीं होगा कभी भी। क्यों? क्योंकि वो ह्यूमैनिटी के लिए भी क्या हो सकता है, बहुत ज्यादा दुखदायक हो सकता है। तो देखो ऐसा नहीं है कि स्टेट्स के बीच में आप देख रहे हो तो वो रहते हैं, कन्फ्लिक्ट्स रहते हैं, तो सुधारने का प्रयास नहीं किया जाता है, ठीक है। Peace is the best thing in the world, I am not supporting war in any ways, लेकिन क्या होता है अब हरकतें स्टेट्स की, और दूसरी चीज फिर यह है कि वॉर जो होता है तो अल्टीमेटली कॉमन इंडिविजुअल जो होते हैं उन्हें बहुत ज्यादा सफर करना पड़ता है, तो कंट्रीज भी कंसीडर करती है। तो कुछ एग्रीमेंट्स ऐसे भी होते हैं जिसके चलते वो ध्यान रखते हैं कि सिविलियंस को प्रॉब्लम ना जाए, मिलिट्री कन्फ्लिक्ट्स हो कन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं आगे चल के फ्यूचर में, उसको किसी ने नहीं देखा है, लेकिन सिविलियंस का ध्यान पूरा रखा जाता है। तो उसी के चलते क्या है, India Pakistan seem to have built a military relationship in which possibility of a direct full scale war has declined, क्योंकि न्यूक्लियर वेपन्स आ गए, डिटरेंस इफेक्ट क्रिएट हो गया है, ठीक है। चलो ये कहानी हो गई। अब इसके बाद और देखें अगर, तो both the governments are suspicious of each other regarding the matter of interference in internal affairs. ये एक और नया मुद्दा आ गया। इंटरनल अफेयर्स मतलब क्या है कि ये एक और डायमेंशन है इंडिया पाकिस्तान कंफ्लिक्ट का। यहां पे इंडियन गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है? इंडियन गवर्नमेंट ये कहती है कि पाकिस्तान किस तरह से इंटरवीन कर रहा है, तो Indian government has blamed the Pakistan Pakistani government for using a strategy of low key violence by helping the Kashmiri militants with arms, training, money and protection to carry out terrorist strikes against India. ठीक है, हम कहीं भी पहुंच जाएं, चांद पे पहुंच जाएं, मार्स पे पहुंच जाएं, लेकिन पाकिस्तान का ऑब्जेक्टिव क्या रहता है कि वो लो की वायलेंस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करके अपनी टेरिटरी पे लोगों को ट्रेन करेगी, मतलब टेररिस्ट को ट्रेन करेगी और इंडिया में पहुंचाएगी। ठीक है, उनको ये नहीं है कि इंडिया कहां पहुंच गया, चांद पे, मार्स पे। ऑब्जेक्टिव क्या है पाकिस्तान का? तो पाकिस्तान का ऑब्जेक्टिव ये है कि बस किसी भी तरह से कश्मीरी मिलिटेंट्स को ब्रेन वॉश करके इंडिया में टेररिज्म को बढ़ावा देना, ठीक है, खास करके कश्मीर में टेररिज्म को बढ़ावा देना। तो ये क्या है, ये ब्लेम है किसका, इंडियन गवर्नमेंट का। समझ रहे हो ना, यहाँ पे इंडिया पाकिस्तान के कंफ्लिक्ट्स में जो मल्टीपल डायमेंशन है, तो एक डायमेंशन ये है कि दोनों ही देशों के ऊपर आरोप लगते हैं और एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे के द्वारा ही आरोप लगाए जाते हैं कि आप हमारे इंटरनल अफेयर्स में इंटरवीन कर रहे हैं। इंडिया क्या कहता है कि इस तरह से कश्मीरी मिलिटेंट्स को प्रोवोक करना। दूसरी चीज क्या है, Indian government also believes that Pakistan has aided to pro Khalistani militants. अब देखो जरा थोड़ा सा ज्योग्राफिकली समझने की कोशिश करोगे तो मैंने आपको क्या बताया था, एक पंजाब हमारे पास, एक पंजाब उनके पास, ठीक है, हमारा पंजाब स्टेट जो है वो और उनका पाकिस्तान का भी पंजाब प्रोविंस। तो कल्चरल सिमिलैरिटी, कल्चरल सिमिलैरिटी और उसके चलते क्या है, उन्होंने ये देखा कि अच्छा है, क्योंकि पाकिस्तान को भी अगर आप समझोगे तो पाकिस्तान को क्या है, हमने पाकिस्तान को तो अब हमने कोई ऐसा इंटेंशनली नहीं करवाया था, ठीक है, उसके पीछे कारण थे, हमारे भी सिक्योरिटी इश्यूज थे, लेकिन यहां पे लोग जेन्युइनली क्या चाह रहे थे, इंडिपेंडेंस चाह रहे थे, हमने मदद कर दी।
ठीक, अब क्या हो रहा है कि जो खालिस्तान इशू था, तो पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तान क्या करता था, फ्यूल अप करता था हमारे पंजाब स्टेट के लोगों को, ठीक है, पंजाब स्टेट के लोगों को, खास करके जो खालिस्तान लीडर्स थे ना, उनको फंडिंग देना, प्रो खालिस्तानी मूवमेंट्स को चलाना। तो इस तरह से क्या है, पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान को इस चीज के लिए भी क्या किया जाता है, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा ब्लेम किया जाता है कि Pakistan has supported pro Khalistani movement during the period of 1980s 90s, ठीक है, वाला जो टाइम पीरियड रहा है, क्लियर। उसके बाद में क्या है, with arms ammunition during the period of 85-95 वाला टाइम पीरियड, ठीक। इट्स स्पाई एजेंसी, अब जैसे हमारी स्पाई एजेंसी क्या है, रॉ, ठीक है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, वैसे उनकी स्पाई एजेंसी क्या है, inter services intelligence, ISI, I वाला नहीं फिर से, ठीक है, आईएसआई बस, ठीक है। तो यहां पे जैसे आप समझेंगे तो इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, ये जो उनकी स्पाई एजेंसी है, is alleged to be involved in various anti India campaigns in India's north east, operating secretly through Bangladesh and Nepal. अब क्या है, आप जैसे आज देखोगे तो बांग्लादेश में भी रिलीजियस फंडामेंटलिज्म बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, और बांग्लादेश से भी टेररिस्ट आते हैं, काफी सारे आते हैं। तो वही क्या करती है, बांग्लादेश का नेपाल का सहारा लेते हुए, और आईएसआई को इस चीज के लिए बहुत बार पकड़ा भी गया, आईएसआई एजेंट्स को रंगे हाथों भी पकड़ा गया। क्या करती है पाकिस्तान, तो इधर से नहीं जा सकते ना सीधे, कहां से जाओगे, तो वो क्या करते हैं कि इस तरह से ये रूट, चाइना वाला रूट, अफगानिस्तान वाला रूट अपना के नेपाल के थ्रू क्या होता है, अपने टेररिस्ट को इंडिया में एंटर करवाता है। और नेपाल के साथ हमारी ओपन बॉर्डर है, ठीक है, अभी आगे और पढ़ेंगे हम, नेपाल के साथ में हमारी ओपन बॉर्डर है, ठीक है, वीजा वीजा की जरूरत नहीं पड़ती है, फॉरेन घूमने जाओ, पासपोर्ट नहीं बना, नेपाल घूम के आ जाना वापस, ठीक है, कहने को हो जाएगा फॉरेन घूमने गए थे और पासपोर्ट भी नहीं लगेगा। तो यहां से क्या होता है, यहां से टेररिस्ट जो है बहुत ज्यादा कहां घुस जाते हैं, इंडिया में घुस जाते हैं। ये एक मेजर इशू है, मेजर इशू ऑफ कंफ्लिक्ट है, और इसी चीज के लिए क्या इंडियन गवर्नमेंट ब्लेम करती है। इंडिया का स्टैंड है कि आईएसआई इन सारे कह सकते हैं कि इंसिडेंट्स में जुड़ा हुआ है। बांग्लादेश को भी वैसे इस्तेमाल किया जाता है, और उनका मेन ऑब्जेक्टिव ही क्या है कि नॉर्थ ईस्ट में इंस्टेबिलिटी को बनाए रखना। एक पॉइंट बताता हूं मैं, देखो, जब इंडिपेंडेंस नहीं मिली थी बांग्लादेश को, मतलब जब ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान था, तो उस समय पे जैसे अगर आप देखोगे चुंबी वैली वाला जो रीजन है ना, यहां तक क्या है, यहां तक पूरी तरह से घुस के बैठा हुआ था कौन, चाइना, ठीक है। चाइना और पाकिस्तान तो आप क्या ही कहने, मतलब बाप बेटे का रिलेशन है, जैसे एक दूसरे को, खैर अब छोड़ो उस चीज को, भावनाओं में ना बहते हुए अगर समझाएं तो यहां तक चाइना क्या है, चुंबी वैली में आ चुका है, ठीक है। अब ये पहले ईस्ट पाकिस्तान था, मैंने आपको चिकन स्नैक वाला पॉइंट बताया है पिछले वीडियोस में, तो उस कारण से क्या है कि बहुत सेंसिटिविटी थी इस मुद्दे को लेकर, और उसी कारण से ईस्ट पाकिस्तान को बांग्लादेश के फॉर्म में आजादी दिलवाना हमारे लिए एक मेजर विक्ट्री के फॉर्म में साबित हुआ स्ट्रेटेजिकली भी, ठीक है। हर पॉइंट पर अगर आप समझोगे तो ईस्ट पाकिस्तान को आजाद करवाना हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल रहा है, ठीक। तो ऐसे मल्टीपल इश्यूज हैं और उन मल्टीपल इश्यूज को फ्यूल अप करने का इंजाम लगाया जाता है पाकिस्तान के ऊपर, ठीक है, वो कहानी हो गई है। अब क्या हो गया, इतनी सारी चीजें समझ में आ गई। अब और इशू देखें तो पाकिस्तान भी हमारे ऊपर ब्लेम लगा देता है, बोलता है कि हम आप हमारे इंटरनल मैटर्स में इंटरवीन कर रहे हो, इंटरफेयर कर रहे हो। कैसे? तो the government of Pakistan in turn blames the Indian government and its security agency which is RAW For fomenting troubles in the province of Sindh and Balochistan. अब देखो क्या है, अपनी तो संभल नहीं रही है उनसे, ये सिंध है और ये बलूचिस्तान है। सिंध और बलूचिस्तान में pro democracy, pro democratic protest बहुत ज्यादा है। और मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया दिया भी प्रीवियस वीडियोस में कि पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तान का ये जो प्रोविंस है पंजाब, ठीक है, पंजाब प्रोविंस के मिलिट्री लीडर्स की आप बात करो तो majority of them are from Punjab, ठीक है। अगर आप बात करेंगे politicians, majority of them are from Punjab. तो पंजाब में आप समझेंगे कहानी को तो पंजाब के जो लीडर्स हैं वो डोमिनेट कर रहे हैं, पंजाबी कल्चर जो है पाकिस्तान का डोमिनेट करता है। अब बलूचिस्तान वाला रीजन है, सिंध वाला जो रीजन है ना, इसके ऊपर क्या है, इन्हीं लीडर्स का दबदबा होता है, ठीक है, इन्हीं मिलिट्री लीडर्स का दबदबा होता है। तो उसके चलते क्या है, बलूचिस्तान के लोग जो है वो अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करना चाहते हैं, मतलब डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट, सक्सेशन को लेकर प्रोटेस्ट, ठीक है। सिंध में भी वही स्थिति है। तो अब जब उनके लोग उनकी सरकार से नाखुश है तो अब कहने को कुछ तो होना चाहिए ना। जब हम उनको आर्ग्यूमेंट के साथ में क्या करते हैं, वो बताते हैं कि हाँ देखो आपने हमारे इंटरनल मैटर्स में इंटरवीन किया, कश्मीर में जग जाहिर है वो, तो वो लोग क्या बोलते हैं बदले में, नहीं नहीं आप भी हमारे बलूचिस्तान और सिंध में क्या करते हो, इंटरवीन करते हो। तो अब देखो इंटरवीन नहीं भी करते हो ना अगर हम, तो इस मौके पे चौका तो मार ही देते हैं। जैसे क्या होता है कि जब पाकिस्तान कश्मीर का मुद्दा उठाता है ना, तो हम क्या बोलते हैं, बलूचिस्तान संभालो अभी, ठीक है। एट टाइम्स आपने देखा होगा हमारे पॉलिटिकल लीडर्स क्या बोलते हैं, बलूचिस्तान के लीडर्स की आ, कह सकते हैं बलूचिस्तान के लीडर्स के फेवर में स्टेटमेंट्स दे देते हैं। तो बस हमारे लीडर्स के इतना कहना कि इतने में बलूचिस्तान को ऐसा लगता है कि India is their best friend, ठीक है, ये कहानी हो जाती है। तो एक तरह से क्या है, यहाँ पे जो इंटरनल ट्रबल चल रहे हैं उसके लिए ब्लेम करता है पाकिस्तान किसको, इंडिया को। ये एक पॉइंट हो गया, ठीक है। Another point, India and Pakistan also have had problems over sharing of river water. This is another dimension of the conflicts between India and Pakistan. Sharing of water, sharing of what, ठीक है। तो यहाँ पे वाटर की जो बात की जा रही है तो रिवर वाटर, ऐसे बिस्लरी की बॉटल नहीं, शेयरिंग की बात हो रही है। रिवर वाटर की अगर बात करें ना तो इंडिया और नेचुरली देखा जाए अगर तो नेचुरली ये सब पूरा का पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है, लेकिन वो तो पॉलिटिकली डिवाइड हो गया। अब क्या होता है, आप जैसे देखेंगे तो जो हिमालयन रिवर्स हैं, इंडस हो गया, ब्यास हो गया, रावी हो गया, चेनाब, झेलम, ठीक है, तो ये रिवर्स जो हैं ये ओरिजिनेट सब कहाँ हो रही है, इंडियन टेरिटरी में, चाइना में कुछ ओरिजिनेट हो रही है और यहाँ से वो फ्लो करते हुए, अब नदी है ना, नदी को कैसे बांटोगे आप बताओ, तो वो नदी यहाँ से फ्लो होते हुए कश्मीर, बलूच, बल्टिस्तान वाला एरिया, इंडस विंडस, वहां से घूमते हुए अरेबियन सी में क्या करती है, डुबकी लगाती है, ठीक है। अब लेकिन क्या है कि हमारे यहां से बह के जा रही है, तो चाहे तो हम पानी रोक सकते हैं, जैसा चाइना हमें डराता है। क्या चाइना क्या बोलता है कि ब्रह्मपुत्रा जो है हमारे यहां से बह के जा रही है, मतलब चाइना से बह के जा रही है, सांगपो रिवर जो है तिब्बत वाले रीजन से, तो चाइना ये डराता है कि वो आसाम में जो आपकी रिवर जा रही है ब्रह्मपुत्रा, हम उसका पानी रोक देंगे, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है, हम डराते नहीं है, हम ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटेरियन एस्पेक्ट पे चीजों को समझते हैं, ठीक है। लेकिन आप जैसे देखोगे तो we are at the advantage, ठीक है, हम क्या है हमारे यहां से क्योंकि नदियां बह के जा रही है, ठीक है, तो हम एडवांटेज पे हैं। अब क्या हो कि मान लो अगर इंडिया यहां डैम बना दे, यहां डैम बना दे, यहां डैम बना दे और पूरा पानी डाइवर्ट कर दे, तो पाकिस्तान तो प्यासे मर जाएगा, ठीक है, नहीं ऐसे नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब क्या है कि उस चीज को बचाए रखने के लिए या फिर कह सकते हैं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे जो वाटर शेयरिंग है, वाटर शेयरिंग को सही तरह से किया जा सके, इसके चलते क्या है 1960 में इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो साइन होती है, ठीक है। तो इंडस रिवर ट्रीटी जो साइन होती है वो क्या होती है, देखो सिंपल सा, अब आपको इंडस रिवर ट्रीटी कोई नहीं पूछने वाला एग्जाम में, लेकिन आउट ऑफ क्यूरियोसिटी आपको पता है मुझे कि आपके मन में ऐसा है कि हाँ सर इंडस वाटर ट्रीटी है क्या, तो वो समझाने की कोशिश करता हूं वो क्यों एक कंफ्लिक्ट का कारण है इंडिया पाकिस्तान के बीच में। तो उस ट्रीटी के हिसाब से, उस ट्रीटी के हिसाब से जैसे आप ये देखोगे ना, ये जो रिवर्स हैं, जो वेस्टर्न रिवर्स हैं, इंडस, झेलम, चेनाब, अल्टीमेटली क्या है इंडस वाटर ट्रीटी इसलिए कह रहे हो क्योंकि सारी रिवर्स जो है झेलम, चेनाब, रावी, सतलज, ब्यास, ये जाके इंडस में ही मिलती है, ठीक है। तो झेलम और चेनाब जो है और इंडस जो है, इन तीन नदियों का पानी हमने दे दिया पाकिस्तान को, ले लो यार, ठीक है, जी ले अपनी जिंदगी पाकिस्तान, उस तरह से। अब क्या हो रहा है, तो यहां पे जैसे अगर आप देखोगे ना, तो ये तीन रिवर जो है झेलम, इंडस, झेलम और चेनाब, तो इसका अनरिस्ट्रिक्टेड वाटर रहेगा। अनरिस्ट्रिक्टेड मतलब क्या है कि हमारा जितना एग्रीकल्चरल यूज करना है हम वो कर लेंगे, ठीक है। हमें जितना क्या कह सकते हैं कि एग्रीकल्चरल यूज के बाद में जो रनिंग वाटर को हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो कर लेंगे। अब बोलोगे सर एक डाउट है, डैम भी तो बनाया हमने चेनाब के ऊपर, कौन सा, झेलम, ठीक है, झेलम, झेलम बोल रहा हूं सॉरी, सलाल डैम, ठीक है। तो चेनाब रिवर के ऊपर हमने डैम भी तो बना दिया, तो फिर आप बोल रहे हो कि पानी तो पूरा उसको दे देंगे पाकिस्तान को, तो वो डैम भी बनाया तो लेकिन वो एक शर्त पे बनाया क्या कि जो रिवर फ्लो डैम रहेगा, कि रिवर रिस्ट्रिक्ट नहीं करोगे आप, पानी रोकोगे नहीं। ये ये इंडस वाटर ट्रीटी के कुछ प्रोविजन है, आपको ट्रीटी में नहीं घुसना है। सिंपल इतना समझ लो कि तीन रिवर जो है, वेस्ट रिवर जो है, वेस्टर्न रिवर्स का पानी हमने दे दिया है किसको, आ, पाकिस्तान को, और ईस्टर्न रिवर्स जो है, तो ईस्टर्न रिवर्स जो है जैसे रावी, सतलज, ब्यास, इसका पानी जो है, इसका पानी पूरा पानी कौन यूटिलाइज करेगा, इंडिया। फिर भी फिर भी हम क्या करते हैं, बहुत सारा पानी जो है यूटिलाइजेशन के बाद में जो बच रहा है वो दे देते हैं, ठीक है। तो वो पाकिस्तान की तरफ हम क्या कर देते हैं, डाइवर्ट कर देते हैं, क्योंकि नदी है अल्टीमेटली वो तो बह के जाएगी ना, आप जितना स्टोर कर सकते हो उतना करोगे। तो आपने भाखड़ा नंगल वगैरह इसमें जितना स्टोर करना था कर लिया, उसके बाद में पानी जो बचता तो हम इन रिवर्स का भी दे देते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये एग्रीमेंट था, लेकिन ये कंफ्लिक्ट कैसे हो जाते हैं, तो until 1960 they were locked in fierce argument over the use of river to handle to the Indus basin. 1960 के पहले कुछ नहीं था, 47 से 60 13 साल तक तो बढ़िया क्या होते थे, एक तरह से देखोगे तो आर्ग्यूमेंट चलते थे कि इतना पानी दे दो, उतना पानी दे दो, प्यासे मर जाएंगे। फिर हमने दया दृष्टि करते हुए तीन नदियों का पानी दे दिया उनको अनरिस्ट्रिक्टेड वाटर, ठीक है। Eventually 1960 with the help of World Bank, World Bank को इंटरवीन करना पड़ा, और वर्ल्ड बैंक ने इंटरवीन, वर्ल्ड बैंक को हमने कह सकते हैं कि नेगोशिएटर बनाया एक तरह से। इंडिया और पाकिस्तान ने एक इंडस वाटर ट्रीटी साइन करी which has survived to this day in spite of various military conflicts which the two countries have been involved, ठीक है। आप देखोगे 60 के बाद से देखो 65, 71 सियाचिन ग्लेशियर पे जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए थे 84 के टाइम पीरियड में, ठीक है। फिर उसके बाद में और आगे जैसे बढ़ते हैं तो कारगिल का टाइम पीरियड रहा है, ठीक है। इतने सारे कंफ्लिक्ट्स के बावजूद भी, इतने सारे कंफ्लिक्ट के बावजूद भी क्या इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो सर्वाइव कर रही है आज समय तक। अब जैसे आप देखोगे पुलवामा अटैक हुआ था उस समय पे क्या है आर्ग्यूमेंट्स स्टेटमेंट्स ऐसे आते हैं कि लिमिट में रहो नहीं तो पानी रोक देंगे तुम्हारा, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि हाँ, पॉलिटिकल लीडर्स जो है ऐसे स्टेटमेंट देते हैं कि it is the time to revive Indus water treaty, तो वो इतना बोलते सी पाकिस्तान क्या हो जाता है, प्यास लगा दी पाकिस्तान को। इंडस वाटर ट्रीटी क्योंकि क्या है, मेजर एक तरह से कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा दरिया दिली दिखाई है इंडिया ने, इतना सारा पानी जो है दिया है, ठीक है, वो वो चीज है इंडस वाटर ट्रीटी। अब इसमें कंफ्लिक्ट कहां से आ गया सर? कंफ्लिक्ट ये आ गया कि इंडिया का कह सकते हैं कि इंडिया ने इतना ज्यादा क्या किया है, लिवरेजेस दिए, उसके बावजूद भी पाकिस्तान जो है अपनी दूसरी एक्टिविटीज जो है, ठीक है, जो अभी हमने पहले के कंफ्लिक्ट डिस्कस किए उन पर बाज नहीं आ रहा है। और एट टाइम्स क्या होता है तो there are still some minor differences about the interpretation of the Indus Water Treaty and the use of river water. For example, जैसे आप देखेंगे तो किशन गंगा डैम जो है, किशन गंगा प्रोजेक्ट जो है, तो जो ट्रिब्यूटरी है इंडस रिवर की, तो किशन गंगा प्रोजेक्ट को लेकर क्या होता है, किशन गंगा प्रोजेक्ट को लेकर जैसे अगर आप देखोगे तो एट टाइम समस्या ये आती है कि हमने 2007 में बनाना चालू किया और पाकिस्तान ने फिर क्या छाती पीटना चालू कर दिया कि भैया ये तो डैम बना रहे हैं इंडस रिवर पे, इंडस रिवर का तो पानी हमारे लिए ये वो, तो ऐसे कंफ्लिक्ट्स जो है वो पूरी तरह से सॉल्व नहीं हुए, इंटरप्रिटेशन जो है कभी कभी अलग हो जाते हैं इंडस वाटर ट्रीटी को लेके। तो this is another issue of conflict between India and Pakistan, ठीक है। और देखते हैं आगे क्या है। तो अब जैसे बॉर्डर डिस्प्यूट्स की अगर हम बात करें, ठीक है, तो बॉर्डर डिस्प्यूट्स में क्या डिस्प्यूट आ जाता है, मेन मेन आ जाता है Sir Creek in Rann of Kutch, ठीक है। तो Sir Creek in Rann of Kutch कहां है, ये देखो, ठीक है। तो आप जैसे देखोगे रन ऑफ कच्छ वाला जो रीजन है, ठीक है, रन ऑफ कच्छ वाला रीजन मतलब क्या है कि ये पाकिस्तान की बॉर्डर है, ठीक है, ये पाकिस्तान की बॉर्डर है, ये इधर इंडिया है, ठीक। अब इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर में ये वाला जो रीजन है, ठीक है, सर क्रीक वाला जो रीजन है वो डिस्प्यूटेड है। कैसे डिस्प्यूटेड है उस चीज को समझो। देखो तो क्रीक क्या होता है, क्रीक में जैसे अगर हम समझे ना तो एक तरह से जैसे जो वाटर बॉडी है, मतलब सी का एक एस्चुरी है, ये सर क्रीक जो है ये एक एस्चुरी है। इसे यहां पे क्लियर डायग्राम में देखो तो इसमें क्या आ रहा है कि सी और लैंड मास जो है, ठीक है, तो वहां पे एक लो लाइंग एरिया होता है जिसमें सी वाटर भी अंदर घुस जाता है। एट टाइम्स क्या होती है, रिवर जो है तो वो अपना पानी वहां ड्रेन करती है। तो इस तरह से क्या है कि आपको एक बहुत पतली सी स्ट्रिप देखने को मिलेगी वाटर बॉडी की, ठीक है, विच इज ऑफन एसोसिएटेड और कनेक्टेड विथ ओशियंस सी, ठीक है। तो अरेबियन सी है इधर, अरेबियन सी में जो रन ऑफ कच्छ वाला जो एरिया है ना, एक तो वो मार्शी लैंड है, मतलब वहां पे क्या है कि कभी आ, पानी जो है ज्यादा घुस जाता है तो लैंड एरिया जो उसमें डिमार्केट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। डिस्कवरी वगैरह पे कुछ आप मूवीज वगैरह का जैसे देखो तो आपको समझ में आएगा कि सोल्जर्स को यहाँ पर पेट्रोल करना, ठीक है, मतलब यहाँ पे पेट्रोलिंग बहुत डिफिकल्ट हो जाती है। बॉर्डर्स को आप डिफाइन नहीं कर सकते हो क्लियरली, क्यों? क्योंकि पानी भरना कम होना उन सारी चीजों के चलते बॉर्डर्स क्या है फ्लक्चुएट होती रहती है बहुत ज्यादा, और वही दिक्कत है। तो सर क्रीक जो है, सर क्रीक किसको सेपरेट करता है, गुजरात और पाकिस्तान का जो सिंध प्रोविंस है ना उसे अलग करता है। अब वहां पे पाकिस्तान कुछ क्लेम करता है कि भैया हमारी टेरिटरी क्या है, जैसे आप जैसे देखोगे यहाँ पे तो boundary claim by India, Pakistan ये यहां तक की उसको टेरिटरी को क्लेम करता है जिसमें वो क्या पूरी की पूरी सर क्रीक की वाटर बॉडी को अपनी तरफ बताता है, ठीक है। इंडिया क्या बोलता है, ऐसे कैसे पूरी ले लोगे आप, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया का क्लेम जो रहता है तो थोड़ा सिंध प्रोविंस की तरफ चले जाता है, तो वो एक डिस्प्यूटेड है। और बॉर्डर डिस्प्यूट सिर्फ ये यहाँ नहीं है, जैसे अगर आप देखोगे तो बॉर्डर डिस्प्यूट फिर क्या कश्मीर में भी है, तो इस तरह से बॉर्डर डिस्प्यूट भी क्या है एक मेजर रीजन फॉर कंफ्लिक्ट है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। तो the two countries are not in agreement over the demarcation line in the Sir Creek in Rann of Kutch, clear हुआ, ठीक है। The dispute seems minor but there is an underlying worry that how the dispute is settled may have an impact on the control of sea resources in the area adjoining Sir Creek. और देखो क्या है, दोनों ही कंट्रीज इस सर क्रीक के एरिया को लेकर, जहां पे आपको पता है मार्शी लैंड है, बॉर्डर्स क्या है, एक तरह से फ्लक्चुएट होती रहती है, फिर भी वहां पे क्यों उलझे हुए हैं, तो देखो कारण रहते हैं, स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिसका एक्सेस होगा ना वाटर बॉडी पे, पाकिस्तान क्या बोल रहा है, पूरा एक्सेस उसका है वाटर बॉडी पे, तो उससे क्या हो जाएगा, उससे दिक्कत ये आएगी कि एक तो पेट्रोलिंग में दिक्कत, और दूसरी चीज जो सी रिसोर्सेज है ना उससे हम वंचित रह जाएंगे, वो हमारे पास से चले जाएंगे। तो इस कारण से क्या है कि दोनों ही साइड जो है सर क्रीक के एग्रीमेंट को मानने के, मतलब सर क्रीक वाला जो रीजन है वहां पे डिस्प्यूटेड रीजन को लेकर बैठी हुई है, ठीक है। India and Pakistan are holding negotiations on all these issues, तो इस लाइन को हम क्या कर देते हैं, हाईलाइट कर देते हैं, कंक्लूडिंग रहेगी ये, ठीक, कंक्लूडिंग रहेगी। देखो वीडियो लेंदी हुआ मुझे पता है, लेकिन आपको एक अच्छा इंसाइट मिला नहीं मिला बताना। तो अब आपको एक मल्टीपल डायमेंशंस पे समझ में आ गया कि व्हाट आर दी वेरियस, ठीक है, what are the various conflicts between India and Pakistan. सिर्फ बॉर्डर नहीं है, सिर्फ कश्मीर नहीं है, उसके अलावा भी मल्टीपल चीजें हैं। तो आपने वो सारा सब कुछ सीख लिया है, एक अच्छा आंसर लिख सकते हैं आप, एक मल्टीपल डायमेंशन दे सकते हैं। अब देखो हमने इतनी देर तक समझा, आपको इतना सारा नहीं लिखना है जो सारा सब कुछ बताया, सिंपल रखना है, क्रिस्प रखना है अपनी चीजों को, ठीक है, keep it short and simple. तो आपको लिखना है बॉर्डर डिस्प्यूट है एक, सर क्रीक का एग्जांपल लिख सकते हो आप उसमें। इंडिया और पाकिस्तान जो है तो शेयरिंग ऑफ वाटर को लेकर भी डिस्प्यूट है, इंडस वाटर ट्रीटी जो उसके मिस इंटरप्रिटेशंस के कारण आज भी जो है एट टाइम्स क्या होते हैं कंफ्लिक्ट्स इवॉल्व हो जाते हैं रिगार्डिंग वाटर शेयरिंग। तीसरी चीज देखें तो both the sides blames each other on interfering for interfering in their internal matters, ठीक है। तो इसमें आप इंडिया का भी बोल सकते हो कि इंडिया भी इंटरवीन करता है, मतलब इंडिया भी ये क्लेम कर, ब्लेम करता है कि पाकिस्तान इंटरवीन कर रहा है, पाकिस्तान भी वो ब्लेम कर देता है, कुछ तो होना चाहिए बोलने को, ठीक है। तो पाकिस्तान भी क्या कर देता है, ब्लेम कर देता है कि पाकिस्तान का भी अपना एक स्टैंड है कि इंडिया जो बलूचिस्तान में इंटरवीन कर रहा है, ठीक है। वो पॉइंट के बाद में फिर आप क्या लिखोगे कि स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स जो रहे जैसे सियाचिन ग्लेशियर, उसके ऊपर कंफ्लिक्ट रहा है, ठीक है। एक्विजिशन ऑफ आर्म्स को लेकर कंफ्लिक्ट रहा है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, specifically when it comes to the nuclear weapon, ठीक है। न्यूक्लियर वेपन गेन करने के बाद में क्या है, दोनों स्टेट्स के बीच में एक डेटरेंस वाला सिचुएशन डेवलप हो गया है, जिससे ये सही है कि लार्ज स्केल पे कोई वॉर नहीं हो सकता है। आपने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के कुछ प्रोफेसर्स को देखा होगा ना, बोलते होंगे कि न्यूक्लियर वेपन से उड़ा देंगे पाकिस्तान को, तो जमीन पर रहो। देखिए प्रैक्टिकली बात करी जाए तो वो पॉसिबल नहीं है कि आ, किसी तरह से क्या है फुल स्केल वॉर पे एंगेज किया जाए दोनों ही देशों को, क्योंकि उससे सिविलियंस को बहुत ज्यादा नुकसान होगा। और एक इशू जो है आप वो क्या लिख सकते हो जो कंटिन्यूस रहा है on the fate over the Kashmir, ठीक है, कि कश्मीर का आखिरकार क्या हो, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने क्या करी है, डिस्कस करी है। आशा करते हैं आपको सारी चीजें समझ में आई है।
एक डायग्राम और रह गया हमारे पास में, ठीक है, एक डायग्राम ये रहेगा, तो जैसे अगर इसको देखोगे ना तो view of current phase of Indo Pak negotiation, तो जनरल परवेज मुशर्रफ, ये टाइम पीरियड जैसे आप देखेंगे तो ये 2004 के बाद का टाइम पीरियड है, जब क्या है, जब आप डॉक्टर मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे और परवेज मुशर्रफ वहां के प्रेसिडेंट थे। तो कार्टून क्या कह रहा है, progress from a maze of bunker to a maze of dialogue table. तो पहले तो पूछा जा सकता कौन कौन है, तो आप डॉक्टर मनमोहन सिंह और परवेज मुशर्रफ के बारे में लिख सकते हो। 2004 के बाद का एक कार्टून है क्योंकि 2004 से डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है पावर में आए थे, ठीक है। फिर क्या है, मेज ऑफ बंकर। तो बंकर मतलब क्या होता है, बंकर ये इस तरह से होते हैं ना जहां पे सोल्जर्स वगैरह छुप के गोलियां चलाते हैं इस तरह से प्रोटेक्शन के लिए। तो from a maze of bunker to a maze of dialogue table. और जैसे आप देखेंगे तो यूपीए के टाइम पीरियड में कुछ नेगोशिएशंस, कुछ बातें आगे बढ़ाने का प्रयास किया गया था। तो अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पीरियड में जो गवर्नमेंट थी तो वहां पे क्या है, आपने देखा कि आगरा समिट वगैरह जो होते हैं उतने सक्सेसफुल नहीं रहे, और उसी चीज को आगे कंटिन्यू करने का प्रयास यूपीए ने भी किया, एनडीए ने भी किया था, एनडीए वन ने, ठीक है। और यहां पे आप जैसे देखोगे तो यूपीए ने भी प्रयास किया था कि क्या किया जाए, चीजों को रिजॉल्व किया जाए पीसफुली। तो this was all about India Pakistan करना पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे India and its other neighbours के बारे में। पिछले वीडियो में आपने इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो इश्यूज हैं, ठीक है, जो कंफ्लिक्ट्स थे, उन्हें सभी डायमेंशन पे समझा है। अब हम इस वीडियो में क्या करने वाले हैं, तो इस वीडियो में जो बचे हुए साउथ एशियन नेबर्स हैं इंडिया के, उनकी कहानी पढ़ने वाले हैं। तो I expect कि आपको थीम समझ में आ रही है। हमने अभी तक के वीडियोस में ये देख लिया कि साउथ एशिया में कौन-कौन से नेशंस हैं, उनकी इंटरनल पॉलिटिक्स क्या है। अब अगर हम बात करें कि कैसे रिलेशंस हैं देशों के आपस में, ठीक है, और स्पेसिफिकली इंडिया को हम क्या लेके चलेंगे, हाईलाइट में लेके चलेंगे, क्योंकि India is the major power in this region. तो इंडिया को जब हम हाईलाइट में लेके चलेंगे तो हम इंडिया के रिलेशंस पैरेलली समझते चल रहे हैं हर साउथ एशियन नेबर के साथ में। तो पाकिस्तान जो कि कह सकते हैं कि फोरफ्रंट में जिसके साथ इश्यूज को डिस्कस किया जाना चाहिए वो हम कर चुके हैं पिछले वीडियो में। अब जो दूसरे नेबर्स हैं, ठीक है, दूसरे नेबर्स में क्या आ जाएगा, तो हम बात करते हैं बांग्लादेश की, हम बात करते हैं श्रीलंका की, नेपाल की, भूटान की, मालदीव्स की। तो इन देशों के साथ में कैसे संबंध रहे हैं भारत के, कैसे संबंध है, वो हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। देखो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में रिलेशंस जो रहते हैं ना, तो अल्टीमेटली ऐसा कोई परमानेंट नहीं रहता है कि एक बार हमारी लड़ाई हो गई तो हमेशा ही रहेगी। पाकिस्तान के साथ भी रिलेशन सुधर सकते हैं, कैसे सुधर सकते हैं उस पर अगर ध्यान दिया जाए, इंप्रूवमेंट पे फोकस किया जाए, तो हम अगर हमारे इश्यूज को पीसफुली रिजॉल्व कर लेते हैं तो पाकिस्तान भी एक देश, उसके साथ भी संबंध सुधारे जा सकते हैं, ठीक है। और अगर नई इश्यूज को प्रॉपरली एड्रेस कर पाएंगे तो वो क्या होते हैं, चीजें एस्केलेट होती है, फाइन। अब वैसे अगर आप जैसे देखोगे तो क्या है कि चाइना है, अब चाइना के साथ हमारे संबंध कितने बिगड़ते हैं, बॉर्डर डिस्प्यूट्स रहते हैं। इनफैक्ट देखा जाए तो चाइना क्या है, मीठी छुरी है, लेकिन फिर भी फिर भी क्या होता है कि वो इकोनॉमिक वॉल्यूम जो है ना, वो क्या करती है, रिलेशंस को बिगड़ने नहीं देती है। हम देखते हैं कि हाँ एट टाइम्स कंफ्लिक्ट होते हैं, लेकिन फिर चीजें क्या होने लगती है, नॉर्मल होने लगती है। तो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कुछ भी परमानेंट नहीं होता है, भावनाओं में मत बहना कभी भी, ठीक है, भावनाओं में मत बहना। देखो हम क्या है, हंसते खेलते पढ़ लेते हैं उस तरह से कि पाकिस्तान की हमने चुटकी ले ली थोड़ी सी, ठीक है, कभी हमने चाइना की चुटकी ले ली, लेकिन अल्टीमेटली इंटरनेशनल रिलेशंस में क्या मायने रखता है, नेशनल इंटरेस्ट। जहां से जैसा फायदा मिलता है नेशन को उस तरीके से क्या करना पड़ता है, रिएक्ट करना पड़ता है, ठीक है। बहुत रियलिस्ट अप्रोच रखना पड़ती है in present time. Idealist approach हम रख चुके हैं पहले इंडिपेंडेंस के बाद में, उसका नुकसान भी हुआ है। तो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में रियलिस्ट अप्रोच को फॉलो किया जाता है। चलो खैर, ये तो क्या हो गया कि एसोसिएटेड टॉपिक्स की बात कर ली हमने। बाकी अगर यहां समझे तो हम वैसे ही देखेंगे कि जो हमारे नेबरिंग नेशंस हैं उनके साथ में किस तरह के रिलेशंस रहे हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले हम बांग्लादेश की बात करते हैं, इंडिया बांग्लादेश। तो आई होप आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन अपने हिसाब से बना सकते हैं। कैसे? अब आप ऐसे लिख सक, लिख सकते हो कि the relations between India and Bangladesh started on a very good note. क्यों? क्योंकि we played a major role in the independence of Bangladesh, ठीक है। तो बांग्लादेश को आजादी दिलाने में इंडिया ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा, तो एक बहुत अच्छे नोट पे हमारे रिलेशंस स्टार्ट हुए। जियाउर रहमान की मदद करी हमने, ठीक है, आ, नहीं जियाउर रहमान की नहीं, मुजीबुर रहमान की, तो नाम में कंफ्यूज हो गया, जियाउर रहमान तो बाद में आएंगे, ठीक है। तो मुजीबुर रहमान की हमने मदद करी। उसके बाद में जैसे देखोगे तो जब क्या होता है, मिलिट्री कू होता है वहां पे, तो उसके चलते शेख हसीना वगैरह को हमने असाइलम दिया। तो उस तरह से एक अच्छे नोट पे हमने रिलेशन स्टार्ट किए और उसका एडवांटेज मिलता है। जैसे अगर आज देखोगे अवामी लीग पावर में बांग्लादेश में, तो इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन क्लोज ही आए हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि सारे इश्यूज जो रहते हैं एसोसिएटेड रहते हैं, ठीक। तो लेकिन अब जैसे बात करें तो क्या बहुत ही अच्छे रिलेशन रहे हमेशा? नहीं, एट टाइम्स ब्रेकर्स आए हैं। तो the government of India and Bangladesh have had differences over several issues and had different stands on, ठीक है। तो अलग अलग मुद्दों पे अलग अलग तरह का स्टैंड रहा है, किसका? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का और गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश का। और उसके लिए क्या है, एट टाइम्स हमने देखा है कि हमारे बीच में क्या होते हैं, टेंशंस भी डेवलप होते हैं। Issues such as sharing of water, one of the most important. जैसे आप देखेंगे कि फरक्का ट्रीटी जो है वो साइन की गई है गंगा रिवर के वाटर को शेयर करने के लिए। ऊपर से तीस्ता वाटर, तीस्ता रिवर जो है ना, ऊपर से तीस्ता रिवर भी आती है, ठीक है। तो तीस्ता रिवर के वाटर को लेकर भी क्या रहता है, डिस्प्यूट रहता है हमेशा। ये एक मेजर इशू रहा है। दूसरा आप देखेंगे तो इलीगल माइग्रेशन, ये सबसे बड़ा इशू रहा है। तो आप जैसे देखेंगे तो आसाम में माइग्रेशन, वेस्ट बंगाल में माइग्रेशन, वेस्ट बंगाल से फिर वो पूरे देश में घूम रहे हैं, तो वो भी एक क्या रहा है, इशू रहा है। इन्हें सॉल्व करने का प्रयास किया जाता है, लेकिन अब दिखती बात है कि बांग्लादेश गवर्नमेंट जो है वो अपने लोगों का इंटरेस्ट देखेगी, इंडियन गवर्नमेंट अपने लोगों का इंटरेस्ट देखेगी, ठीक है। बॉर्डर इश्यूज रहे, बॉर्डर इश्यूज कैसे रहे, खास करके एनक्लेव्स के एक्सचेंज में। तो if you are following the things, ठीक है, तो आपको ध्यान होगा कि 2015 में लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट साइन होता है, उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे और आगे, ठीक है, उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। एंटी इंडिया रिलीजियस फंडामेंटलिज्म, और एक सबसे बड़ी दिक्कत जो है ना, देखो बांग्लादेश अपने आप को क्या बताता है, सेक्युलर कंट्री बताता है। जैसे अगर हम देखेंगे तो relations started on a good note, democracy, secularism, ये सारी चीजें। लेकिन Bangladesh is a country dominated by Muslims, तो उसके चलते क्या होता है कि जो जो मुस्लिम्स क्या होते हैं फंडामेंटलिस्ट हो गए बहुत ज्यादा, तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते रिलीजियस फंडामेंटलिज्म के चलते टेररिज्म जो है एक बड़ी समस्या है पूरे के पूरे साउथ एशियन रीजन के लिए। और उस टेररिज्म को क्या मिल जाता है, उस टेररिज्म को यहाँ पे बेस मिल जाता है, ठीक है, और टेररिज्म को बेस मिल जाता है और एंटी इंडिया रिलीजियस फंडामेंटलिज्म यहां से स्टार्ट होता है। फिर क्या होता है, मल्टीपल फैक्टर्स काम करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया भी था कि पाकिस्तान से टेररिस्ट क्या है, घूम के इधर बांग्लादेश के थ्रू इंडिया में एंटर करने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पे बॉर्डर जो है उतनी स्ट्रिक्ट नहीं है, ठीक है, ओपन बॉर्डर्स के कारण क्या होता है, दिक्कतें जाती है। अब जैसे आप देखोगे डेल्टा वाला रीजन है तो यहां से आसानी से क्या किया जा सकता है, इंट्रूड किया जा सकता है। फिर रोहिंग्याज वाला इशू भी आ जाता है। तो सारी चीजों पे थोड़ा थोड़ा मैं आपको आइडिया देते चलूंगा, समझ में आया ना। तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच के रिलेशंस की हम बात कर रहे हैं और at times there are different stands, ठीक है, ऑन डिफरेंट इश्यूज। तो ये डिफरेंट इश्यूज है, चलो समझते हैं आप, ठीक। आपने जैसे देखा होगा तो मतलब हम क्या है, एक नॉर्मल ऑब्जर्वर की तरह ऐसे देख लेते चीजें कि हाँ ये दिक्कत है, बांग्लादेश की क्रिकेट टीम जो है तो ऐसे चढ़ाती है, ठीक है, और उस कारण से रिलेशन बिगड़ गए, ठीक है। वो तो वो क्या है कि वो जो ग्रेटर सिस्टम होता है उसका एक पार्ट होता है कि क्या होता है कि कंट्रीज के बीच में टेंशन अगर रहता है तो वो एट टाइम्स रिफ्लेक्ट होता है उनकी स्पोर्ट्स टीम्स के वगैरह के द्वारा और ये सारी चीजें, ठीक है। इसको इतना सीरियसली नहीं लेना है, ऑन ए लाइटर नोट। बाकी माइग्रेशन एक बड़ा इशू है, ठीक। तो अब देखो क्या होता है, इंडियन गवर्नमेंट का स्टैंड क्या है, इंडियन गवर्नमेंट क्या कहती है, the Indian government has been unhappy with the Bangladesh denial of illegal migration to India. Indian government बार बार बोल रही है क्या कि जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, खास करके आसाम, और इसी में देखोगे तो आसाम के जो स्टूडेंट्स वगैरह थे उन्होंने मूवमेंट चलाया एटीज के दौर में, ठीक है, किसके अगेंस्ट में, तो ये जो बांग्लादेशी माइग्रेंट्स जो है, ठीक है, वो क्या करते थे, आसाम में एंटर कर गए, ठीक है, वहां का पूरा डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर बदल दिया, ठीक, बंगाली कल्चर डोमिनेट हो रहा था तो जो आसामी कल्चर था तो वो लोग क्या करने लगे थे, मतलब इनसिक्योर हो जाता ना इंसान, वो दिक्कत थी। सन ऑफ द सॉइल वाला मूवमेंट यहाँ पे भी चला गया, आसाम के लोगों को लगता तो हम यहाँ के हैं, और अब उससे हुआ क्या, देखो इन जनरल आप देखोगे तो बंगाली कल्चर वेस्ट बंगाल का भी है, बंगाली कल्चर बांग्लादेश का भी, और जब आसाम में वेस्ट बंगाल के लोग भी जा रहे थे ना तो उन्हें भी क्या करना पड़ता था, आ, कह सकते हैं कि एथनिक बेसिस पे क्या डिस्क्रिमिनेशन फील करना पड़ता था, तो एक चैलेंज हो रहा था, ठीक है। और इंडियन गवर्नमेंट जब बांग्लादेश गवर्नमेंट को बोलती थी यार संभालो ना अपने लोगों को, तो क्या होता है, दिक्कतें होती है कि बांग्लादेशी गवर्नमेंट डिनाई कर देती थी उस चीज को कि no they are not migrants from our country, ठीक है। तो वो एक इशू रहा है, इंडियन गवर्नमेंट इस कारण से क्या करती है, बांग्लादेशी गवर्नमेंट को बार बार ऐसे पोक करती है कि क्या कर रहे हो, ठीक। फिर अगली चीज क्या है, it's support for anti India Islamic fundamentalism, ठीक है, फंडामेंटलिस्ट ग्रुप्स। अब देखो डायरेक्टली गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं कर रही है, लेकिन गवर्नमेंट सपोर्ट कैसे कर दे रही है कि उनके अगेंस्ट एक्शन ना लेते हुए, ठीक है, अगेंस्ट एक्शन ना लेते हो। तो देखिए जाकिर नाइक वगैरह जो हो गए, ठीक है, तो उसके कुछ रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन बांग्लादेश से ऑपरेट करते हैं, तो ये सारी समस्याएं हो जाती है। फिर अगली चीज क्या, Bangladesh refusal to allow Indian troops to move through its territory to north eastern states in India. ये एक पॉइंट है, इसे समझना होगा आपको कि देखो मैंने आपको पहले भी बताया कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है बहुत छोटा कॉरिडोर है जो हमारे नॉर्थ ईस्ट को हमारी इंडियन मेनलैंड से कनेक्ट करके रखा हुआ है, ठीक है। अब क्या है, अगर बांग्लादेश हमें अलाउ कर दे कॉरिडोर इस तरह से दे दे, ठीक है, देगी नहीं वो, कॉरिडोर इस तरह से दे दे, तो हमारे लिए क्या कनेक्टिविटी बहुत आसान हो जाएगी हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए, ठीक है। तो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए कनेक्टिविटी बहुत आसान हो जाएगी। अब क्या होता है कि वहां पे अगर बांग्लादेश के साथ रिलेशंस उतने सही नहीं रहते हैं ना, तो एक ये इशू आता है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की सिक्योरिटी को लेकर, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की सिक्योरिटी लेकर एक ये बड़ा इशू आ जाता है। तो इसके चलते क्या है, एट टाइम्स नेगोशिएशन फेल हुए। अभी इनफैक्ट आप देखोगे तो अब क्या है, सिचुएशन और इंप्रूव हो रही है। तो अभी मैं आपको एक कलादान प्रोजेक्ट के बारे में बताऊंगा जिसमें बांग्लादेश भी इंटरेस्टेड है, थोड़ा सा आपको एक आइडिया लगेगा कि किस तरह से एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, ठीक है। तो यहां से ट्रेड और ट्रांसिट कॉरिडोर्स अगर मिलते हैं हमें तो उससे नॉर्थ ईस्ट में कनेक्टिविटी आसान रहेगी, ठीक। ये एक क्या है, एक मेजर इशू है जो मतलब एक मेजर नेगोशिएशन हो सकता है कि हमारे दूसरे इश्यूज को हम सुलझाने के साथ साथ में जो कनेक्टिविटी है वो डेवलप कर सकते हैं नॉर्थ ईस्ट के साथ में, अगर बांग्लादेश गवर्नमेंट सही तरीके से कॉपरेट करती है तो फाइन। फिर उसके बाद और क्या अगले आगे अगर अगली चीज देखें तो Bangladesh refusal to allow Indian troops, वाला बता दिया मैंने, ठीक है, through north eastern India and its decision not to export natural gas to India और allow Myanmar to do so through Bangladesh territory. अब क्या है कि यहाँ पे जो नेचुरल गैस है, ठीक है, ऑयल वेल्स वगैरह कुछ है, तो वो इंडिया को एक्सपोर्ट करने से मना कर रहा है बांग्लादेश, ठीक है मत करो, लेकिन जो म्यांमार है तो म्यांमार के साथ में रिलेटिवली और अच्छा हमारे संबंध है, तो म्यांमार ये इधर म्यांमार आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो म्यांमार से अगर हमें एक्सपोर्ट कुछ करना है ना तो उसमें भी क्या अपनी टेरिटरी का इस्तेमाल नहीं करने देता था, ठीक है। अभी आप देखोगे तो कुछ रिसेंट रिसेंट एग्रीमेंट्स हुए जिसके चलते Bangladesh is on good note with us, तो वो भी एक मेजर क्या है इशू है। 2014 के बाद से जैसे अगर आप देखेंगे ना, बांग्लादेश में भी जैसे जब आवामी लीग पावर में आई है, ठीक है, बांग्लादेश नेशनल पार्टी और आवामी लीग, मैंने दो पार्टी के बारे में आपको बताया था जब बांग्लादेश की इंटरनल पॉलिटिक्स हमने समझी, तो आवामी लीग के साथ हमारे जो इंडिया, मतलब जब आवामी लीग पावर में रहती है तो ये मान के चलो कि इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशंस में क्लोजनेस आती है। बांग्लादेश नेशनल पार्टी जो है ना, तो वो थोड़ी सी रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट है और इंडिया को कह सकते हैं कि सस्पिशन की नजर से देखती है। क्यों, अभी वो भी क्लियर होगा। तो बेहतर यह रहता है कि आवामी लीग रहे वहां पे, आवामी लीग रहती है तो हम क्या कर सकते हैं कि कुछ नेगोशिएशंस को हम आगे पुश कर सकते हैं, ठीक है। तो इतनी चीजें समझ में आई ना आपको कि क्या इशू है पूरा। इंडिया बांग्लादेश जो है तो मल्टीपल डायमेंशंस में वहां पे इशू है। इंडिया के क्या है अपने अलग आर्ग्यूमेंट्स, अपने अलग स्टैंड्स हैं, ठीक है, और बांग्लादेश के भी अपने अलग आर्ग्यूमेंट, अपने स्टैंड्स हैं। बांग्लादेश क्या कहता है, बांग्लादेश गवर्नमेंट स्टैंड, तो Bangladeshi governments have felt that the Indian government behaves like a regional bully over sharing of river water. क्या है तो मतलब माइंडसेट ऐसा बन गया कुछ थोड़ा सा, क्या कि बांग्लादेश की गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि इंडिया बड़ा कंट्री है उस पूरे साउथ एशियन रीजन में, और वो साउथ एशियन रीजन में क्या करता है, एक तरह से बुली की तरह डोमिनेट करता है, ठीक है, रीजनल बुली की तरह कंसीडर करता है बांग्लादेश किसको, इंडिया को। समझ में आई ये कहानी आपको? क्यों? क्योंकि कारण बता रहा हूं। एट टाइम्स क्या होता है कि हम जैसे हम हमारी सिक्योरिटी को लेकर हम ज्यादा सोचते हैं, तो आप जैसे देखते हैं ना कि बांग्लादेश की टेरिटरी में क्या हो जाता है, इंडियन मिलिट्री एंटर कर जाती है, ऑपरेशंस को कैरी आउट करके बाहर आ जाती है। ऐसा मतलब बार बार नहीं हुआ है, म्यांमार के साथ हमने खैर ऐसा सर्जिकल स्ट्राइक्स करे हैं, लेकिन बांग्लादेश जो है, बांग्लादेश जो है हमेशा इस चीज को लेके इनसिक्योर रहता है कि इंडिया जो है वो मेजर पावर है और वो डोमिनेट कर सकता है, ठीक है। एक कारण ये हो गया। दूसरा कारण आप जैसे देखोगे, इसको हटा देते हैं हम, ठीक है। तो दूसरा कारण जैसे अगर आप देखोगे तो और क्या कहते हैं, encroaching encouraging rebellion in the Chittagong hill tract. Chittagong hill tract क्या है, तो जैसे अगर आप देखेंगे चिटागोंग जो बांग्लादेश का पार्ट है, किधर गया चिटागोंग, ये रहा, ठीक है। यहां पे जैसे अगर आप देखेंगे जो चिटागोंग वाला पार्ट है ना, तो इस चिटागोंग वाले पार्ट में क्या होता है कि चिटागोंग वाले पार्ट में आप जैसे देखेंगे तो यहाँ पे रोहिंग्यास हैं, ठीक है। रोहिंग्यास के अलावा भी आप जैसे देखेंगे, रोहिंग्यास तो क्या है माइग्रेट करके आया, अभी रोहिंग्यास का इशू भी क्लियर कर दूंगा थोड़ा सा मैं। फिर उसके अलावा जैसे देखोगे तो यहाँ ट्राइब्स हैं, कौन सी है, चकमा ट्राइब्स, हाँ चकमा ट्राइब्स, चकमा ट्राइब्स है, और उसके बाद में एक और कोई ट्राइब है। तो ये ट्राइब्स जो है ये क्या है, ये ट्राइब जो है तो एट टाइम्स प्रोटेस्ट करती है बांग्लादेशी गवर्नमेंट के अगेंस्ट में। उसके पीछे कारण क्या है, कारण ये है कि वो जो अधिकतर बुद्धिस्ट हैं, ठीक है, या फिर हिंदूज हैं, तो अब उसके वो क्या होता है, उनका रिलीजियस प्रोसिक्यूशन अगर होता है, ठीक है, किसी भी तरह से, क्योंकि मैंने आपको बताया Bangladesh is Islamic dominated country, तो अब क्या होता है कि उसके चलते वो लोग प्रोटेस्ट करते हैं, तो बांग्लादेश को ऐसा लगता है कि इंडियन गवर्नमेंट उस प्रोटेस्ट को फ्यूल अप कर रही है। तो आप कह सकते हैं कि मिसकम्युनिकेशन, मिस इंटरप्रिटेशन के चलते एट टाइम्स रिलेशंस जो होते हैं उसमें टेंशंस डेवलप हो जाते हैं। तो बांग्लादेश गवर्नमेंट का स्टैंड जो हम आपको वो बता रहे हैं, तो बांग्लादेश गवर्नमेंट ये भी बोलती है कि Indian government is encouraging rebellion in the Chittagong hill tracts, ठीक, trying to extract its natural gas and being unfair in trade. और ये भी कहा जाता है कि वो नेचुरल गैस एक्सट्रैक्ट करने का प्रयास करती हैं, ट्रेड में अनफेयर है, ठीक है। जो रीजनल बुली कहा जा रहा है ना, तो उसके पीछे कारण एक ये भी कि ट्रेड जो होता है तो ट्रेड में डोमिनेट करती है इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर ये ब्लेम लगाया जाता है बांग्लादेशी गवर्नमेंट के थ्रू। तो इस तरह से क्या है, ये कुछ बोन ऑफ कंटेंशन है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। Despite their differences, despite their differences, India and Bangladesh do cooperate on many issues. अगर हम नेगेटिव साइड पे देखेंगे तो नेगेटिव ही नेगेटिव ही होगा, ठीक है। पॉजिटिव साइड पे देखेंगे तो पॉजिटिविटी भी आएगी। पॉजिटिविटी कैसी है, तो इश्यूज तो हैं, मतलब हमारे बीच में प्रॉब्लम्स हैं, डिफरेंसेस हैं, लेकिन फिर भी क्या हमने बहुत सारे एरियाज में कॉपरेशन भी इंश्योर किया है। जैसे economic relations have improved considerably in last twenty years, last twenty years में, और खास करके जैसे सार्क का बनना, ठीक है, South Asian free trade agreement SAFTA जो है उसका साइन होना, साफ्टा के बारे में भी पढ़ोगे नेक्स्ट वीडियो में, और ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि इकोनॉमिक रिलेशंस जो है बांग्लादेश और इंडिया के बीच में बढ़े हैं, और इनफैक्ट आप पिछले आठ दस सालों को अगर उठा के देखोगे तो और ज्यादा क्या है इकोनॉमिक एंगेजमेंट जो है बांग्लादेश और इंडिया के बीच में बढ़ा है। Bangladesh is a part of India's Look East, ठीक है, Act East since 2014 policy that wants to link up with South Asia via Myanmar. अब एक चीज ध्यान है आपको, मैंने बताया था क्या कि अगर हम बात करते हैं जैसे इस मैप पे समझ लो कि इंडिया को लुक ईस्ट पॉलिसी जो है अब वो 2014 के बाद में एक्ट ईस्ट हो गई है आसियान नेशंस के साथ में जो हम पढ़ के आए हैं पिछले चैप्टर में। तो उसके अकॉर्डिंगली अगर जैसे देखें ना, इंडिया को अगर अपनी कनेक्टिविटी इधर बढ़ाना है ईस्टर्न साइड में, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन नेशंस के साथ जाना है, तो उसे क्या करना पड़ेगा, उसे म्यांमार के रास्ते होते हुए जाना पड़ेगा और वहां पे आपको बांग्लादेश के साथ भी रिलेशंस अच्छे इंश्योर करना पड़ेंगे। तो वहां पे बांग्लादेश एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमारी लुक ईस्ट एक्ट ईस्ट हो गई है जो पॉलिसी अब, ठीक है, उसमें एक तरह से कह सकते हैं लिंच पिन का काम करते हुए, ठीक है, कनेक्टिविटी बना रहा है ना वो, तो बांग्लादेश एक इंपॉर्टेंट पार्टनर हो सकता है हमारी उस पॉलिसी में। बांग्लादेश को भी फायदा मिलेगा, ट्रेड होगा तो। On disaster management and the environmental issues the two states have cooperated regularly. फिर आप जैसे देखोगे तो यहाँ पे क्या है, डिजास्टर मैनेजमेंट की अगर बात की जाए तो दोनों ही देश, इंडिया भी और बांग्लादेश भी, दोनों को अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो both the countries have coastal area. अब जब साइक्लोन्स आते हैं, ठीक है, सुनामी आती है, तो दोनों ही कंट्री को क्या करना पड़ता है, सफर करना पड़ता है, ठीक। तो उसके चलते क्या है, एनवायरमेंटल इश्यूज पे, नेचुरल डिजास्टर पे दोनों ही देश क्या करते हैं, कॉपरेट करते हैं। So these are some of the areas where cooperation is ensured, ठीक है। फिर क्या है, in 2015 they exchange certain enclaves, ठीक है। तो एनक्लेव्स क्या है, तो मैंने आपको अभी बताया ना स्टार्टिंग में कि 2015 में लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट साइन हुआ था, ठीक है, लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट साइन हुआ इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, which is the historical step, ठीक है, हिस्टोरिकल एक्शन। कैसे, तो आप ये ब्लू लाइन जो देख रहे हो वो बॉर्डर है इंडिया और बांग्लादेश की। अब एनक्लेव्स क्या होते हैं पता है, तो जब पार्टीशन हुआ था ना, तो पार्टीशन जब हुआ था तो ऐसा हो गया था कि कुछ टेरिटरीज जो है, जहां पे क्या है, कुछ टेरिटरीज इंडियन मतलब इंडिया की जो मेनलैंड है, जैसे वेस्ट बंगाल ये ऊपर है, मतलब ये वाला हिस्सा है, देखो ये वेस्ट बंगाल, इधर बांग्लादेश, तो ये वाला हिस्सा है। अब जैसे अगर आप देखोगे ना तो कुछ क्या हो रहा है, असम में कुछ वेस्ट बंगाल वाले हिस्से में आपको क्या देखने को मिलेगा कि एनक्लेव्स हैं। एनक्लेव्स मतलब कि वो टेरिटरी किसकी है, बांग्लादेश की, लेकिन वो किसके बीच में एक आइलैंड की तरह बसी हुई है, इंडियन टेरिटरी के। कनेक्ट कर पा रहे हो, मतलब वहां पे जो लोग रह रहे हैं बांग्लादेशी हैं और वो रह कहां रहे हैं, इंडिया में रह रहे हैं, तो उनको एक एक तरह से आइलैंड बना दिया उनका। जरूरी नहीं कि पानी वाला आइलैंड, आइलैंड मतलब कि जो सिटीजन्स है वो बांग्लादेशी है, ठीक है, सिटीजन्स बांग्लादेशी है लेकिन वो बांग्लादेश की टेरिटरी के बाहर है। और वैसे ही सिटीजन्स आप जैसे देखोगे तो क्या है, वैसे ही सिटीजन्स आप जैसे देखोगे तो कहां पे है, बांग्लादेश की टेरिटरी के अंदर है, बांग्लादेश की टेरिटरी के अंदर एक आइलैंड की तरह है, लेकिन रह कौन रहे हैं, इंडियंस, ठीक है। तो इस तरह से प्रॉपर डिमार्केशन नहीं है इंडिया और बांग्लादेश की बॉर्डर के बीच में, और इस तरह से एनक्लेव्स हैं बहुत सारे, ठीक है। तो ये जो एनक्लेव्स हैं, एनक्लेव्स का एक्सचेंज होता है, ठीक है, इन एनक्लेव्स का एक्सचेंज होता है 2014 में। तो उसके चलते क्या होगा कि अब देखो दिक्कत क्या जाती थी, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ये जाती थी कि इन लोगों के लिए अब क्या होगा, इन लोगों के बिजली, राशन, पानी, ये सारी चीजें का ध्यान कौन रखेगा, इंडियन गवर्नमेंट, वो इंडियन सिटीजन, बांग्लादेश के लोग थोड़ी, बांग्लादेश की गवर्नमेंट थोड़ी ना ध्यान रखेगी। And same is the for Bangladeshis in India, ठीक है, बांग्लादेशी एनक्लेव्स जो इंडिया में है, तो वो डिस्प्यूट्स जो है या फिर कह सकते हो जो एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस था उसको खत्म करने के लिए एनक्लेव्स को एक्सचेंज करने के लिए बहुत हिस्टोरिक जो कहते हैं ना कि अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन में लाया गया, जिसे लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट कहा जाता है, जिसके चलते एनक्लेव्स एक्सचेंज करें। तो these are some of the areas where cooperation has been ensured in the past, in the recent past, ठीक है। तो एफर्ट्स आर ऑन On efforts are on to broaden the area of cooperation further by identifying common threats and being more sensitive to each other's need. ठीक है, तो प्रयास पूरा किया जाता है क्या कि ज्यादा से ज्यादा कॉपरेशन को इंश्योर किया जाए, ज्यादा से ज्यादा दोनों एक दूसरे के काम आ सके, इन एरियाज में कॉपरेट किया जाए। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया ना, कनेक्टिविटी में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है बांग्लादेश, तो कनेक्टिविटी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने के लिए अभी एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, उस प्रोजेक्ट का नाम है कलादान प्रोजेक्ट। तो कलादान प्रोजेक्ट जिसे अगर आप देखोगे तो यहाँ से हम म्यांमार के साथ था, फिर म्यांमार के रास्ते, म्यांमार के रास्ते मतलब हम इधर नॉर्थ ईस्ट में ऐसे जा सकते हैं, और साथ ही साथ वो म्यांमार से आगे थाईलैंड वगैरह को कनेक्ट कर रहा था। तो 2020 में रिसेंटली बांग्लादेशी गवर्नमेंट ने भी क्या किया, उसमें इंटरेस्ट दिखाया कि वो भी क्या करना चाहते हैं, इस कलादान प्रोजेक्ट में पार्ट बनना चाहते हैं। ठीक है, जो पहले बांग्लादेश का पार्ट नहीं था, तो अब वो बोल रहे हैं कि हाँ India, West Bengal, Myanmar, Thailand ये सब एक साथ जुड़ जाए। ठीक, तो बांग्लादेश ने भी इंटरेस्ट दिखाया कलादान प्रोजेक्ट में। तो इस तरह से क्या है कि एरियाज जो मतलब एरियाज ऑफ कॉपरेशन जो वो इंश्योर हो रहे हैं, बताया ना कि क्लोजनेस बड़ी है। ठीक, एट टाइम्स क्या होता है, जैसे रोहिंग्या इशू हो जाता है कभी कभी तो, और उसके बाद में हाँ एक मुद्दा तो मैं बताना भूल गया कि इंडिया का सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लाना, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट का सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लाना, वो क्या होता है पता, वो एक मेजर पॉइंट ऑफ कंफ्लिक्ट बन सकता है। क्यों? क्योंकि हमारे यहां से अगर जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो सो कॉल्ड कह सकते हैं कि इनफिल्ट्रेटर्स को निकाला जाएगा ना, तो बांग्लादेश को यह खतरा है कि बांग्लादेश में डिपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो वो क्या है, एक मतलब मेजर इशू हो सकता है, वो एक मेजर इशू हो सकता है। खैर अभी तो चीजें जो है ठंडे बस्ते में है। ठीक है, तो ये आपको कुछ पॉइंट्स क्या है ध्यान रखना है, पॉइंट्स जो है तो जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं खास करके आपको ध्यान रखना है। एक बार और फिर मैं चीजों को दोहराना चाहूंगा क्या कि हम जैसे हंसते खेलते जो पढ़ रहे हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, मजे ले लेते हैं इंटरनेशनल रिलेशन में कि हाँ पाकिस्तान ऐसा है, लेकिन अल्टीमेटली जब आपको आंसर लिखना रहता है ना तो आपको आ, क्या कह सकते हैं कि एक बैलेंस व्यू देना रहता है, पॉजिटिव नेगेटिव अनबायस्ड तरीके से बताना रहता है। ठीक है, तो आप उसमें आंसर लिखते समय हमेशा अनबायस्ड अपना वो रखना, जो फैक्ट्स है उन्हें प्रेजेंट करो, और जो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स है, अगर कुछ क्रिटिकल एंगल है तो जहां पे जरूरत पड़ रही है अगर इंडियन गवर्नमेंट के एक्शंस को क्रिटिसाइज करने की तो उसे भी क्रिटिसाइज करेंगे, लेकिन उसके पीछे का तर्क समझना होगा। ठीक है, तो वो सारी चीजें हो गई। चलो आगे बढ़े। अब वैसे ही अब इंडिया नेपाल की बात करें तो India and its other neighbours की हम बात कर रहे हैं। इंडिया नेपाल दूसरा इंपॉर्टेंट जो साउथ एशियन कंट्री हो गया। इंडिया नेपाल को अगर पढ़ते हैं तो what is the special about India Nepal relationships, do you know? मैंने आपको बताया भी था जब हमने नेपाल का हमने पूरा स्ट्रक्चर पढ़ा था तब हिंट दिया था कि इंडिया और नेपाल के बीच में यह सबसे स्पेशल चीज है कि लोगों के बीच में जितना कनेक्शन है उतना गवर्नमेंट के बीच में नहीं है। तो people to people ties are strong. ठीक है, तो उसके चलते क्या है कि पॉलिटिकल टाइज अगर खराब भी होंगी ना तो सुधारना पड़ेगी पॉलिटिकल पार्टीज को, पॉलिटिकल लीडर्स को। समझ में आ रहा है ये पॉइंट? क्योंकि पीपल टू पीपल कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है। A treaty between the two countries allows the citizens of two countries to travel and work in other country without visas and passports. तो पासपोर्ट्स वीजा की जरूरत नहीं, बस में बैठो नेपाल जाओ, घूमो फिरो, ठीक है, माउंटेन्स देखो, वापस आ जाओ, ठीक है। और घूम कहने को क्या होगा, दूसरे देश में गए थे घूमने। तो उस तरह से यहाँ पे जो बहुत स्पेशल चीज है, जो हमारी ओपन बॉर्डर का नेचर है ना, किसके साथ में, नेपाल के साथ में, वो नेपाल के साथ जो रिलेशंस हैं, ठीक है, तो गवर्नमेंट के साथ एट टाइम्स क्या हो जाता है, हमने मैंने आपको बताया जैसे कि जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट्स चले थे उसके चलते क्या है कि माओइस्ट ग्रुप्स वगैरह, इन्होंने ऐसा देखा इंडिया के इंटरेस्ट को, मतलब इंडिया के एक्शन को सस्पिशन के साथ देखा। वहां पे जब डेमोक्रेसी का प्रोटेस्ट चल रहा था 2005-6 वाला टाइम पीरियड था जब हमने पॉलिटी को डिस्कस किया था, ध्यान आ रहा है, किंग बीरेंद्र, ज्ञानेंद्र, ये सारा सब कुछ पढ़ के आए। तो पॉलिटिकल कनेक्शंस चाहे एट टाइम्स क्या हो सकते हैं, सस्पिशन से भरे हो, लेकिन पीपल टू पीपल कनेक्शन जो है ना वो क्या करता है, इंडिया और नेपाल के रिलेशंस को स्ट्रॉन्ग करता है। मैंने आपको ये पॉइंट भी बताया था कि 6 मिलियन लोग जो है नेपालीज जो है वो क्या कर रहे हैं, इंडिया में काम कर रहे हैं, ठीक है। इंडियन जीडी मतलब जैसे आप देखोगे नेपाली जीडीपी जो है तो उसमें एक मेजर शेयर जो है फॉरेन रेमिटेंसेस का वो इंडिया से जाता है। मतलब इंडिया में जो लोग काम कर रहे हैं अपने परिवार को पैसा पहुंचाते हैं और उससे क्या हो रहा है नेपाल की इकोनॉमी में जैसे आप देखोगे तो पैसा इन्फ्यूज हो रहा है। तो इस तरह से इंडिया और नेपाल जो है, इंडिया और नेपाल के रिलेशन जो है पीपल टू पीपल कनेक्शंस पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है, ठीक है। तो अब आप बोलोगे सर फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। नहीं, इतना आसान नहीं है, दिक्कतें हैं। दिक्कतें क्या है वो समझाते हैं हम आपको। देखो मैं आपको क्या था, हमारे पास टाइम लिमिटेड रहता है और क्लास 12th में पढ़ा रहे हैं तो एंगल्स बताते चलूंगा, लेकिन जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं आपको ध्यान रखना है। अब जैसे सवाल ऐसे भी बन सकते हैं कि बताओ भूटान के साथ किस किस स्टेट की बॉर्डर शेयर होती है इंडियन स्टेट की, तो आपको ध्यान है सिक्किम है, वेस्ट बंगाल है, असम है, अरुणाचल प्रदेश है। वैसे नेपाल के साथ पूछ लिया जाए तो नेपाल में उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, वेस्ट बंगाल है और सिक्किम है। तो ये सारी चीजें जो है ना, जियोग्राफी में क्वेश्चन कैसे आते हैं, तो ये मैप बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, बॉर्डर्स बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं। अब Political Science पढ़ो, इसका मतलब ये नहीं कि जियोग्राफी को बस वन आर्म डिस्टेंस रखना है, कनेक्टिविटी के साथ पढ़ो, ठीक है। चलो तो आगे बढ़े। अब क्या देखो, area of conflict, areas of conflict, areas of conflict between India and Nepal. तो despite the special relationship the governments of two countries have had trade related dispute in the past, ठीक है। पास्ट टाइम्स में अगर जैसे देखोगे तो इंडियन गवर्नमेंट को नेपाली गवर्नमेंट जो है वो क्रिटिसाइज करती है कि अननेसेसरी क्या है, जब हमारे इलेक्शन रहते हैं और अगर इंडियन गवर्नमेंट को जैसे क्या करना है उनकी पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करना रहता है नेपाल की। तो अब देखो स्कॉलर्स ने ऐसा बताया, उस कारण से मैं आपको उस तरीके से बताता हूं क्या कि I guess 2011-12 के आसपास जो इलेक्शंस थे या 2008, ठीक है, तो एक समय रहा था जब जब क्या है कि इंडिया ने एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया नेपाल को और उस समय पे इलेक्शंस थे, तो अब इंडिया ने एक्सपोर्ट करना बंद किया तो उसके चलते क्या है कि वहां पे प्रोडक्ट्स जो है, कमोडिटीज जो है, उनके प्राइस बढ़ गए। तो अब उनके प्राइस बढ़ गए तो वहां की जो गवर्नमेंट है वो क्रिटिसाइज क्या करती है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो ट्रेड को वेपन की तरह इस्तेमाल करती है नेपाली पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करने में, ठीक है। तो ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट जो है have had trade related disputes in past, समझ में आया। फिर उसके बाद क्या है, उसके बाद जैसे देखोगे तो Indian government has often expressed displeasure and at the warm relationships between Nepal and China and at the Nepal government's inaction against the Anti India element. और अब यहाँ पे भी चीजें समझो कि मैंने आपको बताया था पहले भी कि नेपाल जो है ना, नेपाल स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट एक बफर स्टेट का काम करता है। ऊपर चाइना है, ठीक है, चाइना का मतलब तिब्बत है, तो चलो पहले तो ऐसा था कि तिब्बत है तो हम बेफिक्र है, लेकिन तिब्बत भी अब तो चाइना ने हड़प लिया, ठीक है। अब बचा क्या है, चाइना, नेपाल। अब नेपाल जो है ना, तो नेपाल के थ्रू अगर नेपाल और चाइना क्लोज आएंगे तो वो इंडिया के लिए क्या है, मैटर ऑफ कंसर्न हो जाएगा, क्योंकि इंडियन बॉर्डर जो है अभी क्या है, एक तरह से सिक्योर्ड है कि बीच में नेपाल है, तो अगर एडवांस करेगी भी चाइनीज आर्मी तो बीच में उनको नेपाल की टेरिटरी, ऐसे थोड़ी शक्तिमान उड़ के आ जाएंगे, ठीक है, बीच में नेपाली टेरिटरी क्रॉस करना पड़ेगी। लेकिन अगर नेपाली टेरिटरी पे नेपाल जो है, नेपाली गवर्नमेंट जो है वो कॉपरेट करेगी चाइना के साथ, चाइना के ज्यादा नजदीक जाएगी, तो वो हमारे लिए घातक हो सकता है, ठीक है। अब लेकिन देखो नेचुरली क्या है ना, नेचुरली अगर आप समझोगे चीजें हमारे फेवर में है, कैसे कि Nepal is in the south of Himalayas, तो उसके चलते ज्यादा इंटरेक्शन जो है चाइना और नेपाल में हो नहीं सकता है, लेकिन फिर भी वो प्रयास कर रहे हैं। अभी कुछ बिलियंस ऑफ डॉलर्स का, जैसे अगर आप देखेंगे ना, बिलियन ऑफ डॉलर्स का एग्रीमेंट है, जिसके चलते नेपाल जो है, तो नेपाल क्या कर रहा है, चाइना के साथ में ट्रांसपोर्टेशन कनेक्शन और ट्रेड रूट्स वगैरह ये सारी चीजें डेवलप कर रहा है, ठीक है। तो it is a matter of concern, ठीक है, एक मैटर ऑफ कंसर्न है, लेकिन उसकी प्रैक्टिकल वाइबिलिटी नहीं है ऐसे प्रोजेक्ट्स की, ठीक। अब जो हम बात कर रहे हैं तो इंडिया ने भी क्या किया, एट टाइम्स में डिस्प्लेजर शो किया है between the close relations of Nepal and China, ठीक है, नेपाल और चाइना के जो क्लोज रिलेशंस है तो वो मैटर ऑफ कंसर्न बन जाता है, ठीक। तो ये सारे क्या है, बहुत सारे मल्टीपल एस्पेक्ट्स हैं रिलेशंस के। और हम बात करें अगर इंडिया नेपाल में क्या है, तो इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज, हाँ एक चीज ये भी है ना, इसके चलते भी इंडियन गवर्नमेंट खुश नहीं है क्या, कि नेपाली गवर्नमेंट जो है, Nepali government is not active against the anti India element in Nepal. यही वाला पॉइंट मैंने आपको बताया था कि ओपन बॉर्डर का फायदा कौन उठाते हैं, टेररिस्ट। कैसे फायदा उठाते हैं, तो टेररिस्ट जो है चाइना पाकिस्तान तो भाई भाई, ठीक है, अब चाइना पाकिस्तान जो है तो चाइना पाकिस्तान भाई भाई है, तो उसके चलते क्या होता है कि टेररिस्ट चाइना के थ्रू, ठीक है, चाइना के थ्रू क्या करते हैं, चाइना चाइना के थ्रू नेपाल, और नेपाल के ओपन बॉर्डर का फायदा उठाते हुए इंडिया में आते हैं। तो इस तरह के जो एंटी इंडिया एलिमेंट्स है ना, उनके अगेंस्ट में नेपाली गवर्नमेंट को एक्शन लेने के लिए इंडियन गवर्नमेंट बोलती है, लेकिन नेपाली गवर्नमेंट उतना एक्टिवली रिस्पॉन्ड नहीं करती। तो इस इस चीज के अगेंस्ट में भी क्या है, इंडियन गवर्नमेंट ने डिस्प्लेजर शो किया है। तो it is another major issue, fine. फिर उसके बाद आप जैसे देखेंगे तो Indian security agency see the Maoist government in Nepal as growing security threat. अब क्या है कि जैसे आप देखोगे तो माइस्ट माओइस्ट मूवमेंट जो है, तो माओ जेदांग की फिलोसफी पे जो हथियार उठा लिया, जो कह सकते हैं आर्म्ड रेबेलियंस होते हैं। अब क्या होता है, तो आप इंडिया में जैसे देखोगे तो इंडिया में Naxalism is also associated with Maoism, ठीक है, though there are technical differences, लेकिन हम अभी इन जनरल पढ़ते चल रहे हैं। तो क्या होता है कि माओइस्ट मूवमेंट जो नेपाल में है वो क्या कर देते हैं, वो आजू बाजू के जो रीजंस हैं उनमें राइज ऑफ नक्सलाइट ग्रुप्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं, जैसे बिहार, आंध्र प्रदेश, ठीक है, ये जो स्टेट्स है ना, अब ये स्टेट्स की बॉर्डर्स क्या है, जुड़ी हुई है। तो आप जैसे देखेंगे बिहार हो गया, ठीक है, बिहार, झारखंड, नीचे आप चले जाएंगे तो उड़ीसा वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे जो नक्सलिज्म का राइज इंडिया में होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हम किसको ठहरा सकते हैं कि नेपाल में जो माओइस्ट मूवमेंट है वो क्या करते हैं, सपोर्ट कर देते हैं। तो ये चैलेंजेस है, ठीक है, ये चैलेंजेस है। Many leaders and citizens in Nepal think that Indian government interferes in its internal affairs, ठीक है। अब नेपाल का भी अपना पॉइंट है, नेपाल क्या कहता है इंडिया के बारे में कि इंटरनल अफेयर जो नेपाली पॉलिटिक्स के, ठीक है, अब जैसे मधेशी का इशू जो भी है, नेपाल ने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उससे नेपाल के लोगों को फर्क पड़ना चाहिए, इंडिया ने उस पर डिस्प्लेजर जिक्र किया, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, नेपाली लीडर्स जो हैं, नेपाली सिटीजन्स जो है, वो ये सोचते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट अननेसेसरली इंटरफियर करती है, ठीक है। तो these are some of the issues. अब देखो मैंने आपको वही बताया ना कि misinterpretation, miscommunication at times क्या होता है, चीजों को आ, चीजों को बिगाड़ देता है, ठीक है। Has design or on its river water and hydro electricity and prevents Nepal, a landlocked country, from getting easier access to sea route through Indian territory. अब आप जैसे देखोगे ना, तो चाहे रोके या हंस के, नेपाल जो है ना, नेपाल को डिपेंडेंट होना पड़ेगा इंडिया पे, किस चीज के लिए, अपने ट्रेड के लिए। वो समझाता हूं, समझ। नेपाल जो है ना, तो नेपाल के पास में समुद्र नहीं है ना, लैंडलॉक्ड है। लैंडलॉक्ड मतलब इधर भी जमीन, इधर भी जमीन, इधर भी जमीन। अब उसको ट्रेड करना है तो ट्रेड जो होता है तो चीपेस्ट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जो है, ट्रेड जो होगा वो किससे, सी रूट से होता है, ठीक है। अब उसको सी रूट कहां मिलेगा, उसको सी रूट या तो चाइना से इधर जाए पूरा साउथ चाइना सी में, जो कि प्रैक्टिकली मैंने बताया है क्या वाइबल नहीं उतना, चाहे प्रयास कर लो, करोड़ों रुपए लगा लो, लेकिन प्रैक्टिकल फिजिबिलिटी नहीं है उस प्रोजेक्ट की। लेकिन आप इंडिया से देखोगे तो कुछ नहीं करना, इधर बिहार, वेस्ट बंगाल और सीधे समुद्र डुबकी लगाओ। तो उसके चलते क्या, उसके चलते नेपाल की जो गवर्नमेंट है उसे इंडिया के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा, और नेपाल और इंडिया के बीच में हेल्दी रिलेशंस रहेंगे तो उससे नेपाल को भी फायदा, इंडिया को भी फायदा, दोनों को एक दूसरे का फायदा है, ठीक है। लेकिन नेपाली गवर्नमेंट जो है वो क्या ब्लेम करती है कि इजियर एक्सेस टू सी जो है वो अवेलेबल नहीं हो पाता है इंडियन टेरिटरीज के थ्रू, ठीक है। अब मतलब ट्रेड बैरियर्स, कस्टम्स, ये वो सारी चीजें, तो दीज आर सम इश्यूज, ठीक है। These are the areas of conflicts between India and Nepal. तो आई होप ये समझ में आया, areas of conflict between India and Nepal, ठीक है। माओइस्ट मूवमेंट और ये शी जिनपिंग, कोहली, ये सब मिल रहे हैं। फिर क्या है कंक्लूजन जो निकाले अगर हम, तो देखो मैंने आपको क्या बताया कि कुछ भी हो आपको कंक्लूजन एक पॉजिटिव नोट पे देना है। जैसे हमने देखा कि डिफरेंट एरियाज हैं कंफ्लिक्ट के इंडिया और बांग्लादेश के बीच में भी, लेकिन हमने बोला कि हाँ प्रॉब्लम्स हैं, despite those problems we have cooperated also in many aspects, ठीक है। तो पॉजिटिव एस्पेक्ट देखना है आपको। यहां पे भी जैसे देखें तो nevertheless Indo Nepal relations are fairly stable and peaceful. Cultural ties जो है ना वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। मैंने आपको ये पॉइंट भी बताया था कि कितने सारे नेपाली सोल्जर्स जो है इंडियन आर्मी में सर्व कर चुके हैं और आज जो रिटायर हो चुके हैं तो उनकी पेंशन इंडियन आर्मी के द्वारा जाती है, ठीक है। तो इकोनॉमी में पैसा जा रहा है नेपाल की, कहां से जा रहा है, इंडिया से, ठीक है। Despite differences, trade, scientific cooperation, common natural resources, electricity generation and interlocking water management grids hold two countries together, ठीक है। तो ये कुछ इश्यूज हैं जिसके चलते क्या है, प्रॉब्लम्स होने के बावजूद भी ये जो इश्यूज है common natural resources, electricity generation. अब इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन जैसे अगर आप देखोगे तो नेपाल से जो आ, कह सकते हैं नेपाल क्या है, अब जैसे इंडिया की पोजीशन पाकिस्तान के टर्म्स में ना अपेरियन स्टेट है, ऊपर से नदियां बहते हुए जा रही है, तो वैसे ही नेपाल से नदियां बहते हुए आ रही है, तो वहां पे डैम कंस्ट्रक्शन वगैरह जो है उसमें आप देखोगे तो कॉपरेशन किया जा रहा है। तो ये सारे इश्यूज हैं जहां पे कॉपरेशन देखने को मिलता है। There is a hope that the consolidation of democracy in Nepal will lead to improvements in ties between two countries. अब मोनार्की खत्म हुई है, धीरे धीरे क्या है नेपाल जो है एक 2015 में जैसे कॉन्स्टिट्यूशन लाया उन्होंने, तो अब क्या है कि एक वो डेमोक्रेटिक कंट्री जो है उसमें जैसे जैसे डेमोक्रेसी डीप होते चली जाएगी ना, डीपन होते चली जाएगी, तो उससे क्या होगा इंडिया और नेपाल के बीच में रिलेशंस इंप्रूव हो सकते हैं, ये होप है, ठीक है। So this was all about Nepal. लेकिन यहाँ पे पता है चाइना फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंडिया इंडिया और नेपाल का रिलेशन जो है, इंडिया और नेपाल के रिलेशन में चाइना का एंगल बहुत इंपॉर्टेंट है। और खास करके जो आप कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो मैं आपको इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने का एक बहुत अच्छा निंजा टेक्निक बताता हूं। वो निंजा टेक्निक क्या है कि आप जब भी साउथ एशिया को पढ़ रहे हो ना, साउथ एशिया को जैसे इंडिया पाकिस्तान हो गया, साउथ एशिया को पढ़ रहे हो आप, तो इंडिया पाकिस्तान को सिर्फ इंडिया पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से मत पढ़ना, उसमें चाइना फैक्टर जरूर डालना कि चाइना का इंटरफेरेंस किस तरह से इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन को इन्फ्लुएंस करता है करता है। तो जैसे आप देखोगे चाइना पाकिस्तान जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है, ठीक है, तो अब वो क्या है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है तो वो कहां से निकल रहा है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से। तो दिखती बात है कि इंडिया का इंटरेस्ट हार्म हो रहा है। आगे समझ में, चाइना के न्यूक्लियर प्रोग्राम में, पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम में चाइना ने मदद दी, तो उससे क्या हो रहा है कि इंडिया न्यूक्लियर वेपन बना, पाकिस्तान भी न्यूक्लियर वेपन बना, तो डेटरेंस इफेक्ट क्रिएट हो गया। तो इस तरह से क्या होता है कि वो एरियाज जहां पे इंडिया के इंटरेस्ट को हर्ट किया जा सकता है वहां पे चाइना जरूर कूदेगा। क्यों? क्योंकि उससे चाइना दूसरे देश के साथ तो संबंध अच्छे करेगा, लेकिन इंडिया की पावर को भी चेक करने की कोशिश करेगा। और वही वो नेपाल में कर रहा है, क्योंकि इंडिया को पता है नेपाल उसके लिए इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है तो अगर हम समझें तो क्या हो रहा है कि ऊपर आप देखेंगे कि बफर स्टेट का काम कर सकता है, अच्छे रिलेशंस रहेंगे तो जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज हैं, एंटी इंडिया एलिमेंट्स, उनको कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन चाइना कभी नहीं चाहेगा ये। तो चाइना का फैक्टर हमेशा इंपॉर्टेंट होगा जब भी आप किसी भी देश को पढ़ेंगे, बांग्लादेश को पढ़ोगे अगर आप, ठीक है, तो बांग्लादेश में चाइना की ज्यादा इन्वेस्टमेंट मतलब क्या है कि बांग्लादेश का इंडिया की तरफ, इंडिया से दूर जाना, इंडिया से बांग्लादेश दूर जाएगा तो हमारे नॉर्थ ईस्ट में पूरे सिक्योरिटी इश्यूज आ जाएंगे, समझ पा रहे हो ना। इस तरह से क्या है, बड़ी दिक्कतें हैं। श्रीलंका की अगर बात करते हैं हम, तो जैसे मैं आपको जो कल बता रहा था, ठीक है, तो यहां पे श्रीलंका जो है, श्रीलंका क्यों इंपॉर्टेंट है पता है? श्रीलंका इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि Sri Lanka is considered as the unsinkable aircraft carrier, ठीक है। एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब क्या है कि जहां पे आप एयरक्राफ्ट कैरियर्स रहते हैं वहां एयरक्राफ्ट रखे हैं, युद्ध होते हैं तो उस पर से उड़ते हैं सीधे, और जहां बम गिराना वहां गिरा देते हैं। और श्रीलंका जो है ज्यादा दूर नहीं है इंडिया से, और इंडिया से ज्यादा दूर ना होने के कारण क्या है, ये एक अनसिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर की तरह समुद्र में है कि इस पे जिसका कंट्रोल, अगर चाइना का कंट्रोल है श्रीलंका पे, तो चाइना अपना मिलिट्री बेस बनाएगा और इन केस ऑफ कंफ्लिक्ट क्या होगा कि यहां से अटैक्स लॉन्च किए जा सकते हैं। तो चाइना अपना इंटरेस्ट सिक्योर करेगा और इंडिया की पावर को, इंडिया के इंटरेस्ट को चेक करके रखेगा। तो साउथ एशिया की पॉलिटिक्स जब भी पढ़ोगे चाइना फैक्टर जरूर ध्यान रखना। Coming back to the topic, ठीक है, तो इंडिया एंड इट्स नेबर्स में हमने क्या क्या पढ़ लिया? इंडिया एंड इट्स नेबर्स में हमने इंडिया बांग्लादेश को समझ लिया, इंडिया पाकिस्तान को पिछले वीडियो में समझ लिया, इंडिया नेपाल के रिलेशंस को समझ लिया। अब आगे बढ़ते हैं तो इंडिया एंड श्रीलंका, ठीक है, तो the difficulties in the relationship between the government of India and Sri Lanka are mostly over ethnic conflict in the island nations. तो मोस्टली जो डिफिकल्टीज है ना देशों, इन दोनों देश के बीच में, वो है एथनिक इशू को लेकर, जो हमने अभी पिछले वीडियोस में डिस्कस करके आए हैं। श्रीलंका के एथनिक इशू, श्रीलंका का एथनिक इशू मतलब तमिल क्वेश्चन के ऊपर। क्यों? क्योंकि Indian leaders and citizens find it impossible to remain neutral when Tamils are politically unhappy and are being killed. ठीक है, ये पॉइंट समझो क्या हो रहा है। जैसे आप तमिलनाडु में देखोगे एआईडीएमके, डीएमके, ये जो गवर्नमेंट है, अब तमिलनाडु की जो रीजनल गवर्नमेंट्स है ना, उनके लिए तो उनकी पॉपुलेशन जो है, मतलब तमिल पॉपुलेशन जो है, तो तमिलनाडु की जो रीजनल पार्टीज हैं उनके लिए तमिल पॉपुलेशन तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गई, क्योंकि वो रीजनल पार्टी सर्वाइव इसलिए कर पा रही है ना क्योंकि वो रीजनल इंटरेस्ट के बारे में बात कर रही है। आया समझ में? अब क्या होता है, अब जब यही पार्टी क्या रहेगी, जैसे हम देखेंगे कि 2014 के पहले जो कोलिजन गवर्नमेंट बनी थी यूपीए की कांग्रेस के साथ में, तो ये कोलिजन पार्टनर हुआ करती थी ये पार्टीज, ठीक है, तमिलनाडु की रीजनल पार्टीज। तो अब तमिल का इंटरेस्ट अगर हर्ट होगा श्रीलंका में, तो ये रीजनल पार्टीज नेशनल पार्टी को बोलेगी कि भैया तुम मुद्दे सुधारो। आगे समझ में कैसे पॉलिटिक्स जुड़ी हुई रहती है कि यहाँ की रीजनल पार्टीज जब कोलिजन में पार्टनर होगी तो वो अपने आ, कह सकते हैं रीजन के जो लोग हैं उनके इंटरेस्ट के बारे में तो सोचेगी ही ना। और उसी के चलते क्या होता है, उसी के चलते आप जैसे देखोगे तो श्रीलंका में जब भी तमिल क्वेश्चन उठेगा तो इंडियन नेशनल पार्टीज को, रीजनल पार्टीज को, लीडर्स को, सिटीजन्स को वो बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, ठीक है, वो बिल्कुल पसंद नहीं आएगा और तमिल क्वेश्चन हमेशा उठाया जाएगा। और जब तमिल क्वेश्चन उठाया जाएगा तो श्रीलंकन गवर्नमेंट जो कि एक सिन्हाला गवर्नमेंट है उसे बुरा लगेगा। समझ पा रहे हो? ठीक है, तो ये दिक्कत रहेगी। तो Indian leaders and citizens find it impossible to remain neutral when the Tamils are politically unhappy and are being killed. ठीक है, कनेक्ट कर पाए हो ना इस चीज को? तो after the military intervention in 1987, जैसे 1987 में मिलिट्री इंटरवेंशन का कारण ही यही था, क्योंकि कांग्रेस पार्टी को भी ऐसा लगा क्या कि कांग्रेस पार्टी को भी ऐसा लगा अपने जो रीजनल पार्टनर्स पार्टनर्स है, ठीक है, उन रीजनल पार्टनर्स को खुश रखना है, उसके साथ साथ में अगर कांग्रेस पार्टी को अपना वर्चस्व तमिलनाडु में बनाए रखना है तो तमिल क्वेश्चन को डील करना पड़ेगा। और इसी के चलते राजीव गांधी जो है, तो राजीव गांधी ने क्या किया, इसी के चलते जैसे आप देखोगे तो Indian peace keeping force Sri Lanka में उतारी। तो हमने जो मिलिट्री इंटरवेंशन किया, ठीक है, जो कि एक पॉलिटिकल फेलियर की तरह कंसिडर किया जाता है स्कॉलर्स के द्वारा, जो हम सारा सब कुछ डिस्कस करके आए हैं, आई होप आपने पढ़ा है वाला वीडियो, ठीक है। तो वो मिलिट्री इंटरवेंशन जो था, तो इससे क्या है कि उससे हम उतना कोई सक्सेस अचीव नहीं कर पाए, जो ऑब्जेक्टिव था वो फुलफिल नहीं हो पाया। लेकिन अब क्या स्टैंड है इंडिया का, तो अब हम जो रहते हैं तो Indian government now prefers a policy of disengagement vis-a-vis Sri Lanka's internal troubles. तो इंडियन गवर्नमेंट क्या करती है, जैसे आप देखोगे तो आ, कुछ सालों पहले जो United Nations human rights resolution जो, ठीक है, ह्यूमन राइट वायलेशन के ऊपर जो एक रेजोल्यूशन पास, पास हुआ था, ठीक, यूनाइटेड नेशंस में, तो इंडिया ने श्रीलंका के अगेंस्ट में वोट किया, उन्होंने बोला कि हाँ यहाँ अत्याचार हो रहा है, ठीक। तो वहां पे क्या इंटरनेशनल मुद्दा अगर उठता है तमिल क्वेश्चन का तो हम क्या करते हैं, तो हम जैसे देखोगे तो बोलेंगे तमिल्स के लिए, लेकिन उनके इंटरनल ट्रबल्स, इंटरनल पॉलिसीज में हम क्या करते हैं, डिसएंगेजमेंट रख रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने देख लिया फटे में पैर डालने से क्या होता है, नुकसान होता है, और वही हुआ। जैसे हम देखेंगे तो हमारे सोल्जर्स की भी डेथ हुई, हमारे हमें हम अपने प्राइम मिनिस्टर को गंवाना पड़ा, और इंडिया श्रीलंका के जो रिलेशंस बिगड़े वो अलग, ठीक है। तो 87 के मिलिट्री इंटरवेंशन के बाद से जो है तो डायरेक्ट एंगेजमेंट नहीं है, और इसी चीज का फायदा श्रीलंका भी उठाता है। देखो तमिल्स को कुछ भी होता है, चाइना भी उठाता है, श्रीलंका नहीं चाइना। इसी चीज का फायदा कौन उठाता है, चाइना उठाता है कि श्रीलंका में कुछ भी होता रहे, वो तमिल को क्रश करें, तमिल को सिर पे बिठाएं अपने, कुछ भी करें, चाइना को उससे कुछ लेना देना नहीं है। इनफैक्ट जब 2005 से 2009 तक का जो टाइम पीरियड रहा, उसमें जब सप्रेशन हुआ था किसका, एलटीटी का। देखो एलटीटी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उसको आड़े हाथ लेना पड़ेगा, लेकिन अब वहां पे तमिल क्वेश्चन भी आता है तो इंडिया को बहुत सेंसिटिव अप्रोच रखना पड़ेगी। लेकिन चाइना ने भरपूर हथियार दिए किसको, तो राजपक्षा ब्रदर्स जो है उनको, और उसके चलते क्या एलटीटी का सप्रेशन हुआ, ठीक है। तो चाइना, और फिर अब श्रीलंका को तो ऐसा लगेगा कि चाइना ही मेरा दोस्त है बस, ठीक है, चाइना ही मेरा सही दोस्त है, उसने मेरे को हथियार दिए, और चाइना, उनको क्या पता चाइना लूट जाएगा, आ, मतलब लूट ले जाएगा पूरा श्रीलंका को। कैसे लूट ले जाएगा, तो वो हो भी रहा है। तो हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, उसके बाद में एक और पोर्ट जो है तो कौन सा, कोलंबो पोर्ट का साउथ टर्मिनल, ये सब क्या कर लिया, लोन दे दे के उन्होंने बोल दिया कि अच्छा आप लोन नहीं चुका पा रहे हो, ये पोर्ट हमें दे दो, ठीक है, ये हो रहा है। तो ये इस तरह से क्या है, चाइना जो अपनी डोमिनेशन को एस्टेब्लिश कर रहा है। समझ में आया ना, पूरी मैंने कहानी आपको बता दी कि इंडिया श्रीलंका जो है तो उनके बीच में क्या रिलेशन है, ठीक, ये कहानी थी। अब एरियाज ऑफ कॉपरेशन, लेकिन फिर वही वाली बात है कि आप नेगेटिव पॉइंट पे आंसर खत्म नहीं कर सकते हो, आपको एक ऑप्टिमिस्टिक व्यू देना पड़ेगा, और वही केस पाकिस्तान के उसमें भी लिखना है आपको, जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है, ठीक है। तो यहां पे आप क्या एक पॉजिटिव नोट पे कॉपरेशन क्या मतलब आंसर कंक्लूड क्या कर सकते हो, तो India signed a free trade agreement with Sri Lanka which strengthened relations between the two countries. तो डिस्पाइट हैविंग दी बिटरनेस, ठीक है, bitterness over the question of Tamils, ठीक, इंडिया और श्रीलंका ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो साइन किया है आपस में, ताकि क्या इकोनॉमिक ट्रेड जब बढ़ेगा, इकोनॉमिक वैल्यूज जो है वो दोनों देशों के बीच में सोर अप होगी, तो उससे क्या होगा, उससे कहीं ना कहीं आप अपने जो दूसरे पुराने गिले शिकवे हैं उन्हें भुलाकर एक नए नोट पर रिलेशन स्टार्ट कर सकोगे, ठीक है। और फिर क्या होता है, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर अगर जैसे देखें तो India's help in post tsunami reconstruction in Sri Lanka has also brought two countries closer. अच्छा एक चीज बताऊं मैं आपको कि जो हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट सेल है, ठीक है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट की जो टीम है ना, उसने बहुत हद तक पता है देशों के बीच में संबंध, साउथ एशिया में खास करके संबंध सुधारने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। Be it in Bangladesh, Myanmar, ठीक है, श्रीलंका, यहाँ सुनामी आती तो हम लोग मदद के लिए पहुंचते हैं। और वही रहता ना कि सुख के साथ ही सब, दुख के साथ ही ना कोई, तो उस तरह से जब आप दुख में खड़े रहोगे किसी के साथ में तो वो दिखती बात एक इमोशनल अटैचमेंट डेवलप होगा। लेकिन फिर वही वाली बात है कि there are no free lunches in international relation, तो एक गुडविल जरूर कर, वो कर सकते हो जनरेट, लेकिन अल्टीमेटली हर देश अपने इंटरेस्ट को ज्यादा देखता है, ठीक है, कि हमें क्या फायदा क्या नुकसान है। तो लेकिन फिर भी इंडिया की एक सॉफ्ट पावर हमेशा से ये रही है कि इंडिया ने मदद बहुत करी है। जैसे आप गुजराल डॉक्ट्रिन की बात कर लो, ठीक है, तो हमने यूनिलैटरल वे में क्या करा है, लोगों को मदद करा है, मतलब अफगानिस्तान की पार्लियामेंट बनवाना, ठीक है, पार्लियामेंट या सुप्रीम कोर्ट कुछ एक है, ठीक है, भूटान जो है तो भूटान में भी कंस्ट्रक्शन, नेपाल में भी, तो हमने एड्स दिए एक तरह से, बहुत ज्यादा ग्रांट्स दिए हमने कि हाँ ले लो, ठीक है, खुश रहो यार, तुम भी क्या याद रखोगे उस तरह से। तो एक जो रीजनल पावर होने का या फिर बिग ब्रदर का जो इंजाम लगाया जाता है ना इंडिया के ऊपर, तो बिग ब्रदर का उसने सच में जो प्यारा वाला बड़ा भाई होता है ना, जो मदद करता है छोटे भाई बहन की, तो वाला रोल भी प्ले किया इंडिया ने, ठीक है। तो ये एरियाज ऑफ कॉपरेशन हो गए। एरियाज ऑफ कॉपरेशन के बाद में आप जैसे देखें इंडिया भूटान, सबसे बढ़िया रिलेशन जो मुझे लगते हैं साउथ एशिया में वो इंडिया भूटान के बीच में कोई मेजर मतलब वो नहीं है, एक तरह से देखा ना देखा जाए तो इशू नहीं है, ठीक है। तो India enjoys a very special relationship with Bhutan. In fact जैसे आप देखोगे तो आ, कुछ प्रीवियस ट्रीटीज हैं, पिनाक वगैरह, ट्रीटी ऑफ ट्रीटी ऑफ पिनाक वगैरह ये, तो उसके अकॉर्डिंगली क्या है, उसके अकॉर्डिंगली जैसे देखा जाए तो भूटान को क्या बोल के रखा है कि भूटान अपने इंटरनल मैटर्स को सब इंजॉय करेगा अपने हिसाब से, रूल्स रेगुलेशन बनाना सब कुछ, लेकिन उसका जो कम्युनिकेशन है, फॉरेन अफेयर्स जो है, ठीक है, उसे इंडिया संभालेगा, ठीक। तो India enjoys a very special relationship with Bhutan too and does not have any major conflicts with the Bhutanese government, ठीक है। फिर क्या है, the efforts made by Bhutanese monarch to weed out the guerrillas and militants from north eastern India that operate in his country have been helpful to India, ठीक है। तो जैसे आप क्या है कि जो मैंने आपको बताया जो इंसर्जेंट्स वगैरह होते हैं तो वो इंडियन धरती पे रह के अपना काम नहीं कर सकते, वो बांग्लादेश में छुप जाएंगे, नेपाल में चले जाएंगे, भूटान में चले जाएंगे, म्यांमार में चले जाएंगे। तो भूटानी गवर्नमेंट ने हमारी भरपूर मदद कर ली है कि जो मिलिटेंट्स हैं, जो एंटी इंडिया एक्टिविटी चला रहे हैं, ठीक है, जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, जो सेसेशनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, अगर भूटान में कोई थे तो उन्होंने क्या किया, भूटानीस गवर्नमेंट जो भूटानीस मोनार्क ने उन्हें खत्म करने में पूरा प्रयास किया है। और मैंने आपको यह भी बताया है कि जैसे नेपाल में मोनार्की जो है बहुत ज्यादा क्या है, अनपॉपुलर थी, उतनी ही पॉपुलैरिटी भूटान की मोनार्की की, लोग नाखुश नहीं है। और भूटान के राजा ने खुद पार्लियामेंट बनाई है, बोला कि हाँ पार्लियामेंट भी रहेगी, मोनार्क भी रहेंगे, सब प्रेम भाव से रहो। मुझे भूटान बड़ा पसंद आता है पर्सनली, ठीक है। वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविजन ये भी है कि कुछ शायद सेवेंटी परसेंट या सिक्सटी परसेंट जो टोटल एरिया है वो फॉरेस्ट का रहना चाहिए, ठीक है, उससे कम नहीं कर सकते हैं। तो सेवेंटी नहीं शायद सिक्सटी ही होगा, सिक्सटी फिफ्टी कुछ होगा। तो उस तरह से क्या है, भूटान बहुत पीस लविंग कंट्री है, ठीक। ह्यूमन डेवलपमेंट हैप्पीनेस इंडेक्स, जो हैप्पीनेस इंडेक्स दिया उन्होंने, ठीक है, ज्योग्राफी में आपने पढ़ा है, तो ये सारी चीजें रहती है। द एफर्ट्स मेड, ये हो गया। India is involved in big hydro electricity projects in Bhutan and remains the Himalayan kingdom's biggest source of developmental aid, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना। आप एक चीज बताता हूं मैं आपको कि भूटान की जो इकोनॉमी है ना, भूटान की इकोनॉमी मेनली चलती है किस चीज पे, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के ऊपर, मतलब वो इंडिया को इलेक्ट्रिसिटी बेचते हैं। अब देखो इंडिया में बिल्कुल भी कमी नहीं है इलेक्ट्रिसिटी की, अगर ऐसे देखा जाए तो, मतलब आप बोलोगे हाँ सर उधर गांव में नहीं आती है, वो तो मैं मान रहा हूं, वो डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम है, ठीक है, वो डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम सही तरीके से समझो। बाकी जनरेशन का प्रॉब्लम नहीं है इंडिया में। इंडिया में हम सफिशिएंट इलेक्ट्रिसिटी आप प्रोड्यूस कर लेते हैं, लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं, भूटान से इलेक्ट्रिसिटी खरीदते हैं। क्यों खरीदते हैं पता है? सिर्फ इसलिए कि भूटान का डेवलपमेंट हो जाए। अरे सर भूटान के डेवलपमेंट में लगे, इंडिया का डेवलपमेंट के बारे में सोचो, लेकिन नहीं बाबू ऐसा नहीं है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में आपको सारी चीजें देखना पड़ती है। देखो यहाँ पे चुंबी वैली, ठीक है, अब ये चुंबी वैली जो है ना, तो ये चुंबी वैली में चाइनीज सोल्जर्स बैठे हुए हैं, वो इसी ताक में बैठे कि कब मौका मिले और हम इंडिया के इस पार्ट पे चिकन स्नैक पे कब्जा कर लें, ठीक है। अब क्या होता है कि इस बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजिक प्लेस पे भूटान का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है कि भूटान हमारा एकदम सगा दोस्त बनकर रहे, ठीक है। अब क्या है, भूटान सगा दोस्त बनकर रहे तो भूटान की इकोनॉमी का भी डेवलपमेंट देखना है हमें, ठीक है। अब जिम्मा लिया हमने बिग ब्रदर की तरह, तो भूटान से हम क्या खरीदते हैं, इलेक्ट्रिसिटी खरीदते हैं। हमारे पास है इलेक्ट्रिसिटी फिर भी खरीदते हैं, क्यों? ताकि भूटान और इंडिया के बीच के रिलेशंस जो है इकोनॉमिक टाइज के रूप में जुड़े रहे, ठीक है, ताकि कल को जरूरत आए। और जैसे होता भी, अगर आप देखोगे डोकलाम इशू वगैरह होता तो भूटानी साइड जो है ना, भूटानी गवर्नमेंट जो भूटानी मोनार्क जो उन्होंने हमारी मदद करी है, ठीक है, they are very good people, ठीक। तो इस तरह से भूटान और चाइना और इंडिया वाला जो एंगल है वो भी मैंने आपको समझा दिया इसमें, ठीक है। तो these were the issues about India and Bangla Bhutan. और आप जैसे देखोगे तो हिस्टोरिकली जवाहरलाल नेहरू के टाइम पीरियड से जवाहरलाल नेहरू बहुत मतलब सात आठ दिन की पैदल पैदल यात्रा करके भूटान पहुँचे थे। कब? ये नाइनटीन फिफ्टीज की बात बताता हूँ मैं, एक इंसिडेंस मजेदार, क्या कि जवाहरलाल नेहरू भूटान के मोनार्क से मिलने गए। उस समय पे तो कुछ नहीं था, उस समय ना रोड होते थे ना कुछ होते थे, तो इन, इन्हें बहुत लंबा ट्रैवल करना पड़ा, छह सात दिन तक के लिए ट्रैवल करना पड़ा जंगलों में, पहाड़ों में, और फिर पहुँचे थे। और उसके बाद में फिर आप देखो तो भूटान इंडिया के बीच में एक एग्रीमेंट साइन होता है जिसमें रोड बनाया गया सबसे पहले कि हम कभी आए तुम्हारे यहाँ तो रास्ता तो हो बराबर, ठीक है। तो मतलब कुछ फैक्ट्स रहते हैं, हिस्ट्री के इंसिडेंट्स रहते हैं, ध्यान आते बताते हैं हम आपको। जैसे अभी भी देखोगे तो ये फोटो बहुत ज्यादा सरफेस हुआ था, वायरल हुआ था इंटरनेट पे। भूटानी मोनार्क जो है वो इंडियन गवर्नमेंट से मिलने आए थे, उनका एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा भी है, ठीक है। तो वांगचुक डायनेस्टी जो है बहुत पीसफुली इंडिया के साथ में रिलेशंस में ऑपरेट करती है। दूसरी मतलब एक और नेबर की अगर बात करें, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, एक और जो नेबर है वो है मालदीव्स। अब मालदीव्स को तो पहचानते हो ना आप, मालदीव्स आप देखते होंगे अधिकतर एक्टर एक्ट्रेसेस जो होते हैं तो अपनी फोटो डालते हैं मालदीव्स घूमने गए, मॉरिशस घूमने गए, मालदीव्स घूमने गए। अब इन, और एक चीज बता दूँ तो मालदीव्स में टूरिज्म सेक्टर को डेवलप करने में इंडिया का एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। फिर वही गुजराल डॉक्ट्रिन के अंडर में हमने क्या है वन वे ग्रांट दिए बहुत सारे मालदीव्स को, ठीक। अब मालदीव्स क्या है, एक तरह देखोगे आइलैंड नेशन है, छोटा सा देश है, ठीक है। अब यहाँ पे आप जैसे देखेंगे ना तो India tie with Maldives remain remain warm and cordial. तो जहाँ जब कह सकते हैं कि एकदम परफेक्ट डेमोक्रेसी नहीं थी, उसके बावजूद भी जब सल्तनत थी तब भी हमारे रिलेशन अच्छे थे, अभी भी हमारे रिलेशन अच्छे हैं। अब आप देखोगे तो प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो है, मल्टी पार्टी सिस्टम सब कुछ है, और वहां पे हमारे रिलेशंस अच्छे हैं, ठीक है। इनफैक्ट हमने जैसे देखा जाए ना तो मालदीव्स के इतिहास में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। कैसे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, तो 1988, 1988 में नवंबर में क्या होता है, some when some Tamil mercenaries from Sri Lanka attack the Maldives. अब आप बोल रहे होंगे सर क्या हो गया, श्रीलंका के तमिल मर्सिनरीज मालदीव्स पर अटैक करने गए। तो एक चीज बताता हूं मैं आपको, ठीक है। अब्दुल्ला लुत्फी कौन था, वहां का एक बिजनेसमैन था। उसने क्या किया, उसने एक, एक, एक तरह से कह सकते हैं कू करने की कोशिश करी कि जिसके चलते वो वहां की जो गवर्नमेंट थी उसका तख्ता पलट कर दे, ठीक है। तो अब्दुल्ला लुत्फी के इस कू को फेल करने में इंडियन गवर्नमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। अब्दुल्ला लुत्फी जो है, तो अब्दुल्ला लुत्फी ने क्या किया, श्रीलंका से मर्सनरीज को बुलाया। श्रीलंका से मर्सनरीज मतलब क्या होता है, मर्सनरीज मैंने बताया ना, पेड वॉरियर्स रहते हैं कि हाँ पैसे दे दिए आप आओ मारो पीटो हमारी तरफ से इनको, और क्या है हम बदले में आपको पैसे देंगे। तो उनने जब अटैक किया मालदीव्स के ऊपर श्रीलंका से, ठीक है, अब श्रीलंकन गवर्नमेंट का कोई हाथ नहीं था इसमें, ठीक है। तो the Indian air force and navy reacted quickly to the Maldives request to help stop the invasion, ठीक है। तो इस इन्वेजन को रोकने के लिए जो मालदीव्स की गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट करी, तो इंडियन गवर्नमेंट का क्या था, पेट्रोल डाला और उड़ा के ले गए एयरक्राफ्ट, बूम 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 सब खत्म कर दिया वहां पे, ठीक है। तो इस तरह से उस इन्वेजन को रोकने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा और वो हिस्टोरिकल रूट्स कहीं ना कहीं हमारे जो रिलेशंस की तो कॉर्डियल है, ठीक है। अब देखो वो पॉलिटिकल पार्टी चेंज होती तो कभी कभी टेंशन भी डेवलप होते हैं मालदीव्स इंडिया के बीच में, लेकिन इस समय आप देखोगे बढ़िया है, ठीक है। तो India has also contributed towards the islands economic development, tourism and fishery, ठीक है। छोटा सा देश है, क्या ही मतलब ज्यादा उसकी जो जीडीपी में आप जैसे देखोगे, मैंने बताया भूटान का इलेक्ट्रिसिटी से होता है, वैसे ही मालदीव्स का जो है तो टूरिज्म एक मेजर सोर्स ऑफ इनकम हो जाता है और उसमें भी इंडियंस बहुत घूमने जाते हैं मालदीव्स, आधे समय हमारे एक्टर एक्ट्रेसेस वहीं रहते हैं, ठीक। तो ये पूरी कहानी थी, आया समझ में? अब आपने देखा होगा तो हर देश के साथ में आपको वही जो होप्स और सस्पिशन वाली बात है, ठीक है। अब जैसे देखोगे रिसेंटली अभी क्या है, 71 से 21, 50 साल हुए बांग्लादेश की आजादी को, तो आपने देखा होगा हमारे प्राइम मिनिस्टर जो उन्होंने कहा कि वो बांग्लादेश की आजादी में फ्रीडम फाइटर की तरह गए थे, मतलब जेल गए थे वो बांग्लादेश की आजादी में, ठीक है। तो वो क्या दर्शाता है, वो दर्शाता है कि हमारा जो एंगेजमेंट है, ठीक है, हमारा जो एंगेजमेंट है बहुत क्लोज रहा है हर देश के साथ में, कहाँ, साउथ एशिया में। और यही क्या होता है कभी कभी, अब जैसे क्या होता है ना, जैसे आप एक इस चीज को समझना है बहुत इंपॉर्टेंट है, इन जनरल लाइफ लेसन है ये क्या, कि जब आप क्या है, आप अपने स्ट्रक्चर में बड़े होने लगते हो ना, तो आपको सस्पिशन से देखा ही जाएगा, ये फॉर श्योर है। जैसे जैसे हमने देखा कि साउथ एशिया के रीजन में इंडिया जब बड़ा एक नेशन है, बड़ी इकोनॉमी है, मिलिट्री पावर है, तो उसको जो छोटे नेबरिंग नेशन है वो सस्पिशन से देख रहे हैं। अब देखो उसमें गलती उन नेशंस की भी नहीं है, क्योंकि वो स्ट्रक्चर जो पूरा है साउथ एशिया का, वहां पे बड़ा नाम इंडिया का है, तो आपकी उन्नति एक समय पे क्या कर देगी कि आपके स्ट्रक्चर के ही लोगों को आपके अगेंस्ट खड़ा कर देगी, लेकिन आपको अपनी उदारता नहीं छोड़ना होगी, ठीक है। वही इंडिया ने करा, इंडिया ने हमेशा हेल्पिंग हैंड दिखाया और कभी-कभी इंडिया को क्रिटिसाइज किया जाता है कि वो हेल्प तो मुकुटा है, इंडिया अपनी डोमिनेशन स्टैब्लिश कर रहा है, ठीक है। तो it depends on the interpretation, it depends on the interpretation. तो अब इस टॉपिक को अगर एनालाइज करें हम, तो you may have notice that India has various problems with its smaller neighbours in the region. और ऐसा क्यों है? तो given its size and power they are bound to be suspicious of India's intention, ठीक है। छोटे छोटे प्यारे प्यारे जो देश हैं, ठीक है, इंडिया के साइज को, इंडिया की पावर को देखते हुए it is bound to have suspicion among those nations. वो सस्पिशियस रहेंगे, उन्हें ऐसा लगेगा कि इंडिया कहीं खा ना जाए, पीना जाए, ठीक है, वो वाली कहानी रहेगी। Indian government on the other hand often feel exploited by its neighbours, लेकिन ऐसा नहीं है, इंडिया को तो ऐसा लगता है कि ये छोटे छोटे देश है लेकिन ये मुझे एक्सप्लॉइट कर लेते हैं। कैसे? तो इंडिया को उन्हें एड्स देना पड़ते हैं बहुत सी बार, ग्रांट्स देना पड़ती है बहुत सी बार, ठीक है, इंडिया को उनकी मदद करना पड़ती है। तो इंडिया को ऐसा लगता है कि यार वो, और जैसे एक एग्जाम्पल अच्छा चाइना वाला याद आया मुझे, क्या कि अब नेपाल जो है तो इंडिया को डराता है क्या बोल के कि हम तो चाइना के साइड चले जाएंगे, तो इंडिया को नेपाल को भी क्या करना पड़ता है, अपीस करना पड़ता है, वही बांग्लादेश, वही श्रीलंका। तो इस तरह से इंडियन गवर्नमेंट को आ, मतलब on the other hand Indian government feel that it is being exploited by the neighbours, small neighbours, ठीक है। It does not like the political instability in these countries, fearing it can help outside powers to gain influence in the region, ठीक है। तो जो आउटसाइड पावर्स है ना, आउटसाइड पावर्स क्या कर लेंगी, इन्फ्लुएंस अपनी जमा लेगी अगर वहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहेगी। तो इंडिया हमेशा यही चाहेगा डेमोक्रेसी रहे ताकि इंडिया के इंटरेस्ट भी सिक्योर्ड रहे, ठीक है। अल्टीमेटली आपका पड़ोसी कैसा है उस पर बहुत कुछ निर्भर करता है कि आपके यहाँ शांति रहेगी नहीं रहेगी। आपके पड़ोस में क्या रोज लड़ाई दंगे हो रहे हैं तो आप शांत रह पाओगे, नहीं रह पाओगे। तो वैसे इंडिया का भी ये एफर्ट रहता है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बने रहे उस रीजन में, ठीक है। Smaller countries fear that India wants to be regionally dominant powers, और इनका सस्पिशन ये रहता है छोटे छोटे देशों का कि इंडिया एक डोमिनेंट रीजनल पावर की तरह इमर्ज हो, हो रहा है और वो हम सबको डोमिनेट कर जाएगा, हमारी इकोनॉमीज को खा जाएगा। बाकी इन रियलिटी ऐसा कुछ नहीं है, वही मिस इंटरप्रिटेशंस हो जाते हैं, ठीक। तो not all conflicts in South Asia are between India and its neighbours. थोड़ा सा आप साउथ एशिया से अगर हम इंडिया को माइनस करें, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं, India is the and will remain a major country in South Asia, ठीक है। लेकिन अगर हम जैसे देखें तो साउथ एशिया में इंडिया के अलावा भी कंफ्लिक्ट्स हैं, ठीक है। मतलब जो साउथ एशिया के जो दूसरे नेशन हैं इनके बीच में भी कंफ्लिक्ट्स हैं। जैसे नेपाल और भूटान की अगर बात करें हम, नेपाल भूटान को तो जानते ही हो आप, किधर गए नेपाल भूटान, ठीक है, इस मैप पे नहीं है क्या नेपाल भूटान को जैसे हम समझें, हाँ ये नेपाल भूटान, तो नेपाल भूटान बीच में सिक्किम है, लेकिन नेपाल और भूटान जो है तो नेपाल और भूटान से भी क्या होता है एक दूसरे के देश में बहुत ज्यादा माइग्रेशन है। तो इस माइग्रेशन को लेकर क्या है, इस माइग्रेशन को लेकर नेपाल और भूटान के बीच में भी क्या होते हैं, कंफ्लिक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये एक इशू है, Nepal and Bhutan as well as Bangladesh and Myanmar have have had disagreements in the past over the migration of ethnic Nepalis into Bhutan, ठीक है। नेपालीज जो भूटान में माइग्रेट करके गए, भूटान गवर्नमेंट जो है they are kicking off Nepalis, ठीक है, तो वो एक इशू हो जाता है। And the Rohingyas into Myanmar, ठीक है, बहुत important burning issue, Rohingyas into Myanmar. तो नेपाल भूटान के बीच में कंफ्लिक्ट है एक पॉइंट। दूसरा अगर देखोगे इस रीजन में तो बांग्लादेश और म्यांमार के बीच में भी कंफ्लिक्ट है। आइए वो समझाता हूं। अब बांग्लादेश और म्यांमार देखो, मैंने बताया चिटागोंग ये हो गया। अब क्या होता है चिटागोंग में बांग्लादेश ये कहता है कि इंडिया फ्यूल ऑफ करता है एंटी बांग्लादेशी प्रोटेस्ट को, ठीक है, मतलब बांग्लादेश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में। आप पूरी कहानी समझो। ये जो म्यांमार है तो म्यांमार का ये जो राखीन स्टेट है ना, ठीक है, म्यांमार बेसिकली जो है बुद्धिस्ट जो आ, कह सकते हैं एथनिक ग्रुप है, रिलीजियस ग्रुप है, वो डोमिनेट करते हैं, बुद्धिज्म डोमिनेट करता है। अब यहाँ पे मुस्लिम्स भी है, लेकिन रोहिंग्या मुस्लिम्स, रोहिंग्या मुस्लिम्स कहाँ है, राखीन स्टेट में है। अब देखो जनरलाइज नहीं करना है आपको। अब क्या होता है तो अब यहां पे एट टाइम्स आप देखोगे तो म्यांमार में साइकिल्स ऑफ वायलेंस हुआ है, साइकिल्स ऑफ वायलेंस हुआ है, ठीक है। नाइनटीन फिफ्टी से अगर आप जैसे देखोगे तो अलग अलग टाइम पीरियड में इस बुद्धिस्ट स्टेट में क्या होता है, मुस्लिम्स को क्या किया जाता है, मुस्लिम्स को एक तरह से प्रेशराइज किया जाता है, रोहिंग्यास को प्रेशराइज किया जाता है, ठीक है। There have been attempts to flush out the Muslims from Myanmar, ठीक है। अब उसके चलते क्या होता है, उसके चलते मुस्लिम्स जो है तो वो माइग्रेट करेंगे, ठीक है, उसके चलते मुस्लिम्स माइग्रेट करेंगे। तो माइग्रेशन क्या होता है, जैसे अगर आप देखेंगे तो इंडिया में भी होता है, इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, ठीक है, आ, मिजोरम वगैरह में वहां हो रहा है, त्रिपुरा वगैरह में माइग्रेशन हो रहा है, वो हो गया। उसके बाद में फिर बांग्लादेश जो है, तो बांग्लादेश क्योंकि अब क्या है, आप जैसे देखो कि मैंने बताया कि इस्लामिक पॉपुलेशन डोमिनेट करती है, तो अधिकतर रोहिंग्यास माइग्रेट करके किधर जाते हैं, बांग्लादेश में जाते हैं। अब देखो क्या है, बांग्लादेश में माइग्रेशन प्रॉब्लम आ रही है। अब बांग्लादेश, अब बोलोगे सर बांग्लादेश के खुद लोग तो इंडिया में माइग्रेट करके आ जाते हैं, लेकिन ये माइग्रेंट्स जो हैं रोहिंग्यास तो बांग्लादेश में जाते हैं, बांग्लादेश के थ्रू वो इंडिया में भी आते हैं। तो यहां जो आप ये रीजन देखोगे ना पूरा, तो बहुत ज्यादा माइग्रेशन होता है, रीजनल, सीजनल, हर तरह का माइग्रेशन होता है। तो अब जो माइग्रेशन हो रहा है ना, उस माइग्रेशन के चलते क्या है, उस माइग्रेशन के चलते म्यांमार और बांग्लादेश के बीच में टेंशन डेवलप हो जाता है। अब देखो बांग्लादेश क्या है, बांग्लादेश क्योंकि उस रीजन में एक छोटा देश है रिलेटिवली, बड़ा देश कौन है, बड़ा देश है इंडिया। तो बांग्लादेश इंडिया की तरफ देखता है, यूएसए की तरफ देखता है कि आप म्यांमार को बोलो कि वो इस तरह का क्या है, वो एक तरह से कह सकते हैं कि रिलीजियस प्रोसिक्यूशन ना करे रोहिंग्यास का, उसके चलते रोहिंग्यास माइग्रेट करके आते हैं। और देखो अब रोहिंग्यास भी फिर क्या करेंगे, रिटेलिएट करेंगे। जैसे मैंने आपको तमिल का केस बताया था, श्रीलंका में जब सिन्हले सिन्हलास डोमिनेट करेंगे ना, तो जो तमिल्स थे उन्होंने क्या किया, रिटेलिएट किया। और वही चीज यहां पे भी होती है कि ये जो राखीन स्टेट है, यहाँ के जो लोग हैं वो क्या करने लगते हैं, वो रिटेलिएट करने लगते हैं, तो रोहिंग्यास टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, ठीक है। तो एट टाइम्स कुछ रेडिकल रोहिंग्यास भी हैं, वही कह रहा हूं जनरलाइज नहीं करना है, जिन्हें आईएसआईएस का सपोर्ट मिला है, ठीक है, तो वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन म्यांमार में क्या कह सकते हैं कि टेररिस्ट ऑपरेशंस को कैरी आउट करवाते हैं, ठीक है, और वही टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन फिर बांग्लादेश की धरती का यूज करते हैं, इंडिया में आते हैं। तो ये इशू जो है पूरा माइग्रेशन एथनिक कन्फ्लिक्ट्स, मतलब ये जो रीजन जो है पूरा यहाँ पे इशू क्या है, माइग्रेशन एथनिक कन्फ्लिक्ट्स वाला है। और उसके चलते एट टाइम्स क्या है, इस रीजन में बांग्लादेश म्यांमार के बीच में कंफ्लिक्ट है, इंडिया भी लपेटे में आ जाता है। तो ये कुछ इश्यूज हैं, ठीक है। तो Bangladesh and Nepal have had some differences over the future of Himalayan rivers waters. फिर उसके बाद जैसे देखोगे तो अब क्या है, नेपाल से कुछ नदियां जो बहते हुए आती है इंडियन टेरिटरी के होते हुए जाती है, तो अब नेपाल ज्यादा पानी रोक लेगा, इंडिया भी पानी रोक लेगा, तो बांग्लादेश में क्या जाएगा, कुछ नहीं, ठीक है। तो उसके चलते बांग्लादेश और नेपाल में भी क्या होते हैं, कंफ्लिक्ट्स होते हैं over the sharing of river waters, Himalayan rivers. तो ये और भी एरियाज हैं साउथ एशिया में, ठीक है, जो मेजर कह सकते हैं कि जिन एरियाज में आपको मेजर कंफ्लिक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, which is which is not involving India directly, ठीक है। तो इंडिया के तो कंफ्लिक्ट हैं, वो तो हमने पढ़ लिए इस वीडियो में, वही पढ़ा कि हर देश के साथ कुछ ना कुछ दिक्कत है। लेकिन उसके बाद में क्या है कि जो देश है छोटे छोटे, उनके बीच में भी आपस में प्रॉब्लम्स रहती है, ठीक है। छोटे छोटे देश जो है उनके बीच में भी आपस में प्रॉब्लम्स रहती है, उस पॉइंट को भी यहाँ पे समझाया गया है। तो कंक्लूजन क्या है, the major conflicts and differences though are between India and others partly because of geography of region in which India is located centrally and is therefore uh, the only country that borders the others, ठीक है। तो लेकिन ये जो मेजर कॉन्फ्लिक्ट्स, ये माइनर कॉन्फ्लिक्ट्स के अलावा जो मेजर कॉन्फ्लिक्ट्स है वो आपको इंडिया और दूसरे नेशंस के बीच में देखने को मिलेंगे। और उसके पीछे कारण सिंपल सा है कि इंडिया एक बड़ा कंट्री है, तो आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते हो। और साथ ही साथ में ज्योग्राफिकल पोजीशन भी ऐसी कि इंडिया का हर साउथ एशियन कंट्री के साथ में बॉर्डर शेयर हो रहा है, समझ रहे हो ना। तो इस कारण से इंडिया के साथ आपको मेजर कंफ्लिक्ट दिखेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि इंडिया के मेजर कंफ्लिक्ट है तो इंडिया ही रिस्पॉन्सिबल है उस चीज के लिए, ठीक है, इंडिया ही रिस्पॉन्सिबल है ऐसा नहीं है, ठीक है, दूसरे देश जो है उनके बीच में भी कंफ्लिक्ट्स होते हैं। अब लेकिन इंडिया की सबके साथ बॉर्डर शेयर हो रही है तो इस कारण से हमें हाईलाइट में इंडिया दिखता है, ठीक। So this was the whole story, I hope you got an idea. अब देखो इसमें इंटरनल क्वेश्चन भी आ सकते हैं। इंटरनल क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं कि किसी एक कंट्री के साथ, नेपाल के साथ, इंडिया नेपाल के बीच में क्या कंफ्लिक्ट्स हैं वो बताइए, ठीक है। और इन जनरल आ सकता है कि साउथ एशियन, अब इसमें आपको पूरा महाभारत नहीं लिखनी, इतना पूरा वीडियो जो हमारे एक घंटे का है ये नहीं लिखना है, आपको बताना है कि हाँ पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, इनके साथ में क्या क्या इश्यूज है मेन, ठीक है, लेकिन एरियाज ऑफ कॉपरेशन भी है, दैट्स इट, ठीक। ये जो कार्टून है इस कार्टून के साथ में कंक्लूड करेंगे हम। तो जैसे सार्क समिट जो है, सार्क अभी आप आगे पढ़ने वाले हो और पीछे पढ़ के भी आए हो, ठीक है, प्रीवियस चैप्टर में जब हमने ऑर्गेनाइजेशंस को पढ़ा था, तो जो South Asian Association for Regional Cooperation है सार्क, तो उसमें जो सारे देश हैं, ठीक है, उसमें जो आप ये जो सात देश देख रहे हो आप, अफगानिस्तान भी आ गया अब आठ, तो वो जो टेबल है उस टेबल में आपको पाकिस्तान और इंडिया के ज्यादा क्लोज दिख रहा है। तो जो कार्टून के थ्रू ये भी दर्शाया जा रहा है, कार्टून के थ्रू क्या दर्शाया जा रहा है वही पूछा है, what does this cartoon tell you about the role of India and Pakistan in the process of regional cooperation in South Asia. तो मेजर इशू जो है साउथ एशिया में, सबसे ज्यादा इश्यूज जो है, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो है, कंफ्लिक्ट जो है इंडिया पाकिस्तान के बीच में है। तो अगर रीजनल कॉपरेशन करना है आपको तो इंडिया और पाकिस्तान के इश्यूज को अगर सॉल्व कर लोगे तो वैसे ही रीजनल कॉपरेशन इंश्योर हो जाएगा। क्योंकि जैसे अगर आप देखोगे आ, कौन से टाइम पीरियड में अगर हम बात करते हैं, आ, आ, जब जैसे पुलवामा अटैक वगैरह जो हुआ था, तो उस टाइम पीरियड में हमने ये देखा था इस चीज को कि इंडिया ने सार्क समिट को ज्वाइन करने से मना बोल दिया, तो उसके चलते क्या होता है, सार्क समिट ही फेल हो जाता है, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान तो मेजर नेशन है। तो यहाँ पे कार्टून जो है यही दर्शाना चाह रहा है कि मेजर इश्यूज जो है इस रीजन में वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, अगर उसे एड्रेस कर लोगे तो अपने आप रीजनल कॉपरेशन इंश्योर कर लिया जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो है पीस एंड कॉपरेशन। जी हाँ, चैप्टर आपने पूरा पढ़ा, इस चैप्टर में आपने क्या सारी चीजें देखी कि different ideas exist together, peace है तो डिस्पेयर है, म्यूचुअल ट्रस्ट है तो सस्पिशन है। तो इस तरह से एक रंग बिरंगा चैप्टर जो है वो आपने डिस्कस किया इस पूरे के पूरे, आ, मतलब एक रंग बिरंगी थीम आपको समझ में आई पूरे के पूरे चैप्टर में। अब हम इस टॉपिक में जो पढ़ने वाले हैं, जो लास्ट टॉपिक है हमारा, वो है पीस एंड कॉपरेशन। तो जैसे मैंने बताया आपको कि different ideas exist together in this region, ठीक है। तो in spite of many conflicts the state of South Asia recognise the importance of cooperation and friendly relationship among themselves. तो समस्याएं हैं, विकट समस्याएं, जटिल समस्याएं हैं, लेकिन उन समस्याओं के बीच में भी ये जो रीजन है, यहाँ पे जो नेशंस है वो इस चीज को भी रिकॉग्नाइज करते हैं कि इन कंफ्लिक्ट्स को सॉल्व करना है तो हमें हमारा फोकस जो है वो कंफ्लिक्ट से हटा के कॉपरेशन की तरफ ले जाना होगा, ठीक है। तो उसी चीज को परस्यू करने के लिए आप जैसे देखेंगे तो for ensuring cooperation the South Asian Association for Regional Cooperation SAARC.
सार्क का ध्यान आया, पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हम, तो सार्क का एस्टैब्लिशमेंट किया जाता है, ठीक है। इनफैक्ट आप जैसे देखेंगे तो बांग्लादेश में I guess 1885 का टाइम पीरियड जो था, तो जियाउर रहमान के टाइम पीरियड में ही फर्स्ट प्रपोज द आइडिया, ठीक है। And the idea was to check India. उन्होंने बोला कि रीजनल कॉपरेशन इंश्योर करना जरूरी है ताकि क्या है सभी कंट्रीज जो है, मतलब सीधा नाम नहीं लिया ऐसे, लेकिन सभी कंट्रीज के बीच में बैलेंस ऑफ पावर बना रहे। तो वहां से एक आइडिया इवॉल्व होकर आया सार्क का, ठीक है, South Asian Association for Regional Cooperation. आज जैसे अगर आप देखेंगे तो आज तो क्या है कि जैसे जब क्या रहता है कहीं कंफ्लिक्ट्स होते हैं, जैसे मैं बताया था आपको पुलवामा अटैक हुआ, तो इस रीजन में अगर कंफ्लिक्ट होता है कोई बड़ा तो सार्क ठंडे बस्ते में चले जाता है, ठीक है। सार्क उतना सक्सेसफुल नहीं है जितना आसियान है, लेकिन ऑप्टिमिस्टिक होना पड़ेगा ना हमें। तो ये जो रीजनल कॉर्पोरेशन मतलब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है कॉपरेशन इंश्योर करने के लिए, इसकी सक्सेस और फेलियर डिपेंड करती है कि देश जो है इस रीजन में उसे कितना सीरियस ले रहे हैं इस ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। तो SAARC is a major regional initiative by the South Asian states to evolve cooperation through multilateral means, ठीक है। तो मल्टीलैटरल मींस मतलब क्या है कि सारे देश एक साथ इंटरेक्ट करेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा कि रीजनल डेवलपमेंट पे फोकस किया जा सकता है, रीजनल कंफ्लिक्ट्स को सुधारा जा सकता है। पिछले वीडियो में आपने जो कार्टून देखा था लास्ट में, वो क्या था? वो यही था कि सार्क एक प्लेटफॉर्म है तो सारे देश कोऑपरेट करेंगे। अब इंडिया और पाकिस्तान के बीच के जो कंफ्लिक्ट्स है तो उस कॉमन प्लेटफॉर्म पे सॉल्व किए जा सकते हैं, ठीक है। तो this is the significance of this regional organisation, ठीक है। It began in 1985, तो it was established in 1985। अब देखो सार्क को मैंने सार्क का एक बेसिक आइडिया आपको पिछले चैप्टर में दे चुका हूं, तो यहां पे आपको फिर क्या मिल रहा है, आइडिया मिल रहा है, ठीक है। SAARC member signed a South Asian free trade, ठीक है। तो साउथ एशियन फ्री ट्रेड मतलब साफ्टा, फ्री ट्रेड एरिया जो है ये, इस चीज को समझो पहले अच्छे से। सार्क अपने आप में उतना सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन नहीं दिख रहा था, तो आप क्या होता है कि गाड़ी है आपकी, एक गाड़ी नहीं चल रही है तो आप क्या करोगे, आग लगा दोगे क्या उसमें? नहीं ना, उस गाड़ी में आप देखो क्यों नहीं चल रही है, कुछ सुधार किया जा सकता है, तो आप उसको अपग्रेड करने की कोशिश करोगे। वैसे सार्क जो था, तो सार्क उतना इफेक्टिव नजर नहीं आ रहा था, तो फिर क्या है, सार्क नेशंस ने और प्रयास किए कि इसको इफेक्टिव कैसा बनाया जाए। तो साफ्टा जो है, ठीक है, South Asian free trade agreement जो है, which promised the formation of free trade zone, free trade zone for the whole of South Asia, and this idea came into reality in 2006, ठीक है, 2006 से इफेक्ट में आ गया है साफ्टा। क्या है, तो जैसे आप देखेंगे this is the spirit behind the idea of SAFTA. क्या स्पिरिट है, तो देखो सार्क को लेके बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस, बहुत सारे आउटकम्स हैं, ठीक है। सार्क को लेके बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस और आउटकम्स हैं। उन्हीं एक्सपेक्टेशंस और आउटकम्स में ये है कि यहां पे रीजनल लेवल पे डेवलपमेंट होगा, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ट्रेड होगा, प्रॉस्पेरिटी आएगी, जैसा आसियान देशों में देखने को मिला। तो a new chapter of peace and cooperation might evolve in South Asia if all the countries in the region allow free trade across the border, ठीक है। तो साफ्टा क्या है, South Asian free trade area. मैंने बताया ना, फ्री ट्रेड एरिया एग्रीमेंट जो है ये क्या दर्शाता है कि आसानी से गुड्स आ जा सके, ट्रेड हो सके, जिससे क्या हो कि जब मैंने आपको बताया ना।
मतलब बोलोगे सर सभी बता दिया क्या? जी हाँ, सभी बता चुके हैं, पहले डिस्कस कर चुके हैं। पहले कंसेप्ट था, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, आई एम रिकॉलिंग दैट, रुको मुझे अचानक से ध्यान आया। डॉक्टर मनमोहन सिंह का ये कहना है कि earlier what used to be the scenario कि पहले जहां जहां फ्लैग जाता था वहां वहां ट्रेड जाता था, ठीक है। Earlier trade used to follow the flag, ठीक है, मतलब आपके देश के जहां अच्छे संबंध होंगे वहां क्या होंगे, आपका ट्रेड भी होगा, ठीक है। Earlier trade used to follow the flag, now now the flag is following the trade, मतलब अब आपके जहां अच्छे ट्रेड होंगे ना वहां आप, अपने आप आपका फ्लैग जाएगा, मतलब आपकी कंट्री के रिलेशंस भी इंप्रूव होंगे। And one of the classical example for this is relation between India and China, ठीक है। इंडिया एंड चाइना के बीच में जो रिलेशन है, क्या हो रहा है कि आप देखेंगे कि फ्लैग फॉलो नहीं कर रहा है, मतलब इंडिया और चाइना जो है तो पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स बहुत सारे हैं, but the trade is follow trade is followed by the flag, ठीक है। तो ट्रेड ज्यादा इस कारण से क्या है, कंट्रियों को भी आपस में क्या करना पड़ता है, रिलेशंस मजबूरी में इंप्रूव करके रखना पड़ता है इंडिया चाइना के कंटेक्स्ट में। आया समझ में? तो सिनेरियो ऐसे बदल गया है और उसी चीज पर ध्यान दिया गया क्या कि इस रीजन के कंफ्लिक्ट्स को खत्म करना है, अगर इस रीजन को ग्रो करवाना है ना तो all the countries in region will region allow free trade across the border, ठीक है। एंड जब ये पोजीशन होगी कि सारी कंट्रीज फ्री ट्रेड अलाउ करेगी तो अपने आप उनके कंफ्लिक्ट्स रिजॉल्व हो जाएंगे। This was the idea, ठीक है। तो this is the spirit behind the idea of SAFTA, South Asian Free Trade Agreement. The agreement was signed in 2004 and came into effect on 1 January 2006। Basic factual details, ठीक है। 2004 से प्रयास किया गया, साइन वाइन सब हो गए थे। 2006 में एग्रीमेंट जो कंक्रीट कंक्रीटाइज्ड हो जाता है। SAFTA aims at lowering trade tariffs, ठीक है। और साफ्टा किस चीज पे फोकस करता है कि ट्रेड टैरिफ्स को कम किया जाए ताकि सारे देश आपस में कोऑपरेट कर सके। इनिशियली सात मेंबर थे, ठीक है, अब कितना हो गए, चार और चार आठ, चार चार आठ, ठीक है, आठ मेंबर हो गए। कौन नया आया? तो ये नया आया। कौन सा फ्लैग है? फ्लैग रिकॉग्नाइज कर सकते हो? कितने लोग फ्लैग से रिकॉग्नाइज कर लेते हो कंट्री को? एक इंपॉर्टेंट चीज है, पता है, इमोजी विमोजी हम खेलते हैं जब, तो वो फ्लैग रहते हैं ना बहुत सारे, तो रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करा करो। चलो करते हैं। तो जैसे ये अफगानिस्तान का फ्लैग है, ठीक है, ध्यान आया, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये ये किसका फ्लैग है? चलो ये हो गया भूटान का, ये किसका फ्लैग है ये आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है, ये वाला फ्लैग आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे इमोजी के साथ। चलो आगे बढ़े, तो ये हो गया। अब आगे जैसे देखते हैं तो एक्सपेक्टेशंस ये थी कि ये सारे बदलाव अच्छे बदलाव होंगे अगर साफ्टा जैसे एग्रीमेंट साइन होता है, सार्क बनाया जाता है तो, ठीक। आउटकम क्या निकल के आया देखो, तो सम ऑफ आर नेबर्स, ठीक है, some of our neighbours, I hope you got the idea, ठीक है, some of our neighbours fear that SAFTA is a way for India to invade their markets and to influence their society and politics. Not only Pakistan, Bangladesh का भी ये मानना था कि साफ्टा क्या हो जाएगा, एक तरह से एक परमिट मिल जाएगा इंडिया को। इंडिया क्योंकि मैंने बताया ना, इंडिया को बिग ब्रदर की तरह कंसीडर किया जाता है, big brother in the negative sense कि इस रीजन में डोमिनेट कर रहा है वो। तो कुछ हमारे नेबरिंग कंट्रीज को ऐसा लगा कि साफ्टा अगर साइन करते हैं, साफ्टा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होगा, तो उसके चलते क्या होगा, इंडिया इन्वेड करेगा कहां पे, उनके मार्केट्स में, बांग्लादेश, पाकिस्तान, जिन देशों को ऐसा लगता था, ठीक है, and influence their society and politics through commercial ventures and commercial presence in their countries, ठीक है। तो this was one of the point of view of some neighbouring countries. India का क्या स्टैंड था? India thinks that There are real economic benefit for all from SAFTA. India को ऐसा लगता है नहीं, हम कोई डोमिनेट नहीं करेंगे, हमें डोमिनेट करना तो हम ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। इंडिया का ये मानना है कि साफ्टा से क्या होगा, South Asian free trade agreement से कि रियल इकोनॉमिक बेनिफिट्स जो रहेंगे उसके फ्रूट्स हर देश एंजॉय करेगा, ठीक है, सबको बेनिफिट मिलेगा। And that a region that trade more freely will be able to cooperate better on political issues, ठीक है। तो क्या होगा, flag will be followed by the trade, तो ट्रेड बेहतर होगा ना अगर, तो क्या होगा कि अपने आप जो पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट है, पॉलिटिकल इश्यूज है, वो क्या हो जाएंगे, सॉल्व हो जाएंगे। We will be in a position to cooperate in a better way, ठीक है। And the classical example is of India China relations. अगर आप देखेंगे तो जैसे लिबरलाइजेशन हुआ, इकोनॉमी का थोड़ा ट्रेड बढ़ा है ना, तो डिस्प्यूट्स तो आज भी खत्म नहीं हुए हैं, ठीक है, घाव तो पुराने आज भी हैं 62 के, लेकिन फिर भी क्या है, और आप भी जैसे अभी भी देखोगे मिलिट्री कंफ्लिक्ट्स होते हैं, कुछ डोकलाम इशू हुआ, गलवान वैली में जो क्राइसिस हुए, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी क्या होता है, चीजें नॉर्मलाइज हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो ट्रेड जो डोमिनेट कर जाता है, ठीक है। टू बी वेरी रियलिस्टिक अगर हम देखें ना चीजों को, तो ट्रेड डोमिनेट कर जाता है, ये कारण रहता है। Some in India, some in India think that SAFTA is not worth the trouble since India already has bilateral agreements with Bhutan, Nepal and Sri Lanka. और जो जैसे एक नेगेटिव साइड साफ्टा को लेके जो कुछ नेबरिंग नेशंस दिखाते हैं ना, तो वैसे ही कुछ हमारी कंट्री में भी लोग हैं बोलते हैं कि साफ्टा क्या है, it is not more than anything trouble, ठीक है। क्यों? क्योंकि वैसे भी हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भूटान के साथ, नेपाल के साथ, अभी uh, बांग्लादेश के साथ, इतने सारे देशों के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ही, ठीक है। तो और दूसरे ऊपर से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साफ्टा जो कर रहे हो आप ऑर्गेनाइजेशन, उससे नया कुछ नहीं मिल रहा है। मेजोरिटी ऑफ the countries, ये जो सात आठ देश है उसमें से चार पांच देशों के साथ तो आपके फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ही, ठीक है। कुल मिला के यही है कि पाकिस्तान एक और ऐड हो रहा है, ठीक है। बाकी दिक्कत क्या है कि साफ्टा के साथ में, ठीक है, प्रॉब्लम्स भी आएंगी। फ्री ट्रेड होगा तो फ्री ट्रेड में कंफ्लिक्ट्स, ट्रेड डिस्प्यूट्स भी होंगे, जो हो सकता है कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो कंफ्लिक्ट्स है उनको और बढ़ाए, ठीक है। अब वो सामान जो है तो सामान में मिलावट करके पहुंचा दे दो, जोक्स अपार्ट, ठीक है। तो सामान में मिलावट करके तो ऐसा कोई नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि वो इकोनॉमिक डिस्प्यूट्स को और क्या करेगा, उससे ट्रबल्स ही क्रिएट होना है, क्योंकि जो सार्क के मेंबर नेशंस है तो उसमें से majority of them have free trade agreement with India, तो कोई एक्स्ट्रा एडवांटेज नहीं मिलेगा साफ्टा का, इस तरह से कुछ पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है। तो तीनों पॉइंट ऑफ व्यू आ गए। I hope आपको समझ में आ रहा है कि पीस एंड कॉपरेशन के लिए सार्क एक मेजर इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की तरह निकल के आया, ठीक है। उसको और स्ट्रेंथन करने के लिए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात की जाती है, साफ्टा की बात की जाती है, और साफ्टा को लेकर क्या डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज हैं स्कॉलर्स के, these we have discussed, ठीक है। अब आगे बढ़े अगर, अब कार्टून आते हैं यहाँ पे। देखो सार्क वाला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो गया, अब इसको थोड़ा पीस और कॉपरेशन को और डिटेल में समझते हैं। कार्टून देखो दोनों, तो कार्टून जैसे देखोगे आप तो Hu, mister Hu, he was the premier of China at that time. कब? 1999 की बात करें अगर हम, जब हमारे अटल बिहारी वाजपेयी थे, ठीक है। तो उस समय पे क्या हो रहा है, उस समय पे जैसे आप देखोगे तो इंडिया, अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पीरियड में जैसे आप देखेंगे ना तो यूएस, चाइना, इनसे जो जितनी दूरी थी तो थोड़ा थोड़ा पास आए। और ऐसा नहीं कि अटल बिहारी वाजपेयी के कारण आए वो, मतलब पॉलिटिकल लीडरशिप तो रहती है, उसके अलावा भी जिस देखोगे तो इकोनॉमी भी लिबरलाइज हो गई थी उस समय तक हमारी। अब इकोनॉमी लिबरलाइज हो गई थी तो क्या है कि आ, मैंने बताया ना इकोनॉमिक इंटरेस्ट सबसे ऊपर होता है हर कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए तो। तो उसके चलते क्या है कि यूएस ने भी इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर दिया था, चाइना के साथ भी हमारे बायलैटरल रिलेशन जो है ट्रेड के टर्म्स में स्टार्ट हो गए थे, ठीक। तो अब ये कौन है आग बबूला निकालते हुए छोटा सा आदमी, तो ये जो छोटा सा आदमी है परवेज मुशर्रफ है, ठीक है। कौन परवेज मुशर्रफ? तो आपको ध्यान हो तो हमने जब इंटरनल पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान को पढ़ा था इस चैप्टर में, तो मैंने बताया था कि डिक्टेटरशिप, मिलिट्री डिक्टेटरशिप अपने हाथ में ले लेते हैं परवेज मुशर्रफ, ठीक है। तो परवेज मुशर्रफ आग उगल रहे हैं, किसके ऊपर, किसके पीछे? चाइना के पीछे आग उगल रहे हैं। क्यों, क्या कह रहे हैं देखो, है मिस्टर हू, ठीक है, trade commerce and economy, why don't you just stick to the core issues with India. What are the core issues? Border dispute. क्योंकि चाइना और पाकिस्तान ये साथ में रह के ही इंडिया को क्या कर सकते हैं, डरा सकते हैं। और पाकिस्तान को ऐसा लग रहा है कि भैया ये तो ट्रेड कॉमर्स इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, तो फिर वो जो कोर इश्यूज है, बॉर्डर डिस्प्यूट जो है, आर्मी के बीच में ठाए ठाए होना है, वो तो भूल ही जाएंगे ऐसे में। आगे समझ में, तो पाकिस्तान को वो बुरा लग रहा है, ठीक। तो ये हमारी इंडिया का न्यूज़पेपर है द हिंदू, उसमें जो कार्टूनिस्ट थे उन्होंने ये बताया कि मतलब इंडिया और चाइना पास पास आएंगे तो पाकिस्तान किस तरह से रिएक्ट करेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू देखो, मतलब लीडर्स कौन है ये पूछ लिया जाता, ध्यान रखना ये, ठीक है। दूसरा देखोगे तो ये यूएसए है, ये यूएसए कुर्सी पे बैठा है, ठीक है। इधर आप देखोगे अटल बिहारी वाजपेयी है और इधर देखोगे तो इधर नवाज शरीफ है, ठीक है, नवाज शरीफ है। तो the umpire has to decide whether ball is in the court of India और पाकिस्तान, जमाली। तो ये पाकिस्तानी न्यूज़पेपर है, ठीक है। तो two cartoons, one from India and other from Pakistan. Interpret the role of two key players who are also interested in the region. तो टू की प्लेयर कौन है? एक तो ये चाइना, ठीक है, चिंगू चाइना, और दूसरा आप देखोगे तो क्या है, यूएसए। तो ये दो की प्लेयर्स हैं जो साउथ एशियन पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड है। और क्यों है? क्योंकि साउथ एशिया देखो मैंने बताया एक पोटेंशियल इकोनॉमी है, बांग्लादेश बहुत ज्यादा एक पॉपुलस कंट्री है, पाकिस्तान पॉपुलस कंट्री है, इंडिया पॉपुलस कंट्री है। तो ये पॉपुलेटेड कंट्रीज में अगर जैसे आप देखोगे तो मार्केट है। अगर आप एक बिजनेसमैन हो, हार्डकोर बिजनेसमैन, तो आपको पॉपुलेशन देख के ये नहीं समझ में आएगा गरीबी है, भुखमरी है, ठीक है, इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज के ऊपर कॉन्स्टेंट है, ये एक इन्वायरमेंटलिस्ट को लगेगा, ठीक है। बाकी आप बिजनेसमैन हो तो आपको पॉपुलेशन देख के एक चीज दिखेगी बस, क्या कि ये मार्केट है भाई, ठीक है, ये मार्केट है, यहां पैसा कमाया जा सकता है। तो वही चीज आपको क्या देखने को मिल रहा है, चाइना और यूएसए को साउथ एशियन रीजन की जो पॉलिटिक्स है उसमें बहुत इंटरेस्ट आने लगा नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से। क्यों? क्योंकि इंडिया ने अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज कर दिया, ठीक है। Second phase of liberalisation Sri Lanka में चालू हुआ 1991 से। तो उसके चलते क्या है कि जब इन रीजनल मतलब मेजर पावर्स को इस रीजनल एरिया में इंटरेस्ट आया ना, तो उस चीज को कार्टून्स के थ्रू दर्शाया गया है। आगे समझ में? अब ये सेकंड कार्टून क्या दर्शाना चाह रहा है वो भी बता देता हूं। लॉन्ग टेनिस खेल रहे हैं, ठीक है, बॉल बीच में आ गई है, तो अब ये बोल रहे हैं कि तुम्हारे मतलब तुम्हारे साइड पॉइंट गिरा है, ये बोल रहे हैं मेरे साइड पॉइंट गिरा, तुम्हारे साइड पॉइंट गिरा है। तो अल्टीमेटली डिसाइड क्या बोलते हैं कि अंपायर डिसाइड कर ले, तो अंपायर डिसाइड कर ले। और ये बताते हैं कि जैसे डिस्प्यूट जो है पाकिस्तान और इंडिया के बीच में डिस्प्यूट्स हैं, अब उन डिस्प्यूट्स को सेटल वो खुद नहीं कर पाए तो किसी इंटरनेशनल पावर के थ्रू करवाया जाए, यूएस के थ्रू करवाया जाए, वो दर्शाया जा रहा है, ठीक है। तो do you notice any commonality between their perspective? तो ये दोनों ही कार्टून में कॉमनलिटी क्या है कि मेजर पावर्स जो है ना वो साउथ एशियन रीजन में इंटरवीन कर रही है, इधर चाइना और इधर यूएसए। तो मेजर पावर्स जो है इन रीजनल कंफ्लिक्ट्स में इंटरवीन कर रही है क्योंकि मेजर पावर्स के इंटरेस्ट है, क्या है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, वो अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को यहाँ पे सेटिस्फाई कर सकती है। इसके लिए जो कॉमनलिटी दोनों कार्टून में देखने को मिल रही है वो क्या देखने को मिल रही है कि मेजर पावर्स का इंटरवेंशन आपको साउथ एशियन रीजन में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलो तो अब इस इन्हीं कार्टून के नोट पे जैसे अगर देखें हम तो India and Pakistan peace and cooperation, तो इंडिया और पाकिस्तान में पीस और कॉपरेशन जो है, अब इस टॉपिक को आप कंटिन्यूशन किसका मान सकते हो पता है, जो हमने इंडिया पाकिस्तान कंफ्लिक्ट को देखा था। तो there are issues on which India and Pakistan is having conflict which we have discussed in the previous videos. अब हम बात करें कि are there any areas where India and Pakistan can cooperate, they can ensure peace, तो यस देयर आर एरियाज. ठीक है, क्वेश्चन अगर आता है स्पेसिफिकली कि पीस कहां स्टैब्लिश की जा सकती है, तो देखो, तो although India and Pakistan relations seem to be story of endemic conflict and violence, ठीक है, there have been series of efforts to manage tension and build peace. ठीक है, तो समस्याएं हैं, मैंने बताया वही समस्याएं हैं, लेकिन हमें फोकस क्या करना है, समाधान पे। तो उस तरह से कंफ्लिक्ट है, वायलेंस है, लेकिन there have been series of efforts, प्रयास किए जाते हैं ताकि क्या हो, ताकि पीस को मेंटेन किया जा सके। क्या प्रयास किए जाते हैं? The two countries have agreed to undertake confidence building measures to reduce the risk of war. Confidence building measures, तो जैसे क्या होता है, एट टाइम्स लीडर्स की मीटिंग होती थी, अगर आप पुराने समय से देखोगे तो जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी का जाना, ठीक है, जनरल परवेज मुशर्रफ का इंडिया आना, आगरा समिट, तो पीस बिल्डिंग मेजर्स किए जाते हैं जिससे वॉर को इग्नोर किया जा सके या फिर वॉर को जो है एक नेग्लेक्ट किया जा सके। ठीक है, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होते हैं। फिर उसके बाद देखेंगे social activist and prominent personalities have collaborated to create an atmosphere of friendship among the people of both countries. अब देखो, आप देखेंगे कि आर्मी क्या है, बॉर्डर पे टेंशन है, लेकिन एट टाइम्स क्या होता है कि सोशल एक्टिविस्ट हो गए, ठीक है, प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज हो गई, तो they try to bring relationships. और उसका सबसे अच्छा एग्जांपल आपको कहां देखने को मिलेगा, इंडिया और पाकिस्तान के क्रिकेटर्स के बीच में। देखो इंडिया पाकिस्तान के मैच में टेंशन भी उतना ही रहता है, लेकिन जो पर्सनालिटीज हैं जो उस मैच को खेल रहे हैं तो वो एक क्या स्पोर्ट्समैन स्पोर्ट्समैनशिप दिखाते हैं, एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट दर्शाते हैं। ठीक है, इनफैक्ट आप देखोगे तो बहुत सारे जो पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं वो इंडिया में कमेंट्री करते हैं। तो उस तरह से क्या है कि एक प्रयास ये भी किया जाता है कि पीस इंश्योर की जा सके, ठीक है, पीस इंश्योर की जा सके, दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग. ठीक है, आप आप जैसे देखोगे एक्टिविस्ट की अगर हम बात करें तो आ, मलाला को और आ, जो हमारे इंडियन नोबेल पीस प्राइज के विनर रहे हैं, ठीक है, कौन, तो कैलाश सत्यार्थी, तो इन्हें क्या मिला है, जैसे आप देखेंगे तो इन्होंने साथ में मिलकर काम किया। वर्ल्ड कम्युनिटी ने जब रिकॉग्नाइज किया कि आपके आ, मतलब इस रीजन में जब लोग जो है पीस के लिए काम कर सकते हैं, ठीक है, चाइल्ड एक्टिविस्ट थे और इन्होंने भी जैसे आप देखेंगे तो गर्ल एजुकेशन एम्पावरमेंट पे बहुत इंपॉर्टेंट काम किया, तो और इसी चीज़ के लिए उन्हें नोबेल पीस प्राइज मिला 2014 में। तो उस तरह से क्या है कि प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज ने, एक्टिविस्ट ने एट टाइम्स क्या किया है, एक दूसरे के नजदीक आके चीजों को सुलझाने की, पीस को, कोऑर्डिनेशन को, कोऑपरेशन को इंश्योर करने का प्रयास किया है। ठीक है, फिर क्या है, leaders have met at summits to understand each other better and to find solutions to major problems between two neighbours. ठीक है, तो लीडर्स भी आपस में मिलते हैं, जैसे मैं बताया आगरा समिट वगैरह हुआ। इनफैक्ट आप देखोगे तो हर गवर्नमेंट ट्राई करती है। अब क्या होता है, तो जैसे आपको अगर ध्यान हो, जो एनडीए वन का जो टाइम पीरियड रहा था, मतलब बीजेपी जो 2014 के बाद में पावर में आती है ना, तो आ, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो कहाँ जाते हैं, वो पाकिस्तान में सरप्राइज विजिट देते हैं नवाज शरीफ को उनके बर्थडे पे। तो ये एक प्रयास था, ठीक है, वो एक प्रयास था कि क्या किया जाए, इशू को रिजॉल्व किया जाए, ठीक है, और स्ट्रेच ना किया जाए। लेकिन अब फिर क्या होता है कि मैंने आपको बताया ना कि वेस्टेड इंटरेस्ट रहते हैं हर ग्रुप के। अगर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सारे कन्फ्लिक्ट्स खत्म हो जाएंगे तो पॉलिटिशियंस को अपनी रोटी सेकने के लिए फिर चूल्हा कहां मिलेगा। तो उस तरह से बहुत सारी इंटरनेशनल रिलेशन एक कॉम्प्लेक्स इशू हो जाता है, कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट हो जाता है, क्योंकि उसमें मल्टीपल इंटरेस्ट होते हैं, मल्टीपल वेज होते हैं, मल्टीपल डायमेंशन होते हैं। खैर, ये आपको किस पे फोकस करना है कि कैसे पीस एंड कॉपरेशन इंश्योर किया जा सकता है। तो लीडर्स की मीटिंग होती है, number of bus routes have been opened up. तो बस रूट्स की अगर हम बात करें, दिल्ली लाहौर फ्रेंडशिप बस सर्विस चलती है। वाघा बॉर्डर पर जैसे आप देखोगे तो लोग जो हैं वो आर्मी जो है तो वो क्या करती है, एक तरह से परफॉर्मेंसेस देती है। परफॉर्मेंसेस ऐसे ऐसा नहीं होता कि नाच गाना चल रहा है, लेकिन वो पीस को दर्शाने के लिए सब कुछ किया जाता है, इंटरेक्शन जो रहता है। Trade between two parts of Punjab, Pakistan Punjab and Indian Punjab has increased substantially in the last five years. Visas have been visas have been given more easily, मैंने वीजा देख लिया, ठीक है, तो visas have been given more easily. तो पिछले कुछ सालों में ये चीजें ऐसी इंप्रूव हुई है, लेकिन अभी आप जैसे देखोगे ना तो ये बुक आपका 2015 के पहले का अगर हम समझे इसको डेटा दे रही है, तो बाद के जो टाइम पीरियड है जैसे पुलवामा अटैक और इन सारी चीजों के बाद में क्या चीजें और थोड़ी सी टाइट हो गई है, ठीक, लेकिन अब वो आगे जाके फिर दस साल बाद पांच दस सालों में नॉर्मल हो जाएगी। तो उस तरह से टेंशन जो है ना, टेंशन के ग्राफ्स बनते रहते हैं, अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, ठीक है। बाकी प्रयास किया जाता है पीस एंड कॉपरेशन के लिए, and these are the points which you have to write, ठीक। आगे समझ में इतनी सारी चीजें। अब अगर हम बात करें एक और चीज कि पीस एंड कॉपरेशन में आउटसाइडर, मतलब जो आउटसाइड पावर्स हैं तो उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है, ठीक है। तो हमें हम दोनों कार्टून जो हमने डिस्कस किया तो उसमें चाइना और यूएसए हो गए। तो वैसे अगर हम देखें तो China and United States remain key players in South Asian politics. Why? तो उस वाई का आंसर आपको खुद अब मन में लेना है। क्यों? क्योंकि मैंने बताया ना कि ये इकोनॉ मतलब ये जो रीजन है पोटेंशियल है इकोनॉमिक ग्रोथ की, उसके बाद में इकोनॉमीज लिबरलाइज हो गई है, तो ट्रेड से जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट को फुलफिल किया जा सकता है इन मेजर पावर्स के द्वारा, आउटसाइडर्स के द्वारा, तो मौके पे चौका मारने का प्रयास है, ठीक है। तो अब जैसे रोल ऑफ चाइना की अगर हम बात करें, Sino Indian relations have improved significantly in the last ten years, ठीक है। लास्ट टेन इयर्स मतलब आप इसको 2005-10 से पहले के लेके चलें तो उस टाइम पीरियड में क्या है, सीनो इंडिया रिलेशंस जो है, चाइना और इंडिया के जो रिलेशंस हैं वो इंप्रूव हुए हैं। क्यों? क्योंकि ट्रेड, वॉल्यूम ऑफ ट्रेड जो है वो बढ़ा है बहुत ज्यादा। But China strategic partnership with Pakistan remains a major irritant. लेकिन चाइना की जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है किसके साथ में, आ, पाकिस्तान के साथ में, वो इंडिया के लिए एक मेजर इरिटेंट रहता है। और देखो एक एक शब्द जो रहता है ना, आप आगे और जब पढ़ेंगे जब ग्रेजुएशन लेवल पे, तो इन सारे शब्दों का मीनिंग होता है। अभी तो हम क्या इन जनरल यूज कर लेते हैं, लेकिन इनका एक्सप्लेनेशन होता है। जैसे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप क्या होता है सर? ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जैसे अगर हम समझे तो कश्मीर का मुद्दा हमेशा से क्या रहा है, एक मेजर बोन ऑफ कंफ्लिक्ट रहा है, किसके बीच में, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। अब उसमें जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, गिलगिट बल्टिस्तान वाला एरिया है, वहां से क्या है, वहां से चाइना जो है ना, वहां से चाइना क्या निकाल रहा है, तो आप जैसे देखेंगे तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, ठीक है, तो सीपीईसी जो बन रहा है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, ये नीचे जाएंगे मतलब यहां से आप देखोगे तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर और ग्वादर पोर्ट, और उससे सी एक्सेस मिल जाएगा चाइना को अपने वेस्टर्न साइड पे भी, ठीक है। तो चाइना की स्ट्रेटेजी समझ रहे हो, चाइना वेस्टर्न साइड पे अपने को सी एक्सेस मिल रहा है, चाइना की ईस्टर्न साइड पे उसको सी एक्सेस मिल रहा है, ठीक है। चाइना ने फिर क्या है, म्यांमार के साथ में, जैसे अगर आप समझोगे ना तो म्यांमार के साथ में सी एक्सेस ले लिया है। चाइना ने अपने आप को बहुत एक्सपेंड किया है, ठीक है। एक्सपर्ट्स का मानना था कि चाइना जो टुक ओवर करेगा एक दिन यूएसए को, एक बहुत अच्छी बात बताता हूं मैं आपको, एक्सपर्ट्स का मानना था कि चाइना टुक ओवर करेगा एक ना एक दिन यूएसए को, लेकिन इतने एग्रेसिव वे में और इतनी जल्दी कर लेगा ये एक्सपर्ट्स भी चकित है, ठीक है। ये चीज तो एक्सपर्ट्स के लिए भी सरप्राइज है कि चाइना इतना एग्रेसिवली प्ले करेगा। और खास करके पता है ये जो टाइम पीरियड रहा है कोविड नाइनटीन वाला, तो कोविड नाइनटीन में सबकी इकोनॉमी की बैंड बजी है, लेकिन चाइना की भी इकोनॉमी की बैंड बजी है, लेकिन दूसरों का बैंड फट गया और चाइना का कम ही बजा है, इस तरह से वो स्थिति है। तो चाइना अब जो इकोनॉमिक पावर की तरह राइज हो रहा है, ठीक है, तो वो अनचेक्ड है। और आप देखना कि आप जैसे अभी हंड्रेड ईयर कंप्लीट हो गए चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को रिसेंटली की मैं बात बताता हूं आपको, तो उसमें चाइनीज प्रीमियर जो है, ठीक है, शी जिनपिंग ने कहा भी कि चाइना किसी से डरने वाला नहीं है, इस तरह से ओपन स्टेटमेंट दे रहे हैं, which is directly clear message to the US and western countries. और आज अगर आप देखोगे तो वेस्टर्न कंट्रीज भी एक साथ आ रही हैं सब, ठीक है, वेस्टर्न कंट्रीज भी समझ रही है कि भैया चाइना को अभी चेक करना जरूरी है, फन एक बार उठा लिया ना तो फिर मुश्किल हो जाएगा। अब देखो मैं आपको मल्टीपल डायमेंशन दिखा डायमेंशन दिखाने की कोशिश करता हूँ, I hope आपको मतलब आप माइंड नहीं करोगे इस चीज़ को कि हम सर सिलेबस छोड़ के कहीं भी भाग जाते हैं, नहीं। तो पीस एंड कॉपरेशन समझ में आया, ठीक है। तो चाइना, हम क्या पढ़ रहे थे कि रोल ऑफ आउटसाइड पावर्स, तो आउटसाइड पावर्स में यूएसए और चाइना आए। चाइना का रोल क्या है, तो चाइना का दिखती बात है इंडिया चाइना का एंगेजमेंट बड़ा है इकोनॉमिक वैल्यूज के कारण, इकोनॉमिक ट्रेड के कारण, वो सारा सब कुछ हुआ। लेकिन एक समय पे जब चाइना पाकिस्तान के साथ में ज्यादा स्ट्रेटेजिकली क्लोज चले जाता है ना, मतलब उन एरियाज पे, उन इश्यूज पे क्लोज चले जाता है जो इंडिया के इंटरेस्ट के लिए घातक हो सकते हैं, तब हमें क्या लगता है, तब हमें लगता है कि नहीं यार ये दिक्कतदायक हो सकता है चाइना के साथ में, ठीक है। इंडिया चाइना के रिलेशंस लंबे लॉन्ग टर्म में सही नहीं हो सकते, क्यों? क्योंकि इंडिया और चाइना के रिलेशंस में पाकिस्तान जो है वो क्या कर देता है, एक बड़ा फैक्टर बन जाता है जो चाइना को पाकिस्तान की तरफ खींच लेता है, या फिर पाकिस्तान चाइना की तरफ चले जाता है और इंडिया उससे अपने आप को पीछे करने लगता है फिर, ठीक है। The demands of development and globalization have brought the two Asian giants. Asia में देखा जाए तो इंडिया और चाइना दो बड़े बड़े मेजर प्लेयर्स हैं, ठीक है। Asian giants closer and their economic ties have multiplied rapidly since 1991, ठीक है। और उनकी इकोनॉमिक टाइज जो है इंडिया चाइना की वो मल्टीप्लाई हुई है नो डाउट। और इनफैक्ट आप देखोगे ना तो पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तान चाइना के जो रिलेशन है ना, तो वो ज्यादातर स्ट्रेटेजिक है। स्ट्रेटेजिक ऐसे है कि चाइना को पता है कि पाकिस्तान को मैं खरीद भी लूंगा एक दिन, ठीक है। अब देखोगे आप जैसे तो चाइनी जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है उसके चलते कितना आ, कितने सारे चाइनीज वर्कर्स वहां काम कर रहे हैं, चाइना ने कितनी सारी टेरिटरी ले ली है, चाइना ने कितने सारे राइट्स ले लिए और चाइना को इकोनॉमिक फायदा मिल रहा है इस कारण से। लेकिन इंडिया के साथ में क्या है, चाइना को एक कॉमन ट्रेड, अब चाइना प्रोडक्ट तो बनाएगा, बेचेगा किसको, इंडिया को ना, तो इस सेंस में उसको इंडिया के साथ भी रिलेशन चाहिए और इंडिया के साथ नजदीकी उसी कारण से है। बाकी पाकिस्तान तो उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर हो रहा है, ठीक है, ये पॉइंट हो गया। अब रोल ऑफ अमेरिका, ठीक है, तो रोल ऑफ आउटसाइड पावर्स में चाइना का रोल देख लिया, अमेरिका का रोल देखो तो American involvement in South Asia has rapidly increasing after the cold war. ठीक है, कोल्ड वॉर के बाद से क्या होता है, कोल्ड वॉर के बाद हमने, कोल्ड वॉर के बाद वर्ल्ड यूनिपोलर रह गया, हमने भी अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज कर दिया, तब से अमेरिका का एंगेजमेंट जो है वो बहुत तेजी से बढ़ा है। अमेरिका का एंगेजमेंट यहाँ पे इस इन रीजन्स में आप देखोगे बहुत तेजी से बढ़ा है। The US has good relations with both India and Pakistan since the end of Cold War and increasingly works as a moderator in India Pakistan relation. पहले क्या था, पहले यूएस पाकिस्तान की तरफ टिल्टेड था, लेकिन लिबरलाइजेशन के बाद में क्या हमने उसको सेंटर में ले आए। तो अब क्या है, यूएसए दोनों के इंटरेस्ट के बारे में सोचता है, यूएसए दोनों के इंटरेस्ट के बारे में सोचता है और यूएसए दोनों को बैलेंस करने की कोशिश करता है। ठीक है, दोनों को बैलेंस करने की कोशिश करता है। इनफैक्ट क्या होता है कि यूएसए को ज्यादा पोटेंशियल इंडिया में दिखता है, तो अब आप देखोगे तो अब यूएसए का ज्यादा इंटरेस्ट इंडिया की तरफ टिल्टेड है। आज की अगर प्रेजेंट सिचुएशन बताऊं तो मैं, इकोनॉमिक रिफॉर्म एंड लिबरलाइजेशन, ठीक है, economic reform and liberal economic policies in both countries have greatly increased the depth of American participation in the region. क्या है, अमेरिका का सीधा सा कंसेप्ट है, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया। तो अमेरिका को जब ये दिखा ना कि दोनों ही जगह क्या इकोनॉमिक रिफॉर्म हो रहे हैं, लिबरल इकोनॉमिक पॉलिसीज आ रही है, हमारी इंडस्ट्रीज को वहां पे पैसा छापने का मौका मिलेगा, तो अमेरिका का पार्टिसिपेशन इस रीजन में बहुत ज्यादा बढ़ गया है। और एक और अगर डायमेंशन आप देखने की कोशिश करोगे ना, तो अमेरिका क्यों इंटरेस्टेड है साउथ एशिया में? अमेरिका को पता है कि साउथ एशिया में उसकी डोमिनेशन रहेगी तब वो चाइना की हेजेमनी को चेक कर पाएगा, चाइना की इंक्रीजिंग हेजेमनी को। और उस इंक्रीजिंग हेजेमनी को चेक करने में पाकिस्तान साथ नहीं देगा, पाकिस्तान तो पिट्ठू है किसका, चाइना का। अमेरिका को यह समझ में आ रहा है कि चाइना को चेक करना है तो इस रीजन में जो मेजर पावर है which is no doubt India, ठीक है, तो इंडिया का साथ लेना पड़ेगा। तो इंडिया और अमेरिका भाई भाई बनेंगे तब वो चाइना और पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान बोलने वाला था मैं, ठीक है, तो चाइना और पाकिस्तान जो है उसको क्या कर सकते हैं, जब ये दोनों भाई भाई बनेंगे तब उधर पजाई पजाई होगी उस तरह से, ठीक है। तो economic reform and liberal economic policies in both countries have greatly increase the American participation. The large South Asian diaspora in US and the huge size of population and market of the region also gave America an added stake in the future of regional security and peace. और फिर उसके बाद में क्या है, अमेरिका जो है तो अमेरिका एक तरह से लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी कैसे बना है वो कि सारी जगह से लोग गए, साउथ एशिया से पाकिस्तानीज भी बहुत सारे अमेरिका में हैं, इंडियंस भी बहुत सारे हैं, तो उसके चलते अमेरिका को प्रॉपर कंसिडरेशन देना पड़ता है इस रीजन को। पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, मार्केट साइज भी है, तो इसके चलते अमेरिका का इंटरेस्ट जो है इस रीजन में बहुत ज़्यादा है, ठीक है, साउथ एशियन रीजन में। क्लियर हुआ? तो अब देख लो, है तो दूर साउथ एशिया से, कितना दूर है यूनाइटेड स्टेट्स से, लेकिन इस रीजन में उसका इंटरेस्ट जो है बहुत ज़्यादा है। Fine, so this was the whole story about the chapter.
अब देखो ये जो कंक्लूजन है ना, ये पूरे चैप्टर का तो नहीं है, लेकिन इस टॉपिक का है। क्वेश्चन इस तरह से आ सकता है कि what comment on the role of outside powers in the intervention in the, comment on the role of outside power in intervention in South Asia, ठीक है। तो आउटसाइड पावर जो इंटरवीन कर रही है साउथ एशिया में, तो उस, उस आउटसाइड पावर के रोल पे आपको कमेंट करना है। तो कंक्लूजन के लिए बहुत अच्छी चीज है कि ultimately the objective is to ensure peace and cooperation and development in the region, ठीक है। लेकिन वो पीस, कॉपरेशन और डेवलपमेंट जो है ना, तो चाइना भी अपना प्रयास करेगा, यूएसए भी अपना प्रयास करेगा और वो अपने इंटरेस्ट को पहले देखेंगे। लेकिन आपको सच में पीस और कॉपरेशन चाहिए इस रीजन में, तो क्या है, तो whether South Asia will continue to be known as conflict prone zone or will evolve into a regional bloc with some common culture, cultural features and trade interest, ठीक है। तो this will depend more on the people and governments, ठीक है। तो साउथ एशिया की गवर्नमेंट्स, इंडिया और पाकिस्तान मिलकर अगर सोच रहे कि हमें क्या करना है, शांति स्थापित करना है, तो हमें ना चाइना की जरूरत है ना यूएसए की जरूरत है, ठीक है। तो ये वही ultimately the peace in this region will depend on, uh, depend more on the people and government of the region than any other outside power. किसी दूसरे आउटसाइड पावर से ज्यादा जरूरी है कि हम आपस में ही चीजों को तय कर लें, ठीक है। So this was the wonderful chapter all about the contemporary South Asia और the South Asia in contemporary world. तो आशा करते हैं आपने इस चैप्टर को एंजॉय किया इसी तरह से, ठीक है। तो चैप्टर हमारा यहाँ पे कंप्लीट हुआ है। नेक्स्ट वीडियो से अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सारे टॉपिक्स हमने डिस्कस कर चुके हैं, किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. ये सभी वीडियो लेक्चर्स आपको magnet brains पर अवेलेबल होंगे। आप यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं और वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। वेबसाइट पर आपको सारी चीज़ें और अरेंज मिल जाएगी, तो आपको मतलब वो पैनिक नहीं होना पड़ेगा सर ये वीडियो नहीं मिल रहा, वो वीडियो नहीं मिल रहा है। करना क्या है, सिंपल सा magnet brains dot com search करना है गूगल पर, आपके सामने वेबसाइट खुलेगी। जिस भी क्लास में आप हैं आपको क्लास सेलेक्ट करना है। क्लास सेलेक्ट करने के बाद में उस क्लास के सारे सब्जेक्ट्स आपके सामने पॉपअप होंगे और जिस सब्जेक्ट को आप पढ़ना चाहते हो उस सब्जेक्ट को डिसाइड कीजिए। सब्जेक्ट को डिसाइड करते से चैप्टर और चैप्टर के अंदर जितने भी टॉपिक्स हैं, ठीक है, उस सब्जेक्ट के वो सारे टॉपिक्स आ जाएंगे। आपको सेलेक्ट करना है और घर बैठे सिलेबस कंप्लीट करना है। और ये सिर्फ क्लास 12th के लिए नहीं है, क्लास 12th से किंडरगार्टन तक सभी प्रकार के जो सब्जेक्ट्स हैं, सभी प्रकार के जो क्लासेस हैं, उसमें टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स, सब कुछ इसी तरह से अवेलेबल होगा। अपने जूनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर यहाँ कंप्लीट होता है। कैसा लगा बताइएगा जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से एक नए चैप्टर के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you.